तो hello everyone, welcome to the channel. तो आज हम जो बात करने वाले वो है डिजिटल लॉजिक के ऊपर। देखिए डिजिटल लॉजिक के शॉर्ट नोट्स आपको प्रोवाइड कराने वाला हूँ, ठीक है, बाकायदा इसकी पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो आज हम पांच चैप्टर पढ़ने वाले हैं। देखिए पांच चैप्टर बेसिकली पढ़ने तो हम डिटेल कोर्स में हमने सब कुछ जान लिया है। अब इसके अंदर हम जानेंगे सिंपल जो कि है हमारे शॉर्ट नोट्स के बारे में, ठीक है। शॉर्ट नोट्स और हम शॉर्ट में इस चीज़ों को समझेंगे और आपको एक बार रिविजन मैं पूरी तरीके से करा दूंगा। फर्स्ट चैप्टर आता है लॉजिकल फंक्शन, लॉजिकल Gates के ऊपर बात करेंगे, यूनिवर्सल gate, एक्सोर, एक्सनोर जो कि हमारे इंपॉर्टेंट gate है, ठीक है। बाकी नैंड एंड नोर जिससे बनते हैं उसको देखेंगे। फिर हम इंप्लीमेंटेशन देखेंगे कि हम यूनिवर्सल Gates यूज करके हम इनकी प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, Minimisation, ठीक है। फिर सेकंड चैप्टर Minimisation, जिसके अंदर बुलियन अलजेब्रा, लॉज है, लॉज पढ़ेंगे, थ्योरम्स पढ़ेंगे, min terms and max terms, laws और थ्योरम को यूज करके मिन टर्म एंड मैक्स टर्म बनाएंगे। फिर आता है सिंप्लीफिकेशन रूल्स, सिंप्लीफिकेशन रूल्स हम सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है। मिन टर्म मैक्स टर्म के साथ हम के मैप भी इसके अंदर ही जानेंगे Minimisation के अंदर। फिर आता है कॉम्बिनेशनल सर्किट, कॉम्बिनेशनल सर्किट में half and full adder, mux and demux, encoder and decoder, look ahead carry adder, ठीक है। जो भी हम डिवाइस अभी तक हमें बिट ऐड करनी होती थी तो हमने अभी तक उसका सर्किट नहीं देखा था कैसे बनते हैं, तो हम इस कॉम्बिनेशन सर्किट के अंदर जानेंगे, ठीक है। फिर आता है Sequential सर्किट, Sequential सर्किट के जो important topic flip flop, flip flop में आते हैं हमारे S R, J K, T flip flop और डी फ्लिप फ्लॉप। फिर आते हैं काउंटर्स के ऊपर बात करेंगे, रिंग एंड जॉनसन काउंटर जो कि मोड एट और मोड सिक्स, जो जिस वजह से हम एक काउंटिंग जनरेट करा सकते हैं काउंटर के जरिए। फिर आता है चैप्टर फाइव, चैप्टर फाइव एक नंबर सिस्टम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। हमेशा आपको एक ना एक इसमें से कुछ ना कुछ आपको डेटा जरूर दिया जाएगा, गिवन होगा, जिससे आपसे प्रॉब्लम पूछी जाएगी, ठीक है। फिर आते इसमें आते ग्रे कोड, ग्रे कोड आपको जाना जरूरी है क्योंकि जो हम Minimisation के अंदर के मैप बनाते हैं वो ग्रे कोड के जरूर जरिए बनाते हैं। फिर आता है सेकंड पे एक्सेस थ्री कोड, जिसके अंदर हम नॉर्मल कोड के अंदर प्लस थ्री बिट ऐड करके एक्सेस थ्री कोड बनाते हुए आता है वंस एंड टू कॉम्प्लीमेंट। फिर आते हैं I triple E floating representation. तो ठीक है, ये थे हमारे पांच चैप्टर। तो चलिए फिर स्टार्ट करता हूं मैं आपको शॉर्ट नोट्स और पूरा का पूरा रिवाइज कराता हूं और आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। तो चलिए फिर आइए, तो आप देखते देखिए logical function, minimisation, combination circuit, sequential circuit, number representation, arithmetic, computer arithmetic, ठीक है। तो चलिए फिर लॉजिकल फंक्शन से स्टार्ट करते हैं जो कि हमारा चैप्टर वन है, ठीक है। लॉजिक Gates के अंदर आपको पता है और gate होता है, एंड होता है, नॉट होता है, ये होती है, इन्हें बोलते हैं हम बेसिक Gates, ठीक है। नैंड नोर को हम कहते हैं यूनिवर्सल gate. अब यूनिवर्सल gate क्यों कहते हैं? क्योंकि आपसे अगर कोई इंटरव्यू में पूछते हैं नैंड और नोट को यूनिवर्सल gate क्यों कहते हैं, तो इसका सिंपल रीजन ये है कि नैंड और नोट, देखिए हमें और gate, हमें बहुत सारी जब सर्किट बनाना होता है तो हमें और और नॉट और एंड को पहले से ही लेके चलना पड़ेगा। लेकिन अगर हम किसी से ये कह दें कि भाई हमें नैंड और नॉट gate प्रोवाइड करा दो, बाकी सारे सर्किट हम इन दोनों से ही बनवा लेंगे, तो भाई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम ईजी हो जाएगी। तो सिर्फ हमें नैंड और नॉट का ही इंतजाम करना पड़ेगा, ना कि हम एक और और एक एंड। अगर हम किसी से फोन करके पूछ रहे हैं भाई एक नॉट gate कम पड़ रहा है, नॉट gate भिजवा दो, तो इससे अच्छा है हम कहेंगे भाई नेट gate भिजवा दो, यूनिवर्सल gate है, ये सबके पास अवेलेबल होगा, ठीक है। तो इसलिए हमारा यूनिवर्सल gate का कॉन्सेप्ट आया, ठीक है। बेसिक gate से हमें बस प्रॉब्लम, हमें बस ये जानना था कि कैसे हम बना सकते हैं सर्किट को, लेकिन नैंड और नॉट एक यूनिवर्सल gate है जिससे कि सब चीजें इसी से सॉल्व हो सकती थी। फिर आते हैं हमारे इंपॉर्टेंट Gates, ये है हमारे अरिथमेटिक Gates, ठीक है, जिनको बोलते हैं एक्सोर और एक्सनोर, ठीक है। इसकी आपको टेबल भी पता होनी बहुत जरूरी है, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा जब टेबल, तो आपको ध्यान रखना है एक्सोर एक्सनोर की हमें फ्यूचर में बड़ी यूज पड़ती है, ठीक है। जब हम फ्लिप फ्लॉप बनाएंगे तब ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट होता है एक्सोर और एक्सनोर। तो आपको ये टेबल, ये दोनों की, इन चारों की टेबल याद रखनी या फिर आपको पता होनी चाहिए, नैंड, नोर, एक्सोर और एक्सनोर। अगर आप किसी एग्जाम के अंदर टेबल बनाने बैठे हो तो टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होगा क्योंकि इनकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। फिर आता है हमारा, चलिए फर्स्ट gate हम बात करेंगे, फिर आता है not gate. पहला gate हमारा, इसे बोलते हैं also known as inversion and complementation, ठीक है। इसकी अगर आप टेबल देखो तो ये जीरो को वन बनाता है, वन को जीरो, इसे बोलते हैं इन्वर्जन, और या फिर इसका नाम बोले तो इसको बोलते हैं इन्वर्टर, ये आपको ध्यान रखना है। फिर आता है हमारा AND gate. AND gate symbol and truth table आप देख सकते हो। एंड gate जो होता है हमारा डी शेप में दिखता है और इसकी टेबल में देख सकते हो आप, आप सिंपल प्रोडक्ट लगा के अगर आपको ये पता हो तो जीरो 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 का प्रोडक्ट करोगे सिंपल तरीके से तो जीरो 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 आएगा, जीरो वन जीरो आएगा, वन जीरो जीरो आएगा। जब वन वन पे ही ये सिर्फ वन देता तो आपको ये ध्यान रखना है ये इनेबल कब होता है, डिसेबल कब होता है, ठीक है। इसका इनेबल और डिसेबल भी पता होना चाहिए। और हमारा ये होता है एंड gate, ठीक है, जो कि ए इंटू बी यानी ए डॉट बी ये हमारा रिटर्न करता है। फिर आता है और gate. और gate के अंदर आप टेबल देख सकते हो, ए अगर बी इनपुट है तो यहाँ पे आउटपुट में आता है ए प्लस बी, ठीक है, y equal to A plus B. अब आप देख सकते हो zero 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 plus zero zero होता है, जीरो प्लस वन वन होता है, वन प्लस जीरो वन होता है, वन प्लस वन वन होता है। सिंपल सी बात है, ठीक है। फिर आते हैं हमारा थर्ड gate यानी कि हमारा फोर्थ gate, सॉरी फोर्थ पे आता है नैंड gate, जो मैंने आपको बताया ये है universal gate, universal number one, ठीक है, नैंड gate. इसकी जो अगर देख सकते हो डी तो हमने बनाया था एंड में, पर यहाँ पे एक नोट लग जाता है, तो इसको अगर हम बोलूँ तो बोलते हैं एंड प्लस नोट, ये होता है हमारा यूनिवर्सल gate. इसकी अगर आप टेबल देख सकते हो तो इस टेबल को जरूर दिमाग में रखना और आपको बनानी भी आनी चाहिए, ठीक है। तो जीरो हम अभी तक हमने दोनों का zero into zero one, zero into zero zero होता है, लेकिन हम इसका ऊपर बाल लगाते थे तो उसका नोट करते, जो एंड का रिजल्ट आ रहा था उसमें आगे नोट लगा देंगे, ठीक है। जीरो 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 का बार वन, I hope मुझे पता है, आपको पता है सब कुछ, पर मैं एक तरीके से जिनको नहीं पता है उनको भी बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। जीरो वन अगर प्रोडक्ट करूँ तो इनका होता है जीरो, और जीरो के ऊपर बार जो कि वन रिटर्न करेगा, वन डॉट जीरो जीरो और मैथमेटिकली जीरो रिटर्न करेगा, लेकिन जीरो के ऊपर बार आ गया वन, ठीक है। तो आपको देख सकते हो वन डॉट वन होता है वन, ठीक है। अब इसके ऊपर बार आ गया तो ये हो गया इसका नेगेशन यानी कि जीरो, यानी कि इन्वर्टर, क्योंकि हमने यहाँ पे एक इन्वर्टर लगाया, ध्यान रखना ये हमारा डी है और साथ में इन्वर्टर, ठीक है। ये होता है हमारा एंड gate, ठीक है। ये फिफ्थ आता है हमारा फिफ्थ यूनिवर्सल gate, जो कि दूसरा इंपॉर्टेंट gate है, नोर gate, जिसकी आप देख सकते हो और था यहाँ पे लग गया है आगे नोट, ठीक है, और के आगे लग चुका है नोट, ये होता है इसका gate. ए और बी को डालेंगे तो ए प्लस बी का बार, यानी कि जीरो प्लस जीरो जीरो और उसका बार होता है one, one plus zero one और उसका बार होता है वन प्लस जीरो वन, उसका बार होता है जीरो, वन प्लस वन उसका बार होता है वन, मतलब उसका वो होता है वन और उसका बार होता है जीरो। ये है हमारी इसकी टेबल, ठीक है। इन दोनों की टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे एस आर फ्लिप फ्लॉप या जे के फ्लिप फ्लॉप में यूज होती है, ठीक है। फिर आता है एक्सोर, एक्सोर gate, ये हमारा सिक्स्थ, ये भी हमारा एक इंपॉर्टेंट gate है। It is called as staircase switch, staircase switch बोलते हैं इसको। आपको क्यों बोलते हैं अभी बताता हूँ आपको कैसे, ठीक है। ए और बी अगर यहाँ पे इनपुट है तो यहाँ पे रिटर्न करता है ये प्लस तो होता है, ये हमारा सर्कल के अंदर प्लस ये होता है इसका सिंबल, ये ध्यान रखना, ठीक है। इससे प्लस से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। बस यहाँ पे एक ये इसका सिंबल है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। अगर मैं इसको बताऊं तो क्या होता है, ये जब दोनों, दोनों सेम होते हैं ना, दोनों सेम होंगे तब ये जीरो रिटर्न करता है और बाकी दोनों पे डिफरेंट होंगे। जैसे कि यहाँ जीरो वन है तो यहाँ पे वन रिटर्न, ठीक है, वन जीरो है तो वन रिटर्न, तो ठीक है। तो इसका उन पीछे वाले gate से कोई कॉन्सेप्ट नहीं, बस ये है कि सेम पे जीरो देगा, डिफरेंट पे हमारा वन देगा। Simple Boolean function two input XOR operation, और इसका आपको ये फॉर्मूला या फिर इस gate से हमने मिनिमाइज से ड्राइव किया है कैसे, देखिए यहाँ यहाँ पे वन दे रहा था तो मैं अगर इसको मिन टर्म में लिखूँ तो ए बार बी और इसको लिखूँ तो ए बी बार। अब आप ये मत कहना कि क्यों आया, क्योंकि डिटेल कोर्स में बता चुका हूँ, शॉर्ट नोट्स है, ठीक है। तो अगर मैं इसको मिनिमाइज फॉर्म में लिखूँ तो ये लिख-, लिखूंगा ए बार बी और ए बी बार, ठीक है। ये ही होता है हमारा जोर gate, ठीक है। ये it act like an odd number of one detector. देखिए इसके अंदर सिर्फ वन डिटेक्ट हो रही है, जैसे कि इसके अंदर जीरो वन है तो वन डिटेक्ट हो रही है। लेट से मैं एग्जांपल देता हूँ, आप कहोगे इसमें तो इसमें हमें कैसे पता चलेगा वन डिटेक्ट हो। लेट से मेरे पास ये है zero one zero one one zero, अब मैंने बताया डिफरेंट पे ये वन देगा, तो देखो ये डिफरेंट है, ये डिफरेंट है, ये डिफरेंट है, और इनके साथ ये करेंगे ये भी डिफरेंट है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से क्या करेगा, यहाँ से वन रिटर्न करेगा, यहाँ से वन रिटर्न करेगा, यहाँ से वन रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे देख सकते हो आप एक दो तीन वन है और, और ये रिटर्न भी वन कर रहा है, तो ये क्या कर रहा है, odd number of one detector, ठीक है, ये वन को डिटेक्ट करता है इसलिए। It is mostly use in parity generator and detection, ठीक है। इससे थर्ड आता है when both the inputs are same the output becomes low और जीरो, ये मैंने आपको बता दिया, दोनों अगर सेम होंगे वन वन आया तो यहाँ पे आउटपुट आ रहा है जीरो, जीरो जीरो है तो आउटपुट पे आ रहा है जीरो, यानी कि लो लॉजिक जीरो, या फिर लो बोलो या logic zero. When both the inputs are different the output becomes high और लॉजिक वन, सिंपल सा था, ठीक है। फिर हमारा ये आप देख सकते हो ए एक्सोर ए करेंगे तो जीरो आएगा। अब आप कहोगे ये क्यों आएगा, तो मैं सिंपल बता दूं, ए ए बार था, ठीक है, प्लस वही जो हमने फॉर्मूला ड्राइव किया था वही है। तो इससे अगर मैं करूंगा ना तो अगर ये ए मैक्सिमम वैल्यू वन जा सकती है तो इसकी वैल्यू जीरो आएगी, तो जीरो प्लस इसके मैक्सिमम वैल्यू अगर जीरो आएगी तो ये वन, ये हो जाएगा जीरो, तो ये रिटर्न करेगा जीरो, तो इसलिए ये फॉर्मूले के अंदर ये है, ठीक है। सेम आप इसी तरीके से इसको ड्राइव कर सकते हो, A A XOR plus A XOR A bar equal to one देगा, ठीक है। सेम तरीके से जैसे मैंने ड्राइव किया आप ऐसे ही ड्राइव कर सकते हो, ठीक है, ऐसी इसी फॉर्मूले से, यानी फॉर्मूला नहीं है एक तरीके से मिनिमाइज टर्म है, ठीक है, फॉर्मूला बोल के आप होना समझो, ठीक है। पर यहाँ पे एक पॉइंट याद रखना है आपको कि अगर मैं इसको एन टर्म्स तक ले सकता हूँ, अगर ए के साथ मैं ऑपरेशन कर दूं, A XOR A XOR A XOR, अगर ये ऐसे चलता जा रहा है और ये हमारा ई वन है, ये हमारा ई वन है, ठीक है, तो ये रिटर्न करेगा जीरो, ठीक है। अगर मैं सेम ऑपरेशन करूं और सेम ऑपरेशन करता हूं और ये हमारे ए ओड है तो ये रिटर्न करेगा क्या, ए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आप करके भी देख सकते हो, ठीक है। आप तीन का करके देख सकते हो इसी तरीके से जिस हिसाब से मैंने किया, ठीक है। XNOR gate it acts like an even number of one detector, ठीक है, वो ओड नंबर ऑफ डिटेक्टर है, ये है वन डिटेक्टर है, ठीक है। फिर आता है सिंबल टेबल, आप देख सकते हो एक्सोर और एक्सनोर का सिंपल है कि आप जो था हमारा और, और उसके साथ में ये लगाते थे तो ये बन जाएगा हमारा एक्सोर, ठीक है। और इसी के साथ अगर हम आगे नोट लगा देंगे तो ये बन जाएगा एक्सनोर, ठीक है। ये ध्यान रखना है आपको, ये हमारा एक्सनोर, ठीक है। और इसकी ट्रूथ टेबल में देख सकते हो आप, जो डिफरेंट होगा ना, डिफरेंट पे देगा वन, डिफरेंट, ठीक है, सेम, देखो जीरो जीरो, यहाँ पे क्या है सेम, वहाँ पे क्या था, वहाँ पे उल्टा काम कर रहा है, ठीक है। वहाँ पे डिफरेंट पे वन दे रहा था एक्सोर में, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सेम पे देगा वन और डिफरेंट पे देगा जीरो। ये बात ध्यान रखना, ये है इसकी टेबल, सिंपल यही है। इसके अंदर क्या है ना, इसका जो वो होता है ना, ए एक्सोर बी था ना, जो हमारा एक्सोर था, उसके आगे नोट लगा देना है। क्यों? क्योंकि एक्सोर यहाँ तक सर्किट सेम था, ठीक है, बस यहाँ पे एक इन्वर्जन लग गया तो इस वजह से पूरे का नोट लगा दिया। जो अभी अब तक हमने फॉर्मूला बनाया था A B bar plus A bar B, जो कि मिन टर्म का फॉर्मूला था, इसके ऊपर अगर एक्सोन लगा दूंगा तो इसको सॉल्व करके आंसर आएगा ये। अब आप कहोगे ये कैसे आएगा, तो ये अभी आपको तभी आपको पता होगा, आप मैं यहाँ पे मैंने डी मॉर्गन थ्योरम लगाई है, डी मॉर्गन थ्योरम से आप इसको कर सकते हो। या फिर आते हैं when both the inputs are same then output becomes high और logic one, simple. When both the inputs are different then output becomes low और लॉजिक जीरो, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, बिल्कुल जोश में बने रहे और इस वीडियो के साथ आप बिल्कुल रिवाइज कर सकते हो, ठीक है, कॉन्सेप्ट को। फिर हमारा ए, इनको जैसे कि अभी हमने ए एक्सोर करके देखा था, वैसे ही आप ए एक्स नोर करके देख सकते हो, ठीक है। फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है ये, क्या होता है ये, A bar B bar plus A B. Simple सा है, आप बिल्कुल जोश में रहना और इसको ध्यान से पढ़ते रहना। ऐसी सेम अगर मैं ए एक्स नोर ए करूंगा तो इसका वन आएगा। आप कैसे करोगे, आप कहोगे कि ए ए बार, ठीक है, प्लस ए ए डॉट ए, ठीक है, ऐसे करके आप इसकी मैक्सिमम वैल्यू, अगर ए की वैल्यू मैक्सिमम बन जाएगी तो यहाँ से जीरो जीरो आ जाएगा और प्लस वन आ जाएगा। सिंपल आप इसी तरीके से सॉल्व कर सकते हो। मेन बात हमारी बात यहाँ पे है ध्यान रखने की कि अगर हम इसको सीरीज में लगा देंगे तो अगर एन की वैल्यू इवन होगी, यानी कि ए अगर हमारे इवन होंगे तो वन रिटर्न करता है, और ए अगर हम एक्सोन में सीरीज में लगा देंगे और एन की वैल्यू अगर ओड है तो ए रिटर्न करता है। बिल्कुल सिंपल सी बात हो जाती है। नोट की बात की जाए तो ए बार ए बार एक्स और बी, अगर इसको मैं लिखूं तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं ए एक्स और बी बार। ये है नोट की बात। नोट की बात यानी कि आपको ये हजार रुपए की नोट की बात है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। ये आपको कैसे बनता है आप ये ध्यान से देख सकते हो नोट के अंदर, ठीक है। ये सेकंड A XNOR equal to होता है A XNOR B bar equal to A XOR B bar, ठीक है। मैंने आपको एक बात बताई थी, ये बात भी ध्यान रखना है, A XOR B equal to होता है, ठीक है, ए एक्सोर बी उसका नोर, यानी उसके ऊपर नोट लगा देंगे तो ये बन जाएगा हमारा एक्स नोर, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा एक्स ओर, ठीक है। इसी से हम सब चीज बनाते जा रहे हैं और आप देखते जा रहे हैं, ठीक है। For odd number of input XOR and XOR are same, for even number of variable they are complement each other, ठीक है। अभी आप इसमें देख सकते हो जब एन इवन था, ठीक है, यहाँ पे कहाँ था हमारा, कहाँ पे था, ढूंढे ढूंढे ढूंढे, ठीक है। तो जब हम एक्सोर पढ़ रहे थे, देखिए ये ऊपर था, ठीक है, ये कहाँ था, ये ऊपर था। देखिए जब यहाँ पे एन इवन था, जब एन इवन था और यहाँ एन ओड था, एन इवन पे ये जीरो दे रहा था, यहाँ पे एन इवन पे ये वन दे रहा है, यानी कन्वर्टर, यानी कि दोनों अलग अलग तरीके से बिहेव कर रहे हैं। यहाँ पे एन ओड है, ठीक है, और ये ए दे रहा है, यहाँ पे एन ओड है, ये ए दे रहा है, यानी कि दोनों एक तरीके से काम कर रहे हैं, behave like same, behave like each other, ठीक है। तो आप ध्यान से देख सकते हो इसको, ठीक है, ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को, ठीक है, क्वेश्चन को नहीं मतलब इसको नोट को, ठीक है। फिर आता है हमारा ए एक्सनोर बी, और इसको आप A XNOR B bar A equal to A X और बी भी लिख सकते हो, ठीक है। अब ये ड्राइव आप कर सकते हो, मैंने आपको बता दिया दोनों के कैसे फॉर्मूले से, यानी कि मिन टर्म्स के फॉर्मूले से, ठीक है। For odd number of input XNOR मैंने बता दिया ये सब कुछ, ठीक है, आप देख सकते हो। अब यहाँ पे देखो, अगर तीन का होगा, A XOR B XOR C होगा, तो ये होगा A XNOR B XNOR C, ठीक है। जब ये तीन पे बात आ जाएगी ना, ये बहुत नोट करने वाली बात है, क्योंकि ये हमारे को फुल एडर और हमारे फुल सबट्रैक्टर में बड़ी मदद करने वाला है, ठीक है। जब हमारे तीन वेरिएबल पे लगेंगे ना एक्सोर, तो ये दोनों सेम फॉर्मूले यानी कि सेम तरीके से बिहेव करेंगे, ठीक है। A XOR B XOR C equal to A XOR B bar, मतलब ए एक्सोर बी टोटल इनका होल बार और सी प्लस ए एक्सोर बी और सी बार। आप कहोगे ये कैसे आया? देखिए सेम वही चीज हमने यूज करी है। हमने इस बार क्या किया, हमने सी को मान लिया अलग और इन दोनों को मान लिया एक। जब हम इन दोनों को एक मान लेंगे तो एक्सोर का फॉर्मूला आपको याद होगा, ए एक्सोर बी क्या होता है, ए एक्सोर बी होता है A bar B plus A B bar. तो ठीक है, ये इससे हमने निकाला, ठीक है। इसको आप ए मान लो कुछ देर के लिए, इसको बी मान लो, तो सिंपल ए बार बी यानी ए एक्सोर बी का होल बार सी वो प्लस इस बार इसके ऊपर नहीं लगेगा तो सी बार। तो सिंपल इस तरीके से आप समझ सकते हो। पर आपको ये ध्यान रखना है, ये बात बड़ी नोट वाली है, ठीक है, ये बात बड़ी नोट वाली है, ठीक है। अभी तक मैंने आपको जो चीज नोट वाली बताई, ये बताई, एक तो आपको पता होना चाहिए एक्सोर की, एक्सोर की ट्रूथ टेबल, एक्सनोर की ट्रूथ टेबल, नैंड की ट्रूथ टेबल, नोर की ट्रूथ टेबल, ठीक है। ये चीज, ये चीज आपको दोनों पॉइंट बताए मैंने, ठीक है। ये, ये चीज मैं इसलिए कह रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पहले से पता होनी चाहिए, ये फुल एडर की इक्वेशन है, ये सबट्रैक्टर की इक्वेशन है, आगे जाके काम आने वाली है, इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है। फिर आता है हमारा एक और पॉइंट, ठीक है। अब ये क्या है, अब आप ए एक्सोर, ठीक है, अभी तक हमने देखा था ए एक्सोर बी, ठीक है, और एक्सोर सी, इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, ठीक है, ए एक्सनोर बी, ठीक है, A plus A XOR B, ठीक है। अभी तक मैंने आपको बताया क्योंकि ऊपर जो हमारा निकल के आया था वो आया था ए एक्सोर बी का टोटल होल बार सी, और प्लस आया था ए एक्सोर बी और इसका आया था सी बार। तो देखिए आपको पता है अगर मैं ए एक्सोर बी का नोड लगा दूं, ए एक्सोर बी पे नोड लगा दूं तो ये होता है एक्स नोर है। तो हमारा एक्स नोर के टर्म्स में अगर हमें निकालना हो तो हमने प्रूव भी कर सकते हैं, ठीक है। इसे ए एक्सोर बी लिख दिया और आप ए एक्सोर बी बार, अब इन दोनों पे अगर हमने लगाया तो ये सिंपल निकल के आया ए एक्सोर, तो मतलब सिंपल सी बात है A XOR B XOR C equal to होता है A XNOR B XNOR C. Detail course में आपको सब बता चुका हूँ, ठीक है। यहाँ मेन चीज है पॉइंट में बताना क्या था, ठीक है। अब ये इसको टोटल के अगर ऊपर बार लग जाएगा तो ये हो जाएगा या तो A XNOR B XOR C या इक्वल टू हो जाएगा A XOR B XNOR C, ठीक है। अब मैंने देखो यहाँ पे टू पर टोटल बार लग रहा है, ठीक है, आपको शायद दिख रहा है कि नहीं, मैं बता देता हूँ, इसके ऊपर बार लग रहा है, ठीक है। सेम अगर XNOR B XNOR C के ऊपर बार लग जाएगा तो सेम वैसी तरीके से यहाँ पे बी लग सकता है या फिर यहाँ एक्सोर लग सकता है, ये इन दोनों के बीच में या इन दोनों के बीच में। फिर आता है A XNOR A XOR B XOR A B, इसका सिंपल आपको पता होना चाहिए ए प्लस बी होता है, सारा डिटेल कोर्स में डिवाइड करा रखा है, सिंपल बात है, ठीक है। फिर, फिर हमारा पॉइंट आता है XOR and XNOR are called arithmetic gates as they are used in addition, subtraction and comparator circuit. अब कंपैरेटर क्या है, चीजें कंपेयर करने के काम है, ठीक है, चीजें कंपेयर करने के बाद लेट से ये जीरो और वन को अगर कंपेयर करना है तो ये क्या है, ये हम बोल सकते हैं ये नॉट इक्वल है, ठीक है, सिंपल है, ये होता है कंपैरेटर सर्किट। फिर आते हैं implementation of gates using NAND. मैंने आपको बताया नैंड एक यूनिवर्सल गेट है, तो हमें सारे इन्हीं से ही बनाने आने चाहिए नैंड और नोट से, ठीक है। अगर हम मार्केट में गए, मार्केट में हम किसी को फोन कर रहे हैं कि भैया जी हमारे को एंड गेट दे दो, उनने कह दिया एंड गेट दस थे सारे बिक चुके हैं, अब हम पे नैंड गेट नहीं है, तो हमें एक यूनिवर्सल गेट बनाना पड़ा। हमने फोन किया भैया जी नैंड गेट एंड गेट है, भैया जी ने कहा एंड गेट तो नहीं है, तो हमने कहा भैया जी नैंड गेट दे दो, तो उन्होंने कहा नैंड गेट बहुत है, बहुत है भाई, नैंड गेट यूनिवर्सल गेट है, ये हमारे पास ऑलवेज अवेलेबल, ठीक है, ये हम बल्क में मंगाते हैं, तो हम क्या करेंगे नैंड गेट मंगा के एंड गेट बना सकते हैं। तो फिर इससे क्या प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, सर्किट, ठीक है, मदरबोर्ड में दो एंड की जगह, मतलब एक एंड की जगह दो नैंड लगा दिए, सिंपल प्रॉब्लम, ठीक है। एंड गेट से अगर हमें नैंड बनाना तो क्या करना है, पहले ए बी को हमने ये लेना है तो ये हमें दे देगा ए बी का बार। अब क्या करना है भाई, इसके बार को हटाना तो बार को हटाना तो फिर एक एंड गेट बना दिया, ठीक है। अब आपको पता होगा कि जो हमारा सिंपल अगर जो नोट होता है ना, नोट और ये हमारा नैंड, ये दोनों सेम ही तरीके से बिहेव करती है एक सर्किट के लिए। तो यहाँ पे हमने यहाँ पे लगा दिया तो ये पीछे का बार हट चुका है, तो ये दे देगा ए बी। और गेट के लिए सिंपल यहाँ पे हमारे को क्या देता है, यहाँ पे हमारे को देगा ए बार, यहाँ पे देगा हमें को बी बार, और यहाँ पे जनरेट कराएगा ए प्लस बी का होल बार, ठीक है, ए प्लस बी का होल बार, ठीक है। तो ये आपको पता होगा ये कौन सी थ्योरम कहती है, ये वाली जो थ्योरम है आपको कौन सी लगती है, ठीक है, ये आपको A bar plus B bar उसका होल बार, ठीक है। ऐसे करोगे तो हो जाएगा ए बार डॉट, ये कौन सी थ्योरम है भाई, ये कौन सी थ्योरम है, अभी थ्योरम आगे देखेंगे Minimisation के अंदर, तो इससे आप कर सकते हो, ये है डी मॉर्गन थ्योरम, ठीक है। तो ऐसे ही आपको ये ड्राइव करने हैं, ठीक है, आप, ठीक है। तो ये नैंड gate है, तो ये मैंने प्लस को लिख दिया, अरे भाई जी गलती हो गई, गलती हो गई थोड़ी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ए बार पीछे बी बार और ये डॉट आ गया, इसका पूरे का ये आ गया, ठीक है। अब आपको पता है डी मॉर्गन थ्योरम, ठीक है, ये वैसे भी शॉर्ट नोट्स है तो आपको पता होगा, शॉर्ट कोर्स है तो आपको पता है, डिटेल कोर्स में आपको पता ही है, ठीक है। ये आ जाएगा ऐसे, ये आ जाएगा ये ऐसे, तो भैया ये तो ए प्लस बी हो गया, तो ये हमने और gate को ऐसे बना दिया, ठीक है। अब आपको पता है कि अगर आप दुकान पे जाओगे, आपको और gate बनाना है, अपने मदरबोर्ड बनाना है खुद का या पीसीबी बनाना है, तो आप उससे कहोगे भाई और gate दे दो, अगर वो कहता है और gate नहीं है तो आप क्या करोगे, तीन नैंड gate उठा के ले आओगे। सिंपल एंड gate चाहिए, एंड gate मार्केट में अवेलेबल नहीं है तो दो हमारे नैंड gate उठा ले आओगे, ठीक है। नोट gate आप सिर्फ एक लेके आना, ठीक है। अब जब आपको नोट gate भी एक लाना, नैंड भी एक लाना, तो भाई क्यों नोट लाना, फिर एक सिंपल नैंड gate उठा लाना, ऐसे ही सिंपल सॉल्व होगी हमारी सर्किट प्रॉब्लम। एक्सोर gate के अगर हमें एक्सोर gate बनाना है तो क्या करना है, एक्सोर gate के लिए हमारे को लगेंगे कितने gate, हमारे को लगेंगे एक नैंड gate, दो नैंड gate, तीन नैंड gate, चार नैंड gate. ध्यान रखना ये टेबल भी बनाऊंगा, टेबल आपको याद रखनी है कि कितने नैंड gate से कितने gate बन सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब कैसे होगा, अब मैं इसको सॉल्व करके क्या बताता हूँ, ठीक है, बता देता हूँ एक बार लास्ट बार, ठीक है। ए बी ये हो जाएगा बार, ठीक है, यहाँ से आया ए तो ये हो जाएगा ए ए बी बार, ठीक है, ये साथ में ए इसका बार, ठीक है, ये साथ में रखना है ब्रैकेट है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, यहाँ से हमारा जो आउटपुट जनरेट हो क्या है वो आया बी, ठीक है, ये आया ए बी बार साथ में इसके बार, ये ध्यान रखना। अब इन दोनों का करूंगा तो होएगा ए बार ए बार बी, ठीक है, साथ में इसके डॉट, फिर आ जाएगा B bar A bar bar B, इन दोनों के साथ में, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करोगे, ठीक है, सॉल्व करोगे तो ए बार ए बार को दो बार करने से अच्छा है कि ए बार एक बार ले लिया, ए बार बी, ठीक है, डॉट यहाँ पे आ जाएगा हमारा, ठीक है। इसको सॉल्व करूंगे, मैं पहले बता दूं इसके पूरे के ऊपर बार है, तो ये ऐसे ए बार बी और यहाँ पे ए, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करोगे तो आप डी मॉर्गन लगाना और सिंपल आपका ये निकल के आ जाएगा ए एक्सोर बी, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए, जब एक्सोर बना रहे तो एक्सोर ही निकल के आएगा ना भाई, फिर एक्सनोर बनाएंगे तो एक्सनोर भी तो भाई एक्सनोर ही निकल के आएगा, तो एक्सनोर निकल के आएगा तो ध्यान रखना यहाँ पे लगते हैं पांच सर्किट, डिटेल कोर्स में आपको बता दिया है, यहाँ पे लगते हैं चार, यहाँ पे नोट में एक, और में लगे तीन, एंड में लगे हमारे कितने दो gate, ठीक है। अब आप मार्केट में जाओगे तो ये gate नहीं मिलते तो जाके नैंड gate उठा लाना, अपने खुद के बना लेना, ठीक है। Implementation of gate using NOR. अब नोर में क्या है, नोर में एंड के लिए लगते हैं तीन। देखिए जो मैंने आपको बताया था, जो नोर है ना, नोर और की बेनिफिट है, और हमारा जो नैंड है वो एंड के लिए बना हुआ है। तो अब जब एंड करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे लगने वाले हमारे को दो सर्किट, तो वहाँ पे और के लिए दो सर्किट लगने के, ठीक है। जब हम और करेंगे नोर के साथ तो यहाँ सिर्फ दो सर्किट यूज हो रहे हैं जैसे कि नैंड में, ठीक है। एंड करेंगे तो वहाँ तीन हो रहे थे और के लिए, तो यहाँ तीन होंगे एंड के लिए, ठीक है। नोट के लिए दोनों में फायदा है, ठीक है। दोनों में से नैंड नहीं मिल रहा तो उससे कहो भैया जी नैंड है क्या, नैंड उन्होंने कह दिया नहीं है, तो आप क्या करोगे, नोट की जगह नोर उठा के ले आओगे, क्योंकि बात तो एक ही है ना, ठीक है। फिर आता हमारा एक्सोर gate, एक्सोर gate यहाँ पे कम लगेंगे वहाँ ज्यादा लगे थे, ठीक है। यहाँ मतलब यहाँ ज्यादा लगेंगे वहाँ कम लगे थे, ठीक है। एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ लगते हैं पाँच एक्सोर, वहाँ लगे थे चार एक्सनोर, ठीक है। यहाँ पे कितने एक्सनोर लगेंगे, यहाँ एक्सनोर कम लगेंगे वहाँ एक्सोर कम लगेंगे, यहाँ लगेंगे एक दो तीन चार, यहाँ पे लगेंगे चार एक्सोर, ठीक है, चार यहाँ एक्सनोर, एक्सनोर के लिए, यहाँ पे कितने पाँच एक्सोर के लिए, नोट के लिए सिंपल एक gate, और के लिए दो, एंड के लिए तीन, ठीक है। नोट, अब आपको नोट बता दूं, ये टेबल याद रखना, ठीक है, जो भी चीज बताई ये टेबल में याद रखना। Number of NAND and NOR gate needed to implement the logic gate is shown in the following table, ठीक है। अभी तक जो मैंने बताया ये सब कुछ आप देख सकते हो। नोट, नोट दोनों में एक एक लगेगा, ठीक है। जब एंड करेंगे तो मैंने बता दिया एंड नैंड के लिए बेनिफिट है, तो यहाँ पे दो देगा एंड पे, तो तीन देगा नोर पे, ठीक है। और नोर के लिए बेनिफिट है तो और नोर पे देगा दो, नैंड पे देगा तीन, ठीक है। यहाँ देख सकते हो तीन और दो, यहाँ दो था, यहाँ तीन, ठीक है। एक्सोर की बात की जाए तो मैंने बता दिया नैंड के लिए एक्सोर लगेंगे कम, यानी चार, ठीक है, वहां पे लगेंगे पांच, यहाँ पे एक्सनोर के लिए लगेंगे पांच, वहां लगेंगे चार। ये सब कुछ बता दिया टेबल में, टेबल याद रखना, ठीक है। फिर आते हैं हमारे ऑल्टरनेटिव सिस्टम ऑफ gate, ठीक है। Bubble or gate, bubble or gate क्या होता है? बबल और gate होता है ये हमारा gate, ठीक है, जो हमारा नैंड gate, ठीक है। अब मैं बताता हूँ बबल और gate से हम नैंड gate कैसे बनाएंगे, ठीक है। हमें क्या लगाना है, हमें दो बबल लगा देने हैं और पे, तो वो इक्विवेलेंट होता है हमारे नैंड gate के, ठीक है। बबल्ड नैंड gate, अगर नैंड gate पे बबल लगा देता हूँ तो वो इक्विवेलेंट होता है और gate के, ठीक है। तो ठीक है, बबल gate कैसे, अगर आपको एग्जांपल देके दिखाऊं तो मैं फर्स्ट का एग्जांपल देना हूं, सेकंड आप समझ जाओगे, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बबल लगा दूं ना, यहाँ पे बबल लगा दूं तो ये इनपुट था ए बी, तो यहाँ पे जो आउटपुट आएगा ना वो आएगा A bar plus B bar, क्या आएगा। अगर मैं इसको डी मॉर्गन लगाऊं, इसको डी मॉर्गन लगाते हैं, ठीक है, अगर इसका डी मॉर्गन लगाते हैं तो ये क्या बनता है, ये बनता है ए बी बार। अब आप कहोगे ए बी बार, देखिए जब ए बी बार होगा तभी तो हमारा डी मॉर्गन से ये A bar plus B bar निकल के आएगा, ये तो डी मॉर्गन कहता है। तो ए बार बी, ए बी का होल बार क्या होता है, ए बार ए बी का होल बार ही तो हमारा नैंड होता है, सिंपल है ऐसे। यानी बबल और gate हमारा नैंड gate होता है, बबल नैंड gate हमारा और gate होता है, बबल बबल्ड नोर गेट हमारा एंड गेट होता है और बबल्ड एंड गेट हमारा नोट गेट होता है, ठीक है। आप ऐसे ही बता के, आप ऐसे ही बना के चेक भी कर सकते हो, ठीक है। ठीक है, सेकंड में एग्जांपल मांगा जाए तो देखो सेकंड का एग्जांपल मैं बता देता हूँ, ठीक है। सेकंड का एग्जांपल ऐसे होगा, ठीक है, यहाँ पे हमने लगा दिया तो यहाँ पे पहले से ही होता है, ठीक है। अब जब हम ऐसा पूरे तीनों तरफ बबल ही बना दिया तो ये इक्विवेलेंट होगा इस, ठीक है। नोर, नोर कैसे होता है, नोर होता है ये, ठीक है, ये होता ही है। अब हमने यहाँ पे भी लगा दिया तो ये इक्विवेलेंट होता है हमारे एंड के, ठीक है। अब बबल एंड गेट की बात की जाए तो बबल एंड गेट होता है ऐसे, ठीक है, ये इक्विवेलेंट होता है हमारे नोर, ठीक है, ये है, ठीक है, आप देख सकते हो। फिर हमारा आता है chapter two, chapter two minimisation. Minimisation के अंदर पहले तो आते, आते हैं हमारे बुलियन अलजेब्रा लॉ, पहला आता है आइडेंटिटी लॉ। आइडेंटिटी लॉ आपको पता होगा, सिंपल है, A plus A equal to A ही होगा। ए से मैक्सिमम वैल्यू ए से क्या हो सकती है, ए प्लस ए ए होगा, ए डॉट ए क्या होगा, ए डॉट ए ए होगा, ठीक है, सिंपल सिंपल, ये अभी आपको पता ही है। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या कहते हैं, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी याद रखना, जो लॉ होता है ना कम्यूटेटिव लॉ, ये सिर्फ दो के बीच में लगता है, और एसोसिएटिव लॉ होता है वो तीन के बीच में, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। यहाँ पे टू, ठीक है, आपको वेरिएबल लिख देता हूँ, वेरिएबल लिख रहा हूँ, यहाँ पे लिख रहा हूँ थ्री वेरिएबल, और जिससे कि एक ट्रिक याद रहे, ठीक है, क्योंकि कम्यूटेटिव एसोसिएटिव हमारा टीओसी में भी यूज होगा, हमारा डिस्क्रीट में भी यूज होता है, तो बहुत जगह यूज होता है इस वजह से, ठीक है। A plus B equal to B plus A होता है और A dot B equal to B dot A होता है, ये होता है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, यानी लॉ भी बोल सकते हो। A plus B plus C यहाँ पे तीन के बीच लगता है, तो अगर हम ब्रैकेट यहाँ लगा दे या यहाँ लगा दे ये इक्वल होगा, ठीक है, या फिर ब्रैकेट ना भी लगाए तो भी, ठीक है, तो ये होता है एसोसिएटिव लॉ। ब्रैकेट हमने यहाँ लगा दे या फिर शुरू में लगा दे तो वो इक्विवेलेंट होता है एबीसी के, तो ये होता है हमारा associative law. Distribution, distributive law, ठीक है, जैसे कि हमारा एक्स, एक्स प्लस वाई जो हम मैथ्स में लगाते थे तो ये से बोलते थे X square plus X Y, simple distributive law, ठीक है। ए की यहाँ करा हमने dot A A dot B और फिर हमने ए के साथ किया सी, ए डॉट सी, ठीक है। अब डॉट को आप वो फिजिक्स वाला डॉट मत समझना, डॉट प्रोडक्ट लगाने लगो, वो अलग है ये अलग है, ठीक है। फर्स्ट सेकंड सिंपल, ये प्लस के साथ कैसे होगा ए, अब आप क्या करोगे ना इसके अंदर मैं बताता हूँ, प्लस को अगर हम बाहर खींच के ले आए, प्लस को बाहर खींच के ले आए, ठीक है, तो प्लस को बाहर खींच के ले आए, साथ में ए भी आएगा, ठीक है, ए और प्लस को साथ में यहाँ से खींच के ले आए तो यहाँ क्या बचता है, A plus B C, simple, ठीक है, खींच के ले आना है ए प्लस के, ए और उसके साथ वाले नंबर, ठीक है, सिंपल, इसे कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव। तो डी मॉर्गन आपको पता ही है, ए प्लस बी, अगर इसके पूरे के ऊपर बार लगा दिए तो अभी हमने नैंड और नोर पढ़ा है तो उससे समझ समझ में आ गया होगा कैसे बोलते हैं ए बार बी बार, यानी कि सिंपल, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको, डी मॉर्गन आपको बताने की जरूरत नहीं है। नोट की बात की जाए तो NAND and NOR gate do not follow associative law, ये बात ध्यान रखनी है, नैंड और नोर हमारे एसोसिएटिव लॉ, ठीक है, और ठीक है, बट लेकिन हमारे कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करते हैं, एसोसिएटिव को फॉलो नहीं करते लेकिन कम्यूटेटिव को फॉलो करते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। नोट वाली बात है, नोट बिल्कुल बिल्कुल नोट वाली बात है भाई। OR and XOR XNOR follow commutative and associative बोथ लॉस, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखनी है कि और एंड एक्सोर एक्सनोर ये कम्यूटेटिव भी फॉलो करता है, एसोसिएटिव लॉ होता है। भाई क्या बात है, क्या बात है, बहुत बड़ी बात है, बहुत बढ़िया, मजा आ गया, मजा आ गया, ठीक है। A plus A B, A plus A B, अब आप कहोगे A plus A B equal to A कैसे होता है, ये हमारी एक थ्योरम है जिसे बोलते हैं रिडंडेंट, मतलब कि, ठीक है, ठीक है, तो मैं इसको प्रूव भी कर सकता हूँ, ठीक है, कौन सी थ्योरम है अभी आपको पता चल जाएगा कौन सी थ्योरम है, ठीक है। ए यहाँ पे आएगा, ए अगर मैं इसमें से कॉमन ले लेता हूँ तो याद आएगा वन प्लस बी, आपको पता है वन से बड़ा कुछ हो नहीं सकता, और आप बी और प्लस करने को कह रहे हो, ठीक है, आप कह रहे हो कि एक ट्रक के अंदर साइकिल और जोड़ दो, अरे भैया जी साइड ट्रक के पीछे इतनी जगह है, उस पर पीछे साइकिल रख दो, आप ये बोलोगे कि ट्रक के अंदर साइकिल आ रही है, ये थोड़ी बोलोगे आपको कोई ट्रक आ रहा है, सिंपल सी बात है, सिंपल यही क्या रहा है, वन में बी जोड़ दो, भैया बी बहुत छोटा है तो बी जोड़ने का फायदा क्या है, तो सिंपल है वन या ए, ठीक है, तो ये देगा ए रिटर्न, सिंपल बात, ए तो ठीक है, ए प्लस बी और ए, ये हमारा देता है ए, ठीक है, और इसमें देखो ये होता है रिडंडेंट थ्योरम, ये रिडंडेंट थ्योरम नहीं थी, आपको बता दूं ये रिडंडेंट नहीं थी, डिस्ट्रीब्यूटिव थी, सिंपल देख सकते हो डिस्ट्रीब्यूट किया है, ठीक है। A plus A bar B, तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा, देखिए जो जिसके साथ होगा ना, मतलब ए बार बी के साथ है तो वो वाली टर्म हट जाएगी, तो यहाँ पे रह जाएगा ए और ये बी, ठीक है, ठीक है, ये ध्यान रखना, अगर दो नंबर आ रहे हैं A plus A bar B, ठीक है, जो इस नंबर के साथ है दूसरे वाले नंबर के साथ, उसको हटा देने का, यानी ए प्लस बी। अब क्यों इसको प्रूफ करके मैंने डिटेल कोर्स में बता दिया है, अब यहाँ दोबारा करके टाइम और वीडियो बड़ा करने का कोई फायदा है नहीं, ठीक है, सिंपल, ठीक है। अब एग्जांपल के तौर पे बता देता हूँ, जैसे सी अगर यहाँ बी सी बार होता तो आप कहोगे किसको हटाना है, ठीक है, या फिर मैं चलो इसको चेंज कर देता हूँ, यहाँ यहाँ सी बार नहीं है, यहाँ सी है, सी के ऊपर बारह, तो आप बताओगे कौन सा आएगा, ठीक है, कमेंट में जरूर लिख देना, मैं कमेंट में इंतजार करता हूँ आपका क्या आएगा यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद इसके ऊपर बार नहीं है, सिर्फ बार सी बार के ऊपर है, ठीक है। अगर आप इसको कमेंट में बता दे तो मैं समझ जाऊंगा, समझ में आ गया, आप नहीं आए तो समझ बता देना, जिससे कि मैं ये भी समझ जाऊँ कि आपको अभी समझ में नहीं आया, ठीक है। वैसे समझ में आ गया होगा, बहुत आसान है, ठीक है। फिर आता है ए, ये ए बार प्लस बी, ठीक है। अब आप इसको करेंगे तो क्या होगा, ठीक है, ए इसका डिस्ट्रीब्यूटिव करता हूँ, ठीक है, इधर आता है ए बी। अब आप कहोगे ये तो कहीं जाना पहचाना लग रहा है भैया, इसका थोपड़ेला कहीं सुनेला लगता है, तो थोपड़ा सुनेला लगता है तो भैया ये जीरो होता है ना, थोपड़ा सुनेला तो लगेगा ही, ये ए बी होता है, सिंपल बात, ठीक है। अब आप कहोगे थोपड़ा तो देखेला लगता है, जी आप समझ गए होंगे, थोपड़ा सुनेला होता है, थोपड़ा देखेला नहीं होता। ये बुलियन एल्जेब्रिक थ्योरम, थ्योरम में देखें तो एंड ऑपरेशन थ्योरम होती है। फर्स्ट एंड ऑपरेशन थ्योरम कहती है ए डॉट ए होगा तो भाई ए ए रिटर्न करना है ना, सिंपल बात है यार, ये तो यार कुछ बड़ी बात नहीं है, ठीक है। ए डॉट जीरो होगा, जीरो के साथ कोई भी डॉट करोगे तो जीरो ही देगा। ए डॉट वन ए देता है, ए डॉट ए बार जीरो देता है, ठीक है। इन्वोल्यूशन थ्योरम, इन्वोल्यूशन थ्योरम कहती है कि ए बार इसके ऊपर डबल बार लगा दिया तो क्या रिटर्न करेगा, तो भाई ये तो इससे कैंसिल हो जाएगा, ये ए हो जाएगा, ठीक है। ऐसे कैंसिल मत करना, ठीक है। अगर आपका थ्योरी एग्जाम्पल है, थ्योरी का एग्जाम है, तो ये मत करके आ जाना कि काट के आ जाओ, ठीक है। टीचर फिर आपका पेपर काट देगा और नंबर और काट देगा, ठीक है। और ऑपरेशन ऑपरेशन देखते हैं क्या होती है। A plus A equal to A होता है, ए प्लस जीरो ए होता है, ए प्लस वन वन होता है, ठीक है। अब आप कहोगे ए प्लस वन क्यों होता है, भाई वही बात हो गई ना, वन ए ट्रक, ट्रक के अंदर साइकिल घुसेड़ के लेके जा रहे हो, कह रहे हो भाई जी टाई साइकिल आ रही है हमारी, साइकिल कौन देख रहा है भाई, ट्रक देख रहा है ना, पहले तो ट्रक आ रहा है, ये वन, ए प्लस ए बार क्या होता है, वन होता है, ठीक है। क्यों होता है, अगर ए की मैक्सिमम वैल्यू वन होगी तो ये प्लस जीरो करेंगे तो मैक्सिमम तो वन ही देगा, सिंपल बात है, ठीक है। De Morgan theorem, De Morgan theorem, अब कहोगे आप वन ही को मैक्सिमम ले रहे हैं, भाई हम बाइनरी में बात कर रहे हैं ना, बाइनरी में सिर्फ वन और जीरो होता है, आप समझा करिए, आप ऐसी गलती ना करिए, ठीक है। डी मॉर्गन थ्योरम की बात की जाए तो सिंपल हमारे सब डॉट में ऊपर इसके ऊपर होल बार लग रहा है, तो सिंपल इनको हम प्लस लगाते चलेंगे जहाँ डॉट डॉट है, ठीक है, और ऊपर से हमारा सबके ऊपर बार आता जाएगा, ठीक है। डी मॉर्गन्स कहता है, ठीक है, ये एन, एन वेरिएबल्स के लिए हमारा डी मॉर्गन्स काम कर रहा है, ठीक है। सेम हमारा प्लस है बीच में तो यहाँ डॉट आ जाएगा सेम, ठीक है। Dance transportation theorem, transportation theorem क्या कहती है, ए प्लस बी है और डॉट में ए प्लस सी है। अब आप कहोगे ए प्लस बी सी, ठीक है, मैंने आपको क्या कहा था, क्या कहा था, इन दोनों को खींच के ले आओ, ए प्लस को खींच के ले आओगे तो ए प्लस बी सी रह जाएगा, तो ये ठीक है। अब आपको प्रूफ चाहिए तो प्रूफ मैं कर चुका हूँ detail course. Distribution theorem same, A plus B C, A plus B A C, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। आप कहोगे ये कैसे आया, देखिए हमने दोनों ये बी और सी की मल्टीप्लाई कराते हैं, फिर इसको ये रिजल्ट बनाते हैं, ये आपको डिटेल कोर्स में मिल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है। थ्योरम हम देख सकते हैं, पहली थ्योरम तो कि ये थी हमारी ए प्लस बी और डॉट में ए प्लस बी बार, आपको पता है ए के साथ में यहाँ बी बार है, यहाँ बी है, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम इसका वो करेंगे तो आ जाएगा ए, आप कैसे आ जाएगा आपको पता है, ठीक है। आप यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटिव थ्योरम भी लगा सकते हो या फिर हमारी ट्रांसपोर्टेशन या किसी से भी आपको ये बनता है, आपको बताना है कमेंट में कि कौन सी थ्योरम लगाइए जिससे बनेगा, ठीक है। ऊपर जो भी लिखी हुई है शॉर्ट नोट्स में आप देख के बता देना, ठीक है। फर्स्ट सेकंड हम इसी से यही कर सकते हैं, A B plus A bar C, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा ए प्लस सी और ए बार प्लस बी, ठीक है, तो ये हमारी थ्योरम से हम निकाल सकते हैं। थर्ड आता है ए प्लस बी और ए बार प्लस सी, ठीक है। इसको अगर हम खोले, अगर खोले कैसे खोले, मतलब सिंपल वैसे ही खोलना, जैसे कि हम x प्लस वाई और ए प्लस बी खोलना चाहे तो कैसे खोल देते हैं, X A plus X B plus Y A plus Y B, सेम मैथमेटिकल की तरह खोलते हैं, ठीक है। कोई भी आप अगर मैं खोल के दिखाता हूँ, चलिए मैं ए प्लस बी और ए बार प्लस सी को खोलूँ तो क्या होता है, ठीक है, ए ए बार आएगा, ठीक है, प्लस आएगा ए सी, प्लस आएगा बी ए बार, ठीक है, कैसे भी लिख लो, उल्टा लिख सकते हो, बस आप लास्ट में सही कर देना, वो बी सी, ठीक है। अब आपको पता ये होता है जीरो, ठीक है, ए सी, ए सी हम कैंसिल नहीं कर सकते, और ये होता है ए।
ए बार बी, ठीक है, फिर आता है हमारा बी सी, ठीक है। आप क्या कर सकते हैं, कुछ कॉमन ले सकते हैं क्या, ऐसी कॉमन ले लेके हम कुछ ना कुछ करते जाएंगे और आपको ये इसका आंसर मिलता जाएगा, ठीक है। तो गाइस अब इसके बाद क्या करना है, देखिए ए सी ए बार बी, और इसके बाद आती है हमारी ए की इंपॉर्टेंट थ्योरम, जो कि आपको मैंने डिटेल कोर्स में बताई थी, जो है कॉन्सेंसस थ्योरम, ठीक है। कॉन्सेंसस थ्योरम कहती है कि देखिए अगर आपके पास ए है, ठीक है, ए बार अगर आ जाता है, ठीक है, तो मेनली आप देखो अगर आपके पास कोई इक्वेशन है, जैसे कि इस इक्वेशन में बताता हूँ कि अगर आपके पास कोई इक्वेशन है, प्रूफ मैंने आपको बता दिया है, इसमें दिखा देता हूँ क्या होता है। देखिए अगर आपके पास वेरिएबल है तीन, तीन वेरिएबल है, जैसे इसके अंदर बी है, ठीक है, बी दो बार आ रहा है, सी है, सी दो बार आ रहा है, लेकिन ए अगर एक तीसरा वेरिएबल उसका कॉम्प्लीमेंट ऑल्सो अवेलेबल है, तो फिर जो उसकी कॉन्सेंसस थ्योरम कहती है कि वो वाली टर्म हट जाएगी जिसके पास, मतलब जिसमें कॉम्प्लीमेंट और वो नॉर्मल नहीं आ रहे। जैसे कि इसके अंदर आप देख सकते हो ए और ए बार इन दोनों के कॉम्प्लीमेंट अवेलेबल है, तो ये दोनों टर्म रह जाएंगी और बी सी रिमूव हो जाएगी, ठीक है, रिमूव हो जाएगी। ये मैंने आपको डिटेल कोर्स में बताया था कैसे हो जाएगी। तो मेनली जो इसका प्रूफ है यही है कि कॉन्सेंसस थ्योरम लगाने के बाद, ठीक है। तो इसलिए आपको जितनी थ्योरम है आपको सारी थ्योरम जाननी पड़ेगी, ठीक है। कॉन्सेंसस थ्योरम है, डिस्ट्रीब्यूशन, ट्रांसपोर्टेशन, ये सब थ्योरम के बारे में पता होना चाहिए। रिडंडेंट थ्योरम, देखिए मेन जो है ना रिडंडेंट थ्योरम, ठीक है, ये चीज मिनिमाइज करने में बहुत हेल्प करेगी कंसेंसस थ्योरम, ठीक है। अब कभी कभार आपको हमेशा के, के मैप की जरूरत नहीं है कि के मैप आप सोल्व करो, आप रिडंडेंट और कंसेंसस थ्योरम को आप ध्यान में रखना। कंसेंसस थ्योरम लगती है तीन वेरिएबल के लिए, जब हमारे पास तीन वेरिएबल हो, ये हमारी दो वेरिएबल पे लग जाती है। इसमें ये कहता है कि जिसका कॉम्प्लीमेंट और नॉर्मल टर्म हो तो उससे हम एक टर्म को बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। ये रिडंडेंट टर्म का है, ठीक है। अब हम ये देख सकते हैं कि हमने इससे प्रूव कर दिया। ऐसी अगर आप देखो तो ये हमारी फिफ्थ थ्योरम है जिसमें A plus B A bar C, इसके सारे मैंने वो डिटेल कोर्स में बता दिया कैसे होता है, ठीक है। ये हमारी डी मॉर्गन्स थ्योरम, ठीक है, ये दोनों डी मॉर्गन्स है। और ये आप देख सकते हो A plus B A bar C plus C, ये हमारे तीन वेरिएबल पे लग रही है, ठीक है। तो ये हमारे कॉन्सेंसस थ्योरम का पीओएस फॉर्म है। देखिए आप, आपको पता होगा एसओपी और पीओएस क्या होता है। एसओपी जो होता है हमारा A B plus B plus C A, ये होता है एसओपी, ऐसे में लिखा जाए। पीओएस क्या होता है, पीओएस होता है A plus B B plus C और सी प्लस ए, ऐसा लिखा जाए, ठीक है। तो ये हमारी कॉन्सेंसस थ्योरम एसओपी में लगी है, ठीक है, ये लगी है पीओएस में, ये हमारी दोनों है कॉन्सेंसस थ्योरम, ठीक है। आप देख सकते हो ए प्लस बी, इसके अंदर क्या है हमारे पास ए अवेलेबल है और ए बार अवेलेबल है, तो यानी कि ये दोनों रह जाएंगे। अब देखते हैं बी और बी है तो इस बिल्कुल हमारी क्राइटेरिया को फॉलो करता है, सी और सी है तो ये क्राइटेरिया को फॉलो करता है। अगर ए और ए बार दोनों अवेलेबल है तो ये दोनों टर्म रह जाएगी, ये वाली हो जाएगी कैंसिल। तो आप देख सकते हो ए प्लस बी और ए बार सी, ये दोनों टर्म रह गए, तो इसे कहते हैं कॉन्सेंसस थ्योरम, ठीक है। ये दोनों कॉन्सेंसस थ्योरम है, ये एसओपी और पीओएस में सारी थ्योरम लिखी हुई है, आपको ये ध्यान रखना है। ऐसे डी मॉर्गन, ठीक है, ऐसी सारी ये पांचों और सातों, मतलब इन सब का जो लिखा हुआ है वो आपको समझ के चलना है, ठीक है। बाकी आपको मैंने कुछ प्रूव कर दिया, कुछ मैं आगे बताता हूँ। डुअलिटी थ्योरम, डुअलिटी थ्योरम क्या कहती है, dual expression is equivalent to write a negative logic of the given Boolean relation. For this we change each or sign by and sign and vice versa, ठीक है। जैसे कि डी मॉर्गन ने कहा ना, ऐसी डी मॉर्गन एक थ्योरम है, ये डुअलिटी थ्योरम है। डुअलिटी थ्योरम क्या कहती है, और साइन को एंड साइन में कर दो, कॉम्प्लीमेंट जो जीरो है उसको वन में दिखा दो, और लिटरल्स को मत चेंज कर देना। जैसे कि अगर ए बार दे रखा है ना, वो प्लस बी दे रखा है, तो इसका डुअल कैसे निकालना है, प्लस को क्या कर दो, डॉट कर दो, यानी प्लस को यानी एंड को कर दो और, यहाँ पे और दे रखा है तो इसको कर दो एंड, ठीक है। ऐसे इनको चेंज कर देना क्योंकि यहाँ वाइस वर्सा लिखा है, ध्यान रखना, ठीक है। अब मैं ए बार और इसको कर देता हूँ ये, तो मैं ये इसको कर दूंगा डुअल, ऐसे डुअल होगा। देखो वेरिएबल को चेंज नहीं करना, वेरिएबल एज इट इज है, प्लस हो गया हमारा डॉट में, सिंपल। कॉम्प्लीमेंट यहाँ था, कॉम्प्लीमेंट यहाँ, यानी कि वेरिएबल को चेंज नहीं करना, यानी लिटरल्स बोलो या वेरिएबल ले लो सेम है, ठीक है। For one time dual is called self dual expression, एक टाइम डुअल करने पे इसको बोलते हैं सेल्फ डुअल एक्सप्रेशन, ठीक है। फिर आते हैं for n variables maximum possible self dual function, वो होते हैं two raise to the power two n, मतलब उसकी raise to the power n minus one, ये ध्यान रखना, two raise to the power two उसकी raise to the power n minus one, ये होता है, ठीक है। आप देख सकते हो। फिर आता है number of Boolean function formed over, ठीक है। नंबर ऑफ बुलियन फंक्शन कितने होते हैं, एन बुलियन वेरिएबल ऐसा होता है two, two raise to the power two raise to the power n, ये ध्यान रखना। एन एन वैल्यूड हो गया तो two raise to power n raise to the power n, ठीक है। Number of n valued function formed over n Boolean variables, ठीक है, n raise to power two raise to power n, n valued variable n raise to power n raise to power n, ये ध्यान रखना। ये है n valued function formed over, ठीक है, नंबर ऑफ एन वैल्यूड के लिए ये है नंबर ऑफ बुलियन फंक्शन, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। फिर आती है कॉम्प्लीमेंट्री थ्योरम। कॉम्प्लीमेंट्री थ्योरम क्या कहती है, फॉर विच ऑब्टेन, ठीक है, ये डुअल की तरह ही है, पर यहाँ एक चीज है कि यहाँ पे जो है ना हमारे इंडिविजुअल लिटरल्स, अगर यहाँ पे ए बार प्लस बी दे रखा है ना, ऊपर क्या हुआ था डुअल के अंदर, डुअल में हमारे लिटरल चेंज होते, लेकिन यहाँ लिटरल्स भी चेंज हो जाएंगे, ध्यान रखना, जैसे कि ये, ठीक है। पर यहाँ पे देखो प्लस हमारा एज इट इज लिखा है, जो कि ये चेंज होना पड़ेगा, ठीक है, ये और बन गया है, ठीक है, मैं इसको दोबारा बता देता हूँ, ठीक है। तो ए बार प्लस बी दे रखा है तो आपका हो जाएगा प्लस हो जाएगा डॉट, ठीक है, ए और लिटरल भी चेंज हो गया, बी बार, ये होता है हमारा कॉम्प्लीमेंट, ध्यान रखना। यहाँ पे क्या है, change each or sign and and sign, जो कि हमारा डुअल में करता है, कॉम्प्लीमेंट जीरो वन में होगा एक्सप्रेशन, और कॉम्प्लीमेंट द इंडिविजुअल लिटरल्स। तो यहाँ पे क्या है, कॉम्प्लीमेंट लेना है लिटरल्स का। कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, ए बार का अगर कॉम्प्लीमेंट लूँ इसका होता है ए, सिंपल बात, ठीक है। बुलियन फंक्शन रिप्रेजेंटेशन पहले आती है कैनोनिकल फॉर्म। कैनोनिकल फॉर्म कहती है all the terms contain each literals, example A B C, ठीक है। अगर उसके अंदर तीन लिटरल्स यूज हुए हैं ना, तीन यानी कि ए बी और सी, ठीक है, सी कहीं और यूज हो रहा है, जैसे सी ए, जैसे सी ए यूज हो रहा है, ये था हमारा लिटरल, तो हमें पता है कि इसमें एक दो तीन लिटरल है, तो ऐसी कैनोनिकल फॉर्म के अंदर हमें तीनों लिटरल्स को रिप्रेजेंट करना पड़ेगा, ठीक है। ये होती है हमारी कैनोनिकल फॉर्म।
ठीक है, ये एक एग्जांपल के तौर पे देखा था। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या कहती है, all the terms do not have each and every literal, ठीक है, सबके लिटरल्स होने जरूरी नहीं है, ये है स्टैंडर्ड फॉर्म। इसे मिनिमाइज करके हमने कैनोनिकल फॉर्म को मिनिमाइज कर देते हैं तो हमारा ये बनता है, ठीक है, जो कि आपको पता है। अभी हमने कॉमन वॉमन लेके इससे क्या होगा, हमारे रिड्यूसिंग नंबर ऑफ Gates बनेंगे। फिर आते हैं min terms and max term. N binary variables have two raised to the power n possible combination and each of these possible combination is called min terms of standard product. जैसे कि अगर हमारे पास A, B और C है तो इनकी सबकी क्या है, टू पॉसिबिलिटी है, या तो इंक्लूड होगा या नहीं होगा, टू, तो इसकी टोटल हो गई two raise to power three. तो यही है, कहता है कि अगर एन बाइनरी वेरिएबल्स है तो हमारे पे two raise to power n possible combination है, ठीक है। अब हम देखते हैं मैक्स टर्म के लिए। Max term is the complement of corresponding min term that is M, ठीक है। तो मैं बता देता हूँ जो मिन, मिन टर्म होता है वो हमारा लिखा जाता है स्मॉल लेटर से, ठीक है। जो हमारा मैक्स टर्म होता है वो लिखा जाता है एम से, ठीक है। अगर इन दोनों को इक्विवेलेंट करें तो जो एम होगा ना, या कि हमारा ये होगा, ये इसका इक्विवेलेंट होगा, ये जो होगा ये इसका इक्विवेलेंट होगा। कैसे, जैसे कि हमें अगर क्वेश्चन में गिवन है एम वन टू फोर फाइव, अब वन टू फोर फाइव आपको पता होगा क्या होता है, तो ये हमारा ऐसे रिप्रेजेंट होता है पाई एम जो कि रिमेनिंग टर्म है। जैसे इसमें टू थ्री रह गया था, फोर फाइव हमारा सिक्स रह गया था और सेवन रह गया, ठीक है। तो टोटल मैंने जीरो टू सेवन बनाया, तो देखिए ये होता है हमारा next term. In an n variables Karnaugh graph there are two raised to power n cell. आपको पता होगा कार्नो ग्राफ के बारे में, ठीक है, के मैप से बोलते हैं, तो ठीक है, उसके अंदर अगर हमारे पास चार वेरिएबल है, चार, ठीक है, तो टोटल होते हैं हमारे पास two raise to the power four यानी कि सिक्सटीन सेल। यहाँ पे हमें सिक्सटीन सेल बनानी पड़ेगी, एक दो तीन चार, और इधर भी एक दो तीन और एक और, ठीक है। तो ये होते हैं हमारे क्या, इसे बोलते हैं हमारे के मैप की सेल्स हमें कैसे बनानी है, ठीक है। और कंप्लीट सिंप्लीफिकेशन रूल, पहले हमें क्या करना है, के मैप बनाना है, place ones in दो cells corresponding to the ones in the truth table and place zeros in the other cell, ठीक है। अगर आपको मिन टर्म निकालना है तो आपको जीरो प्लेस करने की जरूरत नहीं है क्योंकि कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है, और अगर आपको मैक्स टर्म निकालना है तो आपको वन डालने की जरूरत नहीं है क्योंकि कंफ्यूजन क्रिएट होती है। और बाकी मैंने बता दिया मिन टर्म जो होती है, मिन टर्म्स के लिए हम यूज करते हैं एसओपी फॉर्म, और हमारे मैक्स टर्म के लिए हम यूज करते हैं पीओएस फॉर्म, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। अगर आपने उल्टा कर दिया तो फिर कंफ्यूजन हो जाएगी और ऊपर से के मैप ही गलत हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना, कंफ्यूज नहीं होने का है, ठीक है, आपको कर देने का जो आपको गिवन हो। Examine the map for adjacent ones and loop those ones which are not adjacent to any other one, these are called isolated ones, ठीक है। अगर एक वन किसी मैप मतलब के मैप के अंदर वन अकेला रह गया है, उसके बाद जो वन है वो कहीं दूर है, तो आप उसको अकेला यानी कि आइसोलेटेड वन में काउंट करोगे, ठीक है, उसको जबरदस्ती पेयरिंग करने की जरूरत नहीं है। Next look for those one which are adjacent to only one other one, to any pair containing such a one, ठीक है। तो पेयर का आपको पता ही है, के मैप आपको बनाना आता होगा। लेट से मैं एक एग्जांपल के तौर पे बता देता हूँ, ठीक है। ये है हमारा के मैप और यहाँ पे हमने दे रखा है वन, यहाँ पे वन यहाँ पे वन और यहाँ पे वन, ठीक है। तो हमारे जो पेयर बन सकते हैं वो एक ये और एक ये बन सकते हैं दो, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये किसी के साथ नहीं बन पा रहा तो ये सिंगल ऐसे बन जाएगा, ठीक है। अब ये जो है ये इसके साथ पेयर बना लेगा, तो ठीक है, तो ये यहाँ भी इंक्लूड हो गया, यहाँ भी इंक्लूड हो गया, ठीक है। बाकी आपको इसी से आपको पता होना चाहिए पीआई कैसे निकालेंगे, ईपीआई यानी कि एसेंशियल प्राइम, ठीक है, प्राइम इंप्लीमेंट्स, और ये होता है प्राइम प्राइम इम्प्लीकेंट्स, ठीक है। मेरी जीभ लड़खड़ा गई, इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं करने का है, बहुत आसान होता है पीआई निकालना। पीआई हमारे पॉसिबल, पॉसिबल टर्म्स, ठीक है। अब जो होता है ईपीआई उसके बिना हमारा के मैप बन ही नहीं सकता, वो हो गया एसेंशियल प्राइमरी एप्लीकेंट्स, ठीक है। तो अब आता है हमारा loop any octet even it contains some ones have already being, ठीक है। बाकी जितना के मैप में आपने पढ़ा है सब कुछ मैंने एक पॉइंट्स के जरिए आपको बता रहा हूँ। Loop any quad that contains one or more ones which have not already been looped, making sure to use the minimum number of loops, ठीक है। लूप्स को हमें मिनिमाइज करना है क्योंकि के मैप मिनिमाइज करने के लिए एक वो है, ठीक है। फिर उसमें चाहे मिन टर्म बोलो चाहे max term. Loop any pair necessary to include any ones that have not yet been loop, making sure to use the minimum number of loop, ठीक है। अगर आपको कोई इक्वेशन गिवन है और आप उसको मिनिमाइज नहीं कर पा रहे हैं तो आप सीधा के मैप से जाए, ठीक है। उसमें यूनिक, यूनिक बनाना के मैप मुश्किल है क्योंकि बहुत सारे के मैप से बन सकते हैं, ठीक है, है ना। पर लेकिन आप मिन टर्म्स में अगर आप थ्योरम व्योरम भूल जा रहे हो, आपको पता नहीं कौन सी थ्योरम लग रही है, मिन टर्म लगेगी भी नहीं, तो मैं बोलूँगा कि आप सीधा के मैप से बनाना, ठीक है। From, from the given और sum of all the term generated by each loop, ठीक है। K map will provide minimize expression but not necessarily unique. देखिए मैंने बताया था यूनिक आपको पॉसिबिलिटी नहीं है कि यूनिक मिले, पर इससे मिनिमाइज मिलेगा, ठीक है। तो आप ये बना सकते हो। मैक्सिमम नंबर ऑफ ये इसकी ड्रॉबैक है, ठीक है, यही इसकी ड्रॉबैक है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पीआई और ईपीआई जब हम देख रहे थे तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन होती है वहाँ पीआई और ईपीआई कभी कभार निकालने में, ठीक है। तो आप, आपको लगेगा पीआई और ईपीआई निकालना क्या है, तो बहुत आसान है, पर लेकिन कभी कभार ऐसा के मैप भी आपको गिवन हो सकता है जिसमें पीआई और ईपीआई में थोड़ी कंफ्यूजन हो। बाकी मैं डिटेल कोर्स में आपको बताया कैसे करना है। Maximum number of product in irreducible expression with an variable जो होगी two raise to power n minus one होगी and maximum number of literals होंगे n into two raise to power n minus one, ठीक है। एन लिटरल्स के लिए ये हमने देखा, ठीक है। फिर आते हैं फंक्शन जो होता है x one two x n है, b equal to one if and only if, ठीक है। ये आपको पता होगा ये इफ एंड ओनली इफ है क्योंकि हम डिस्क्रीट मैथ्स पढ़ के आए। के और more variables are equal to one then number of prime implicants in F ये हो जाएगा एन सी के, ठीक है। इतना कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत नहीं, आपको पता है कैसे निकालना है, ठीक है। ये एन सी के दे रखा है कॉम्बिनेशन के जरिए, आपको पता है प्राइम इंप्लीकेंट्स कैसे निकालने हैं, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो ये सारे प्राइम इंप्लीकेंट्स है, एक दो तीन चार। अब आप बोलोगे ईपीआई क्या है, अब ईपीआई जो होते हैं वो होते हैं जैसे कि ये दो ठीक है, तीन, ठीक है, ईपीआई कितने हैं, ईपीआई आप बताओ मेरे को कितने होंगे, ठीक है, इसमें पीआई कितने हैं, एक दो तीन चार, ये है हमारे पीआई। ईपीआई होती है एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट्स, तो एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट कितने होंगे, एक दो तीन, यानी कि P I equal to E P I S के अंदर। सिंपल है, आपको ये फॉर्मूले वॉर्मूले से नहीं जाना है, आपको पता है कैसे, पर पॉइंट में मैंने बताना था जो कि दे रखा है, ठीक है, कॉम्बिनेशन सर्किट, ठीक है। फिर आता है हमारा थर्ड चैप्टर, ये है हमारा chapter number three, chapter three combination circuit. Combination circuit क्या कहता है, output does not depend on previous value of input. यहाँ पे आउटपुट किसी प्रीवियस वैल्यू पे डिपेंड नहीं करेगा, output no feedback is required, यहाँ पे कोई फीडबैक की जरूरत नहीं है। It consist of input variables, logic gates and output variables. सिर्फ तीन चीज आपको चाहिए, इनपुट वेरिएबल्स कि इनपुट क्या जा रहा है, लॉजिक Gates क्या जा रहे हैं और आउटपुट वेरिएबल्स क्या जा रहे हैं। तो बाकी हमें प्रीवियस इनपुट से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो कि कॉम्बिनेशन सर्किट है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये है इसमें नो प्रीवियस वैल्यू, ठीक है, रिक्वायर्ड। लेकिन जब मैं Sequential सर्किट की बात करूंगा ना, तो वहां लिख दूंगा प्रीवियस वैल्यू रिक्वायर्ड, ठीक है, नो मेमोरी is required, यहाँ मेमोरी भी नहीं है, ठीक है। हाफ एडर की बात करते हैं, हाफ एडर क्या होता है, a logic circuit that addition of two one bit numbers is known as half adder, जिसके अंदर हम दो, दो वन बिट को ऐड करा सके। दो वन बिट कैसे ऐड कराएंगे, ठीक है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर मैं जीरो वन दे रहा हूँ तो इसको ऐड कराऊंगा तो कितना होगा, ये आएगा वन, क्योंकि ये सिर्फ हमारी दो बिट को ऐड करा सकता है, ठीक है, वन वन बिट को दो, मतलब दो है ये, वन फर्स्ट ये सेकंड ये और एक एक बिट है, तो ये है इसका मतलब, कभी कंफ्यूजन मत होना, ठीक है। सिंबल एंड ट्रूथ टेबल आप देख लेते हैं, ठीक है, सिंबल और मैंने ट्रूथ टेबल जब आपको बता रहा था ना, ये ऑपरेशन एक्सोर हमेशा रिमेंबर रखना, एक्सोर, एक्सनोर और न, मतलब नैंड और नोर, इनकी टेबल हमेशा याद रखना क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है ना सम, सम अगर पहले हम टेबल बनाएंगे फिर उससे सर्किट बनाएंगे, ठीक है, उल्टा नहीं कर रहे कि आपको रटना नहीं है, ठीक है। ए बी, अब आपको पता है यहाँ पे zero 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 one one zero one one, ये हो हमारे टोटल चार कॉम्बिनेशन। अब आपको पता है जीरो जीरो, ठीक है, जीरो जीरो ये होता है सम, अगर इसको सम करेंगे तो जीरो प्लस जीरो होता है जीरो, जीरो प्लस वन होता है वन, वन प्लस जीरो होता है वन, और वन प्लस वन क्या होता है, वन प्लस वन होता है, आप कहोगे यहाँ पे क्या गड़बड़ है, वन प्लस वन क्या होता है, वन प्लस वन क्या होता है, वन प्लस वन होता है टू, और टू को बाइनरी में लिखते हैं वन जीरो, वन जीरो, ये तो आ गया हमारा जीरो, वन चला गया कहाँ, वन चला गया कैरी, वन चला गया कैरी, तो यहाँ कैरी में चला गया ना, सिंपल। आप कहोगे कि वन वन तो वन वन के प्लस करने पे जीरो क्यों आ रहा है, तो भाई ये ऐसा तरीका है सिंपल, ठीक है। तो आपको पता है अब ये जो ट्रूथ टेबल है ना, ये मैंने आपको बताया था, ये जरूरी है, ये एक्सोर की ट्रूथ टेबल, ठीक है, एक्सोर की ट्रूथ टेबल है, ठीक है। तो एक्सोर की ट्रूथ टेबल है तो सिंपल सर्किट के अंदर एक एक्सोर आ जाएगा जिसमें हम ये सम निकाल देंगे। अब कैरी क्या है, कैरी देखो यहाँ पे सिर्फ लास्ट में वन आ रहा है, तो इसका मतलब कैरी क्या है, carry A B, A B को कैसे लिखेंगे, A B simple and gate लगा देंगे, ये है हमारा ये, ठीक है। बाद में क्या है कि बाद में आपको पता है एक्सोर से कितने नोर लगते हैं या नैंड लगते हैं, आपको पता है एक्सोर से कितने नैंड लगते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है आपका डायरेक्ट, एक्सोर से कितने नैंड लगते हैं। एक्सोर से मैंने आपको बताया था नैंड कम लगते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे चार लगते हैं, चार हमारे लगेंगे एक्सोर, ठीक है। अब हम आपको पता है एंड से नैंड कितने लगते हैं, दो, दो नैंड लगेंगे, तो सिंपल छह टोटल हमारे नैंड लगा के हम ये बना सकते हैं। तो ऐसे ही, ऐसे ही हमें ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, एक क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकते हैं। हाफ एडर आपको पता है कैसे काम करता है, ठीक है। लॉजिकल एक्सप्रेशन देखे तो सम मैंने बता दिया, ये ए एक्सोर बी है तो उसको आपको खोलना आना चाहिए, आपको इक्वेशन पता होगी, ए ये हमारी एक्सोर की इक्वेशन होती है, जब मैं बता रहा था मैंने कहा था बहुत इंपॉर्टेंट है एक्सोर, ठीक है। कैरी हमारा ए बी आया, ये आपको पता है, सिंपल एंड हो रहा है तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। फिर आता है total number of NAND NOR gate required, ठीक है, implement half adder equal to five, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे इंप्लीमेंट हाफ एडर जब हम एंड और नो से इंप्लीमेंट करेंगे तो यहाँ पे पाँच क्यों है, अभी आप तो कहते छह। देखिए जब मिनिमाइज की बात करेंगे ना तो बफर आ जाएगा, बफर, और बफर क्रिएट करने के लिए हमें एक नैंड गेट एक्स्ट्रा हटाना पड़ेगा, तो इसलिए यहाँ पे हो जाता है पाँच, ठीक है। लॉजिकल वाइज देखें तो चार इधर और दो इधर छह बन रहे थे, लेकिन यहाँ पे जब हम बनाएँगे ना, मैं आपको बता देता हूँ, जब हम इसको बनाएँगे तो यहाँ पे एक, यहाँ पे एक नैंड आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे एक नैंड आ जाएगा और ये जो नैंड निकल के आएगा ये आएगा एक्सोर का, ठीक है, और नीचे हमारा एक और नैंड है, ठीक है। तो जब दो सर्किट लगातार एक साथ आ जाती है तो उसे हम कहते हैं निगलेक्ट, जिसे कहते हैं बफर, बफर, ठीक है। इसलिए मैंने वो ऊपर कॉन्सेप्ट नहीं बताया उसका, क्योंकि नीचे पॉइंट के बाद मैं आपको बता सकूँ, बफर, बफर आने के बाद एक मतलब एक हमें नैंड लूज करना पड़ेगा, तो लूज करना पड़ेगा तो मिनिमाइज बोलेंगे, तो मिनिमाइज जो आएगा वो पाँच आएगा आंसर। सिंपल ध्यान रखना। Minimum number of logic gate required to implement half adder if we all gates except XOR and XNOR is three, ठीक है। तो टोटल आएँगे तीन, तीन गेट लगेंगे, ठीक है, अगर एक्सोर और एक्सोर के अलावा, ठीक है, एक्सोर और एक्सनोर के अलावा, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। To implement half adder three क्या देगा two ratio one mux, mux आपको पता होगा क्या होगा, मल्टीप्लेक्सर। फुल एडर की बात करते हैं। फुल एडर क्या है, यहाँ पे थोड़े लिमिटेशन है, सिर्फ एक बिट को ऐड कर पा रहे हैं। तो फुल एडर क्या कहता है, इट परफॉर्म, देखिए एक बिट में प्रॉब्लम क्या है ना, क्योंकि यहाँ पे कैरी जनरेट हो सकता है, तो हमें क्या चाहिए, जब देखो कैरी कैसे जनरेट होगा, जैसे कि वन वन जीरो जीरो, अगर हम दो बिट यूज कर रहे हैं लेट से, ठीक है, मैं थोड़ा हार्ड सा लेता हूँ, वन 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 वन, अगर मैं वन वन लेता हूँ ना तो इसका आता है जीरो, उसका आता है वन कैरी, ठीक है। जब वन टू थ्री, अब टोटल कितना हो गया थ्री, थ्री कैसे बाइनरी में लिखते हैं वन और एक और वन, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे अगर हमारा पहले से वन वन हुआ और ऊपर से एक और कैरी आ गया तो देखो बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। तो इसलिए हमें हाफ एडर की लिमिटेशन है कि एक, एक बिट से हमारा काम नहीं चलेगा, तो हमें ज़्यादा बिट भी टेस्ट करानी होती है। तो ये देखो ये कहता है it performs the arithmetic sum of the three input bits, ये तीन इनपुट बिट्स के लिए ऐड कराने के लिए यूज होता है, addend bit, augend bit and carry bit, ठीक है। एडेंड बिट क्योंकि ऐड करने के लिए ऑगेंड बिट और कैरी बिट, ठीक है, जैसे कि उसमें सेम था।
लॉजिकल एक्सप्रेशन देखा जाए तो यहाँ पे तीन का है, और मैंने आपको बताया था जब मैं वो पहले आपको पढ़ा रहा था, मतलब एक्सोर तीन के लिए बताया था, मैंने बताया था कि वो हमेशा सेम रहता है, चाहे आप ए एक्सोर बी एक्सोर सी लिख लो या XNOR B XNOR C लिख लो, ठीक है। तो ये होता है सम, सम आता है इसका, ये कैरी आता है, ये डिटेल कोर्स में बताया था कैसे आया था। डिटेल कोर्स में आता है ए, अब सी आता है A B plus B C plus C A, ठीक है। और अगर मैं इसको करूँ तो आपको मैंने ये भी एक्सोर की बताया था जब मैं ऊपर आपको वो वो शॉर्ट नोट्स में बता रहा था, ठीक है, ऑन द टॉपिक एक्सोर, ठीक है। अब ये आता है last point, a full adder can be implemented by two half adder and one OR gate और one subtractor and one not gate. Total इतना फुल gate एडर में खर्चा आता है। बाकी आपको ये ध्यान रखना है जब हम नैंड गेट लगाएंगे तो यहाँ पे आते हैं नाइन, ठीक है, और नोर लगाएंगे, नोर से इंप्लीमेंट करेंगे तो नाइन, ठीक है। ये है जब हम टोटल हम टू हाफ एडर ले, एक हमारा और गेट ले, एक फुल सबट्रैक्टर ले और एक नोर गेट ले। फुल सबट्रैक्टर भी हम आगे देखेंगे क्या होता है, पहले आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने यहाँ लिखा भी है, देखिए total number, total number of NAND gates and NOR gates required to implement a full adder is nine, ठीक है। ये आपको उसमें फुल डिटेल कोर्स में पता होगा। हाफ सबट्रैक्टर की बात करते हैं जो कि अभी ऊपर देखा है। हाफ सबट्रैक्टर कहता है difference equal to A bar B और ए बी बार। अब ये कैसे आया वो सेम तरीके से आप देख लेना, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। चलो zero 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 one one zero one one, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे कि हम डिफरेंस निकालते हैं क्योंकि इस हाफ सबट्रैक्टर है इस वजह से, ठीक है। तो इसमें एक डिफरेंस होता है और बोरो होता है। बोरो क्यों? क्योंकि आपको पता है कैरी हमारा सम में जनरेट होता है और बोरो क्या होता है, किसी से लेना, जैसे हम बोलते थे हासिल ले रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोरो कर रहे हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब ये क्या है, जीरो में से जीरो गया तो जीरो आएगा, जीरो में से वन जा सकता है, नहीं जा सकता, तो एक बोरो लेना होगा। तो यहाँ पे एक लेने का मतलब है दो, क्योंकि जीरो पहले से ही है, वन हो जाएगा, तो दो में से एक गया एक, लेकिन एक बोरो लिया तो यहाँ आ जाएगा वन, ठीक है। ऐसी इसकी टेबल बनेगी, वन में से जीरो गया कितना आया वन, ठीक है। और यहाँ बोरो लिया नहीं लिया, यहाँ पे वन में से वन गया जीरो, बोरो लिया नहीं लिया, ठीक है। तो ऐसे इसका हमें एक ट्रूथ टेबल बनती है, ठीक है। बाकी तीन के लिए बन सकती है, हमने दो के लिए बनाई, तो ये हाफ सबट्रैक्टर है इस वजह से, ठीक है। आप इसमें से देखोगे तो ये देखो ये वाली टेबल आपको समझ में आ रही हो किसकी है, ये एक्सोर की टेबल है, सिंपल, ठीक है, सिंपल। ये बन जाएगा difference equal to A XOR B, और बोरो आ जाएगा ए बार बी, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे ए बार बी है, ठीक है, इस वजह से मैंने टेबल के जरिए आपको बता दिया। Total number of NAND gate same है, इसमें भी फाइव यूज होती है जैसे कि हाफ सबट्रैक्टर में। फुल सबट्रैक्टर, फुल सबट्रैक्टर की बात करें तो मतलब हाफ एडर में यूज होता है। फुल सबट्रैक्टर की बात करें तो it is circuit which perform subtraction between two bits, same जैसे कि फुल एडर काम कर रहा था वैसे फुल बिट्स करेगा, फुल सबट्रैक्टर करेगा, taking into account that a one may have be borrow by lower significant stage, ठीक है। मैंने बता दिया वन को कैसे बोरो लेता है, यानी कि जैसे कि यहाँ जीरो आ रहा था तो हमें वन बोरो चाहिए था, तो ये होता है दो, दो है दो, क्योंकि जीरो है वन आ जाएगा आगे। जैसे कि ये जीरो है, ये जीरो अगर बोरो लेता है ना तो यहाँ वन आ जाएगा, तो जो कि होता है टू, याद रखना बोरो ऐसे लिया जाता है क्योंकि बाइनरी है, ठीक है, इसलिए।
ठीक है, लॉजिकल एक्सप्रेशन क्या है, डिफरेंस होता है। अब इसके अंदर देखिए ये तीनों में कॉमन आ रहा है, ये डिफरेंस और हमारा क्या है हाफ एड, मतलब फुल एडर का, फुल एडर का जो था sum, sum equal to difference equal to A XOR B XOR C, ध्यान रखना। बोरो, बोरो आप देख सकते हो A bar B plus A bar C plus B C, ठीक है, और इक्वल टू इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये हमने एक्सनोर में देख लिया था। A full adder can be implemented with two half subtractor, जैसे कि फुल एडर दो में दो हाफ सबट्रैक्टर से बन रहा था, मतलब दो हाफ एडर से बन रहा था, वैसे ये दो हाफ सबट्रैक्टर से बनेगा, एक और गेट लगेगा, एक फुल एडर लगेगा, एक NOT. Simple. Number of NAND gate इसके अंदर नो लगेंगे, नोर भी सेम लगेंगे, जैसे कि full adder. In parallel adder n full adders n minus one full adder n, मतलब देखो टोटल बता रहे हैं कि पैरेलल एडर होगा तो कैसे होगा। पैरेलल एडर मतलब कि एक ऐसे करके जब हम सर्किट बनाएँगे ना, तो जब हम टोटल बिट को कैलकुलेट करेंगे तो n minus one full adder लगेंगे, वन हाफ एडर लगेगा, या फिर two n minus one half adder लगेंगे, या एन माइनस वन और गेट लगेगा। Require to add two n bit number, ठीक है। मल्टीप्लेक्सर यानी मक्सी बात करते हैं, it select binary information from one to many input line, ठीक है। मक्स, ठीक है, एक इनपुट से हमारी मल्टीपल लाइंस से आउटपुट भेजता है, ठीक है। वो, वो डिसीजन कौन लेता है, यहाँ पे सेलेक्ट लाइंस रखी होती है, सेलेक्ट लाइंस बतानी होती है कि कहाँ कौन सा आउटपुट डिसीजन लेगा, ठीक है, ये होता है। Selection of a particular input line is controlled by a set of selection line, ठीक है। ये सिलेक्शन लाइन है जो कि नीचे की साइड आप देख सकते हो, एक है दो है, वो आपको पता कैसे लगेगा, बिट के हिसाब से कितने बिट के लेगा, ठीक है। There are two one input line where n is select line. देखो मैं बताया ना, अगर input line two raise to power n होगा ना, जैसे फोर होगा, कितनी लगेगी, कितनी सेलेक्ट लाइन लगेगी, तो सेलेक्ट लाइन्स हो गई ये, तो यानी कि टू सेलेक्ट लाइन लगेगी, सिंपल, जैसे हमने इस फॉर्मूले से पुट करके देख लिया, ठीक है। Mux is also called as, मतलब डेटा डिटेक्टर बोलते हैं इसको, और many to one circuit, many to one circuit मतलब कि और यूनिवर्सल लॉजिक Gates और पैरेलल टू सीरियल कन्वर्टर, ठीक है, serial parallel to serial converter बोलते हैं, मैनी टू वन सर्किट बोलते हैं, ठीक है। और मैनी टू सर मतलब मैनी टू वन सर्किट क्यों बोलते हैं, क्योंकि हमारे पास two raise to power n input lines है और एक इनपुट होता है। देखिए डीमक्स बना दिया मैंने, ये होता है, ठीक है, ये होता है, इसमें चार इनपुट लाइन्स और सेलेक्ट लाइन, ठीक है। ये तो ये है two raise to the power, फिर से गलत कर रहा हूँ मैं, क्या कर रहा हूँ, देखिए ये, ये इनपुट लाइन्स होगी two raise to the power n, ठीक है, ये सेलेक्ट लाइन्स और यहाँ पे एक, मतलब ये होता है मैनी टू वन सर्किट, ठीक है। वो मक्स बनाना है, मक्स डीमक्स नहीं बनाना है, ठीक है। If there are m numbers of data inputs and is number of select line then n equal to log base to m, ठीक है। सिंपल, जैसे हमने बोला था two raise to power n है तो n सेलेक्ट लाइंस होती है।
ठीक है। अब अगर हमें एन की वैल्यू निकालनी है तो लॉग बेस टू एम ले लेंगे ना, सिंपल, जैसे कि हम लेते आए हैं, ठीक है। या फिर अगर मैं बोलूँ, चलो यहाँ पे जो लिया है मैं उसी के हिसाब से बता रहा हूँ, ये आप समझ गए होंगे, ठीक है। ये चीज़ हमने यहाँ पे एन और एम ले लिया है, वहाँ अलग है, ठीक है, ध्यान रखना। फिर आता है हमारा four S two one mux या फोर, इसके अंदर क्या है, हमारी चार सेलेक्ट लाइन है, फिक्स है चार ये, क्योंकि फोर एस टू दी है ना, चार इन सेलेक्ट लाइन है जो कि two raise to power two, तो यानी कि कितनी होगी टू सेलेक्ट लाइन, जो कि हमने देख लिया टू रेस टू पावर के लिए। तो अगर हम इसको निकालेंगे तो देखिए ये क्या क्या जा सकती है, जब दो इनपुट लाइन होगी तो जीरो जीरो जा सकती है, जीरो वन जा सकती है, वन जीरो जा सकती है, वन वन, यहाँ पे zero one one zero one. जब जीरो जीरो जाएगी तो आई जीरो जाएगा, आई जीरो मतलब कि ये वाली इनपुट लाइन सेलेक्ट हो जाएगी। जब जीरो वन जाएगी तो ये वन जीरो पे और वन वन पे, ध्यान रखना सिंपल। आउटपुट देखे जाए तो अगर हम इससे मिनिमम मतलब इससे अगर हम आउटपुट बनाए तो कैसे लिखेंगे, वाई इक्वल टू, देखिए जब ये जीरो जीरो होगा तो हम इसको लिख सकते हैं S one bar S zero bar, जो कि होता है आई जीरो फर्स्ट प्लस फिर क्या करेंगे S one bar S zero I one, ठीक है। इससे पूरा हम ये बना के बता सकते हैं आउटपुट में क्या आएगा। The size of the mux is specified by the two raise to power n input lines and the and the single output line for n selection line, ठीक है। वो मेरे से थोड़ा वो हो गया था, मैंने डीमक्स बता दिया था, सॉरी सॉरी, उसके लिए मैं गलती माँगता हूँ, मेरे माफी <laughs> मांगूँगा कि ये गलती हो गई, ठीक है। आप मत कर देना ये गलती, क्योंकि मैं जल्दबाजी में जल्दी जल्दी में सर्किट मैंने गलत बना दिया, आप ध्यान रखना वो डीमक्स था, अब जो मैंने बनाया ये वाला मक्स था, ठीक है ना, ठीक है। टू रेस टू टू, बस ये ध्यान रखना कि मक्स है तो यहाँ पे two raise to the power n input lines और यहाँ पे एक सेलेक्ट लाइन, मतलब एक सेलेक्ट लाइन नहीं एक आउटपुट, ठीक है। और यहाँ पे सेलेक्ट लाइन उसी पे डिपेंड करेगी जितनी एन नंबर है, ठीक है। तो यहाँ ज़्यादा हो सकती है, ये है एन सेलेक्ट लाइन्स, सिंपल, ये ध्यान रखना। Two raise to power n, मतलब two raise to, two raise to नहीं, टू इंटू वन मक्स अगर देखा जाए तो ये यहाँ पे दो इनपुट सेलेक्ट लाइन्स, दो इनपुट लाइन्स होगी और एक सेलेक्ट लाइन्स, ठीक है। Implementation of higher order mux using lower order mux, ठीक है, आप देख सकते हो। अब आपको क्या करना है, two raise to two ratio one, अगर हमें फोर रेशियो वन से बनाना है तो कितने मक्स लगेंगे, तो देखिए फोर, यहाँ पे फॉर्मूला क्या है, अगर मैं सिंपल बताऊँ तो चार है ना, तो चार के तीन मक्स लगेंगे। कैसे, एक दो और एक क्या करेगा, एक इन दोनों का आउटपुट ले लेगा, ठीक है। ये है two into one, two into one, two into one mux, ठीक है। यहाँ से, यहाँ से तो ये होते हैं तीन मक्स। तो अब इसका सिंपल कैसे है, अगर टू इंटू वन पूछे ना, मतलब जितने हमें जितने बड़ा मक्स बनाना है उसका वन माइनस वन कर देना। जैसे कि हमें sixteen raise to the one से हमें पूछना है कि टू इंटू वन कितने लगेंगे, यानी टू इंटू वन मक्स कितने लगेंगे, तो आप ध्यान रखना सोलह माइनस एक यानी कि आप बोलना पंद्रह लगे। आप सिंपल ऐसे डायग्राम बनाने मत बैठ जाना, ठीक है। ये तो मैंने सिर्फ एग्जांपल के लिए बताया। फोर, अगर हमें फोर इंटू वन का मक्स बनाना है तो कितने टू इंटू वन बनेंगे, ठीक है, ऐसे इस हिसाब से अगर सिक्सटीन इंटू वन का मक्स बनाना है तो हमें एक कम लगेगा, ठीक है। अब फोर के लिए क्या करना है, फोर के लिए सिंपल ये कहता है कि अगर सिक्सटीन है ना, सिक्सटीन हमें फोर के लिए बनाना है तो पहले क्या करना है, फोर से डिवाइड करना है। फोर फोर जा सिक्सटीन, तो यहाँ पे आता है चार, तो यानी कि चार तो लगेंगे लगेंगे। फिर फोर से डिवाइड करना है, यहाँ पे आता है एक, तो यानी कि ये हो गया, ठीक है, ये यानी कि हो गया four plus one equal to five. जब तक वन ना आ जाए ना उसको डिवाइड करते रहना और उसको काउंट करते रहना। जैसे कि जैसी फोर आया तो मैंने ये कर लिया। अब आप कहोगे थोड़ा बड़ा बताता हूँ, जैसे सिक्सटी फोर आपको पता लगाना है, सिक्सटी फोर मतलब सिक्सटी फोर इंटू वन में कितने फोर इंटू वन मक्स लेंगे, तो पहले क्या करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे, फोर सिक्सटीन से जाएगा, ठीक है, सिक्सटीन लगेंगे ही लगेंगे, ठीक है। फिर फोर को सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे, फिर आएगा फोर, यानी कि फोर लगेंगे लगेंगे। फिर फोर को डिवाइड करेंगे वन से जाएगा, तो आप देख सकते हो sixteen four twenty, twenty one लगेंगे, ट्वेंटी वन मक्स, ध्यान रखना सिंपल, ठीक है। यहाँ पे दे रखा है मैंने, ये देख सकते हो आप, यहाँ ट्वेंटी वन फाइव ऐसी। अब एट इंटू वन सिंपल ऐसी कर लेना, सिक्सटी फोर डिवाइड बाई एट क्या आता है, एट, ठीक है। एट डिवाइड बाई एट कितना आता है, वन, कितने लगे यहाँ पे आ गए नाइन मार्क्स, सिंपल ऐसी टू फिफ्टी सिक्स। अब आप समझ जाओगे इसका, मेरे को उसमें देखो थर्टी सेवन दे रखा है। अब आपने अगर कर लिया हो तो मेरे को कमेंट में लिख देना डन, मैं समझ जाऊंगा कि भाई आपको समझ में आ गया, ठीक है। To implement two raise to मतलब two raise to the N cross one का मक्स बनाना तो सिंपल तरीका क्या है, मैंने आपको बता दिया, two raise to the power N minus one, उसमें से एक कम कर देना, जैसे कि अभी आपको बताया है, ठीक है। सिक्सटीन अगर मैं बोलूँ सिक्सटीन रेशियो वन, हमें पूछ रहा है कि टू रेशियो वन कितने मक्स लगेंगे, ठीक है, तो आप बता देना कि सिक्सटीन जो है वो है two raise to the power four, यानी कि टू एन की वैल्यू क्या है four, two raise to power four minus one यानी कि फिफ्टीन, क्योंकि हमने देख लिया सिंपल, ठीक है। Mux as an universal logic circuit, ये ध्यान रखना ये यूनिवर्सल लॉजिक सर्किट है। Number of N cross one mux required to implement M cross one mux equal to formula है ये M minus one N minus one and number of level, जो कि हमने ये देख लिया, ये जिस हिसाब से करा है उस हिसाब से हम निकाल लेंगे, ठीक है। ये ज़्यादा फॉर्मूले से कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आपको नंबर दे रखा होगा डेसिमल में तो आप निकाल सकते हो सिंपल इसी से। Any two variable function can be implemented using one four cross one mux, sum of three variable function can be implemented with one four cross mux and one not gate, ठीक है। अब आप देख सकते हो all two variable logic function can be implemented, ठीक है। हमारे पास अगर फोर क्रॉस वन मक्स है और एक नॉट गेट है, उसके लिए क्या रहा है, टू वेरिएबल के हमें सारे फंक्शन इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अगर थ्री वेरिएबल लॉजिक गेट है उसके सारे फंक्शन इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अगर हमारे पास एट क्रॉस वन का मक्स है तो ऑल थ्री वेरिएबल, देखो आप देख सकते हो टू रेज टू पावर टू होता है, यानी कि टू वेरिएबल तक का और थ्री वेरिएबल तक कर सकता है। यहाँ पे एट क्रॉस वन का मक्स हो तो ऑल थ्री वेरिएबल Logic function can be implemented, ठीक है, सॉरी यहाँ पे फोर, फोर था, ध्यान रखना फोर, ठीक है, तो हिसाब से बता रहा था, ठीक है। अब आप यहाँ देख सकते हो ऐसे ही हमारा एट क्रॉस वन का हो तो थ्री वेरिएबल के सारे इंप्लीमेंट कर सकते हो और फोर के सम, मतलब सारे नहीं कर सकते, कुछ फोर वेरिएबल के भी हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं, ध्यान रखना। एट क्रॉस वन का मक्स हो, एक नोट गेट हो, तो क्या कर सकते हो, ऑल थ्री वेरिएबल तो हम इंप्लीमेंट कर सकते हो, all four variable function can be implemented, ठीक है। अगर हमारे पास एक नोट गेट हो, नोट गेट का फायदा क्या होता है, कॉम्प्लीमेंट निकालने में मदद करता है, सिंपल, ठीक है। फिर आता है हमारा मक्स एस यूनिवर्सल लॉजिक गेट। अगर एंड गेट अगर हमें बनाना है तो सिंपल है, ए और यहाँ पे जो हमारा इनपुट होगा ना वहाँ पे जीरो डाल देंगे, तो देखो बी क्या करेगा, आपको ये मेरे को प-, बताने की जरूरत नहीं, आपको पता होगा, पहले बी जो होता है बी, ठीक है, ये होगा जीरो, तो यहाँ से बी चला जाएगा और प्लस आ जाएगा ए बी, या आउटपुट में आ जाएगा ए बी एंड बनाने के लिए। और बनाने के लिए क्या है, ठीक है, ऐसे हम करेंगे ए बी, ठीक है, और प्लस बी, ऐसे करके हम ये और गेट बना सकते हैं। सिंपल है, सिंपल फंडा, सिंपल रूल, ठीक है। बाकी आपको पता सेलेक्ट लाइन से ही हमें सेलेक्ट करना है तो वही से हम निकाल सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही सिंपल करेंगे तो ये बार ये नोट बनाने के लिए एंड एंड गेट, जैसे कि हमारा नैंड और नोट यूनिवर्सल था और लॉजिक Gates के अंदर, तो यहाँ पे हमारा होता है कॉम्बिनेशन सर्किट में मक्स एक यूनिवर्सल सर्किट, ठीक है। तो यहाँ पे वन बी बार, आप आपको यहाँ तरीका देखना है, आपको आउटपुट में क्या चाहिए उस हिसाब से आप इनपुट में सेलेक्ट लाइन बना सकते हो, ठीक है। ये चीज। फिर नोर के लिए देखें तो नोर में हमारा यहाँ ए सेलेक्ट लाइन, यहाँ पे बी बार और जीरो। अब बी बार आप कहोगे कि बी बार कहाँ से आया, देखिए जब भी हम कह रहे थे कि हमारे पास नोट गेट अवेलेबल हो तो आसानी होगी, अगर हम पे बी बार बनाना है तो पहले हमें एक नोट गेट के लिए एक अलग मक्स बनाना पड़ेगा। आप, आप कहोगे नोट गेट के लिए मक्स कहाँ से बनाएंगे, तो अभी हमने देखा ना ये वाला, ये वाला जो है इससे बनाएंगे ना, इसको हमें, इसको हमें इसका जो आउटपुट आएगा वो इसमें लगा देंगे, ठीक है, सिंपल, ठीक है, इसका आउटपुट हम इसमें लगा देंगे, सिंपल। ये आप बी बार पहले यहाँ से निकाल लोगे, फिर ये ऐसे बना दोगे, सिंपल यही है। एक्सोर में, एक्सोर में आप देख सकते हो सिंपल यहाँ पे ए बी बार, अब आप कहोगे बी बार कहाँ से आया, वही तरीका जो भी बताया, ठीक है, इसका आउटपुट यहाँ से ऐसे निकाल देंगे, ठीक है, जो हमारा यहाँ से निकल के आ रहा नोट गेट से, ठीक है, यहाँ ए बार है तो समझ लो बी बार के लिए निकाल दिया हमने, सेम यहाँ पे बी बार यहाँ भी सेम आ जाएगा, ठीक है, ऐसे ही ये हमारा समझ लो बी बार निकल के आ रहा है, यहाँ से बी बार निकल के आ रहा है, तो ऐसे ही, ठीक है। तो ये हमारा यूनिवर्सल गेट, यूनिवर्सल हमारा कॉम्बिनेशनल सर्किट हो गया मक्स। थ्री इनपुट एक्सोर और एक्स नोर के लिए क्या करेंगे, जैसे कि हमें आपको पता है कि ये फुल एडर है और हमारे फुल सबट्रैक्टर की जो थी वो थी डिफरेंस और सम, या सम डिफरेंस। तो अब अगर हमें ये बनाना है तो हम इसके लिए क्या करेंगे, सी bar C bar C, आप इसको कर लेना, ठीक है। ए बार बी बार एक बार सी आ गए, सबको प्लस करोगे तो ये निकल के आ जाएगा। और आपको पता है A XOR B XOR C equal to होता है A XNOR B XNOR C, simple, ठीक है। अब ये अगर हम इसे बनाना है तो इसमें थोड़ी चीज़ें चेंज भी होगी, जैसे कि यहाँ सी था तो यहाँ कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे सी बार था यहाँ सी हो जाएगा, ठीक है, यहाँ कॉम्प्लीमेंट तो ये हो जाएगा, तो दोनों इस सबका हो गया अपोजिट। बाकी इसको निकालेंगे तो ये बन के आ जाएगा हमारा सिंपल, ठीक है। फिर आता है हमारा ये, अगर ए बार एक्सोर बी एक्सोर सी के लिए निकालेंगे तो सिंपल यहाँ पे आप देख सकते हो इनपुट पे क्या रखना है, तो हमारे इनपुट डिसाइड करेंगे कि आउटपुट में हमें क्या चाहिए, ठीक है। तो हम सब तरीके का ये इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, डिटेल कोर्स में आपको बताया था, ठीक है। तो इससे फायदा ये क्या होगा, फायदा हो जाएगा हमारा कि हम सारा ये यूनिवर्सल बना सकते हैं। ए एक्सोर बी एक्सोर बी मतलब कॉम्प्लीमेंट एक्सोर सी कॉम्प्लीमेंट। देखो आपको पता है ये जो एक कॉम्प्लीमेंट आ रहे हैं इसके लिए हमने नोट वाला मक्स बनाया होगा, ये कॉम्प्लीमेंट आ रहा है और उसके बेसिस पे हम एक आउटपुट जनरेट कर रहे हैं। तो आप सिंपल इसी मक्स से हम सारी इक्वेशन यानी कि सारे मिनिमाइज एक्सप्रेशन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। फिर हमारा आता है डीमक्स। डीमक्स में क्या होता है, it receives information on a single line and transmit this on one of two raise to the power n possibility. तो ये है ये वाला सर्किट, ठीक है। ये two raise to the power n output lines होगी और एक हमारी क्या होगी इनपुट लाइन, ठीक है। ये होता है decoder. Decoder with an enable input can function as an demux, ठीक है। Demux also called data distributor और वन ऑफ मैनी सर्किट, ठीक है। मैं आपको प्रैक्टिकल भी दिखा सकता हूँ, मैं डीमक्स भी एक बार करके देखा है, ठीक है। डीमक्स प्रैक्टिकल आपको दिखा सकता हूँ कैसे बनता है, ठीक है। Number of select line required in a single input and n output demux is log base to n, ठीक है। अब हमारा देखा जाए तो one raise to one raise to नहीं वन रेशियो है, वन रेशियो टू अगर डीमक्स बनाना हो तो क्या करना है, एक इनपुट लाइन सेलेक्ट करनी है, एक सेलेक्ट लाइन सेलेक्ट करनी है, दोनों से हमारे आउटपुट दो जनरेट होंगे, जैसे कि हम मक्स में कर रहे थे, मक्स का उल्टा यहाँ पे करेंगे, ठीक है। पर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे सेलेक्ट लाइंस जो है सर डी जीरो की जो वैल्यू आएगी वो पहले क्या आएगी, पहले यहाँ पे सेलेक्ट लाइन एस बार होगी ई, और डी वन जो होगा हमारा यहाँ पे एक बार एस होगा, क्योंकि सेलेक्ट लाइन एस है तो इस पे चॉइसेस है जीरो और वन होने की, जीरो मतलब कि एस बार, वन मतलब कि एस, तो एक बार एस बार से ई की, एक बार एस बार ई प्लस ये डी वन क्या होगा, ये हो जाएगा एस ई, सिंपल ध्यान रखना, ठीक है। फिर आता है वन क्रॉस फोर डीमक्स, तो one cross demux, four cross demux, ठीक है। ये कैसे बनाना है, सिंपल जैसे हम मक्स में देख रहे थे ये ऐसे डीमक्स में करेंगे, ठीक है। इसकी अगर हम टेबल देखें ट्रूथ टेबल की, तो सेलेक्ट लाइंस के कितने हैं, टू है, तो यानी कि फोर पॉसिबिलिटीज, फोर पॉसिबिलिटी zero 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 one one zero one one, ठीक है, zero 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 one one zero one one, ठीक है, D three D two D one G, ठीक है।
यहाँ पे क्या है ना, देखो यहाँ पे आपको देखना डायगनली बनता है, प्रैक्टिकल में हमने देखा है, मतलब कि डिटेल कोर्स में देखा है कैसे बनता है, ठीक है। बाकी आप यहाँ देख सकते हो कि अगर हमारा देखेंगे तो जीरो जीरो पे ई होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ई हिसाब से हम लेते जाएंगे, डायगनली आ जाएगा, डायगनल टेबल बन जाएगी। देखो ये है हमारी इक्वेशन, ठीक है, जो कि हमारी इससे बन जाएगी आउटपुट टेबल से, ठीक है। यहाँ पे क्या है, D three D two D one zero है, लेकिन डी जीरो पे डी जीरो पे आउटपुट आएगा ई, जब डी वन पे आएगा एक बार डी वन पे आएगा आउटपुट ई, ऐसे जब बाकी सारे जीरो हो जाएंगे तो एक बारी में सिर्फ एक ही एक्टिव होगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, ठीक है। फिर आता है implementation of higher order demux, simple है जैसे कि उसमें कर रहे थे। यहाँ पे क्या है, one ratio one cross two हमें बना, वन क्रॉस टू के कितने लगेंगे अगर हमें वन क्रॉस फोर बनाना, तो सिंपल है four minus one equal to three, जो कि मक्स में देखा था सेम तरीका, ठीक है। एट का है तो यहाँ पे वन क्रॉस टू होगा, तो यहाँ पे जो बड़ी वैल्यू है उसमें से माइनस कर देंगे एक, तो यहाँ ये सेवन, ठीक है। वन क्रॉस टू से सिक्सटीन, तो यानी क्या आ जाएगा fifteen, sixteen minus one fifteen, ठीक है। वन क्रॉस टू सिक्सटी फोर के लिए तो सिक्सटी थ्री, ठीक है। बनाने मत लग जाना, मैंने बताया, ठीक है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे चार इनपुट सेलेक्ट लाइन है, चार, ठीक है, ये बात ध्यान रखना, चार इनपुट सेलेक्ट लाइन है, चार, ठीक है। वहां पे क्या था, वहां पे एक इनपुट सेलेक्ट लाइन थी, ठीक है, ऐसे, ठीक है। यहाँ पे क्या, यहाँ पे उल्टा है, वहां पे क्या था ये ध्यान रखना, वहां पे जैसे वहां पे था क्रॉस वन, यहाँ पे क्या है, यहाँ है वन क्रॉस टू, ये बात ध्यान रखनी है आपको, ठीक है। तो जैसे कि ये वन क्रॉस फोर का है, अगर हम ऐसी बनाए तो ये हो जाएगा वन क्रॉस टू का, ऐसे, तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। Decoder, decoder, a decoder have many inputs and many output lines, ठीक है। यहाँ पे डिकोडर क्या कहता है, डिकोडर के पास इनपुट लाइंस भी मैनी है और आउटपुट लाइंस भी मैनी है, ठीक है। ये बात नोट करने वाली है, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है। It is a combination circuit, अभी तक हम सारे कॉम्बिनेशन सर्किट ही पढ़ रहे हैं, तो that converts binary information from n input to a maximum two raise to power n एक आउटपुट लाइन। देखिए अब आप प्रोग्राम से आप कन्वर्ट करते हैं बाइनरी, पर आपको पता है कि यही सर्किट है जो हमारा कन्वर्ट करता है binary information from n input lines to maximum two raise to power n, ठीक है। फिर आता है हमारा if the n bit decoder information has unused or don't care combination, the decoder output will have less than 2 raised to power n outputs. Decoder is used to convert binary data into other codes like binary to octal. तो binary to octal बनाते हैं हम इसी से, हमारा बाइनरी टू हेक्साडेसिमल, ठीक है, वो हम इसी से बनाते हैं। तो ये है डिकोडर का काम। Total number of output lines की बात की जाए तो जो होगी two raise to power n से कम होगी या इक्वल होगी, ठीक है। यह है n is the total number of output line. अब आप सिंपल डायग्राम मतलब इसका सर्किट देख सकते हो, सर्किट तो ये है क्या है, यहाँ पे ई इनेबल है। इनेबल क्या है, इनेबल होगा हमारा यहाँ पे एक्टिव हाई हो सकता है, एक्टिव लो हो सकता है। देखिए यहाँ पे अगर बबल दे रखा हो तो एक्टिव लो, वरना एक्टिव हाई। अब एक्टिव हाई और लो बताता हूँ क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे टू टू हमारे इनपुट है तो यहाँ पे आउटपुट में आ दिया टू रेस टू पावर जैसे चालीस, मतलब two raise to power two यानी कि फोर, ठीक है, ये ध्यान रखना। आप देख सकते हो ई क्या है, ई यहाँ पे मैंने आपको बताया यहाँ पे एक्टिव लो है, एक्टिव लो है क्योंकि यहाँ पे हमारा नीचे बबल आ रहा है। यहाँ पे देखिए जब हमारा एक्टिव हाई होगा ना, यानी हाई यानी कि वन होगा तो सब कुछ डोंट केयर, ठीक है, ये होगा, ठीक है। जब हमारा जीरो होगा तब हमारा सर्किट चलना चालू होगा, ध्यान रखना। ये नीचे अगर बबल आ जाए ना ऐसे तो समझ जाना एक्टिव लो है, अगर सिंपल हो तो ये एक्टिव हाई है, ठीक है। तो ये हमारी टेबल है, ठीक है, ट्रूथ टेबल, जिसमें अंदर A B zero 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 one one zero one one हो सकता है, मतलब बस ये सिर्फ ई का काम, सिर्फ इनेबल डिसेबल का, तो इसको बस हमें ध्यान रखना है, ठीक है। फिर आता है ए बी से, ठीक है, ए बी से ए बी पे डोंट केयर हो, ठीक है, क्योंकि वन इनेबल है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, जब ये एक्टिव हाई है तो सब पे वन आउटपुट जनरेट कर देगा, ठीक है। तो ये टू क्रॉस फोर डिकोडर है, ऐसी simple zero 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 one one zero one one के लिए हम ये डिकोडर करेंगे हमारा बाइनरी या फिर कन्वर्जन के लिए, ठीक है, यानी कि थ्री, यानी कि बाइनरी टू ऑक्टल बनाने के लिए और बाइनरी टू हेक्सा के लिए, ठीक है। आता है number of N into two raise to power N decoder required to realise M cross two raise to power M decoders, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है, कोई इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, पर क्योंकि हमने डायग्राम से देख लिया कैसे बनता है, आपको ये ध्यान रखनी है, ठीक है। जैसे कि X plus Y plus Z plus, ठीक है, टोटल ये होंगे, ये two raise to power N से कम होंगे, ठीक है, where X equal to two M by two N, Y equal to X by two raise to power N, Z equal to Y raise to power two N, ठीक है। अगर नंबर ऑफ लेवल्स की बात की जाए तो होता है one plus number of times dividing with two raise to power N, ठीक है। ये ज़्यादा फॉर्मूला ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करने की जरूरत नहीं है, सिंपल आपको पता है आउटपुट लाइंस और सिलेक्ट लाइंस कैसे हम बनाते हैं, ठीक है। फिर आता है two cross four decoder में act like a one cross four demux. मैंने आपको बताया ना डिकोडर और डीमक्स की आपको देख के समझ में आ रहा होगा, सेम तरीके से दिखते हैं, तो ये आप ध्यान रखना। टू क्रॉस वन फोर, यानी कि यहाँ टू है यहाँ फोर है, ठीक है, तो ये बिल्कुल डीमक्स की तरह काम करता है वन क्रॉस फोर की तरह, ठीक है, ये वन क्रॉस फोर की तरह, तो ये उल, यह लिखा है वाइस वर्सा, यानी कि ऐसे उल्टा भी काम करता है, ठीक है। Decoder and demux circuits are almost same, दोनों का सर्किट सेम है। डिकोडर कंटेन्स एंड Gates और नैंड Gates, ठीक है। To implement AND function we require n muxes and one two n cross two n decoder and n or gates. ये हमारे टोटल कितने लगते हैं हमारे एक डिकोडर बनाने के लिए, वो हम देख सकते हैं। इंप्लीमेंटेशन ऑफ डिकोडर आप देख सकते हो, ये है मेन चीज, ठीक है। अगर हमारे पास टू क्रॉस फोर डिकोडर है और हमें फोर क्रॉस सिक्सटीन का डिकोडर बनाना है, ठीक है, देख सकते हो टू क्रॉस फोर से फोर क्रॉस सिक्सटीन बनाना, तो टोटल नंबर ऑफ रिक्वायर्ड बनेंगे फाइव, ठीक है, फाइव बनेंगे, जो कि होता है वन प्लस फोर फाइव। तो अगर इसमें देखा जाए तो देखिए हमें आउटपुट में यहाँ पे सोलह चाहिए, तो देखिए यहाँ पे सिंपल है, two cross four, two cross four, two cross four, two cross four, और टू क्रॉस फोर, ठीक है, तो टोटल चार यहाँ से मिलेंगे, चार यहाँ से मिलेंगे, चार यहाँ से मिलेंगे, चार यहाँ से मिलेंगे। देखिए टोटल सोलह मिलेंगे, तो हमें राइट साइड सोलह चाहिए। अब ये इनपुट से, इस इनपुट से हम इससे टोटल अगर देखा जाए तो वन टू थ्री फोर और एक मक्सोल लगेगा जो इनपुट से आउटपुट में जाएगा। तो टोटल देखा जाए तो हमारे को फाइव फाइव डिकोडर लगेंगे, ठीक है। ऐसे अगर देखा जाए तो अगर हम पर टू क्रॉस फोर का अगर डिकोडर है तो थ्री क्रॉस एट का अगर हमें डिकोडर बनाना है, ठीक है, ये गिवन है, ये ये हमें इम्प्लीमेंट करना है, तो फिर हमें टोटल लगेंगे टू, टू लगेंगे डिकोडर प्लस वन लगेगा नोट गेट, एक हमें नोट गेट लगेगा, तो टोटल ये हो जाएगा हमारे रिक्वायर्ड नंबर ऑफ डिकोडर। अगर हम पे फोर क्रॉस सिक्सटीन के और हमें eight cross two fifty six का बनाना है तो सिंपल वही तरीका, वन प्लस सिक्सटीन टोटल हो जाएंगे सेवेंटी, ठीक है। अब एनकोडर के ऊपर बात करते हैं। देखिए एनकोडर में भी दो होते हैं, एक होता है एनकोडर, एक होता है प्रायोरिटी एनकोडर। अब प्रायोरिटी एनकोडर भी देख लेंगे अभी। Encoder is a combination circuit which has many inputs and many outputs, ठीक है, सेम जैसे कि हमारा ये, तो it is used to convert other codes to binary. अब ये क्या है, डिकोडर और एनकोडर एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ठीक है, यानी कि जो काम वो करेगा उसका उल्टा काम ये करने वाला है, ठीक है, हमारा एनकोडर, ठीक है, such as octal to binary, hexadecimal to binary, ठीक है। In in normal encoder only one of input line is high at a time and corresponding binary is available at outputs, ठीक है। पर लेकिन जो प्रायोरिटी है ना, priority encoder more than one input can be line. देखिए यहाँ पे क्या है ना, अगर एक से ज़्यादा इनपुट लाइन पे आउटपुट आ जाएगा तो फिर वो एनकोडर काम नहीं कर पाएगा। तो हमने क्या करा, एक प्रायोरिटी एनकोडर बनाया, ठीक है, काम सेम एनकोडर की तरह ही करेगा, बट यहाँ पे क्या है कि more than one input line can be high but only for highest priority input line, ठीक है, बस हाईएस्ट प्रायोरिटी इनपुट लाइन ही वर्क करेगी, बाकी हम इस पर चाहे more than one input line हम हाई कर सकते हैं, ठीक है। तो बाइनरी आउटपुट अवेलेबल है आउटपुट, ठीक है। तो ये इसलिए बता जिससे कि ये फंक्शनिंग कर पाए इसलिए, ठीक है। फिर आते हैं हमारे कोड कन्वर्टर। कोड कन्वर्टर में B C to X S three code आपको पता होगा। बी सी डी क्या होता है, ये दिखने में बिल्कुल हेक्साडेसिमल जैसा लगता है पर ये चेंज हो जाता है, ठीक है। अब इसमें एक्स एस थ्री कोड क्या होता है, एक्स एस थ्री में मैंने आपको बताया कि अगर कोई आपको दे रखा है उसमें प्लस अगर हम वन वन कर देंगे तो ये हो जाएगा, यानी वन वन मतलब होता है थ्री, यानी कि इसमें प्लस थ्री कर देंगे, बी सी डी में प्लस थ्री कर देंगे तो एक्स एस थ्री कोड बन जाएगा, ठीक है। अभी हम नंबर सिस्टम करेंगे लास्ट चैप्टर, उसमें आप देख लोगे। Let input variable A B C D, A B C D and output variable of X S three W X Y Z, ठीक है। ये एक तरीके से हमने लेट करा है। Required truth table B C D, B C D, ठीक है, बी सी डी की बनेगी प्लस उसमें वन वन ऐड हो जाएगा, मैंने बता दिया, उसे बोलते हैं एक्स एस थ्री कोड, ठीक है। अब आप देख सकते हो टेबल के जरिए, ठीक है, टेबल के जरिए आप देख सकते हो जीरो, ये है जीरो, ये है वन, ये है टू थ्री फोर, देखो फाइव सिक्स सेवन एट और ये टोटल नाइन। तो नाइन में देखो अगर हम वाई जेड पे देखिए यहाँ पे प्लस वन वन हो गया, ये क्या हो गया प्लस वन वन हो गया, ये यहाँ पे थ्री हो गया क्योंकि एक्सेस थ्री में कन्वर्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वन था तो वन में प्लस थ्री करेंगे तो क्या आएगा फोर, तो ये देखिए ये फोर है, ठीक है, इक्विवेलेंट टू फोर है, ठीक है, ये one one equivalent to four, फिर यहाँ पे टू है, टू इक्विवेलेंट टू सिक्स होगा। आपको समझ में आ रहा होगा कि हमें तीन तीन ऐड करना, sorry two plus five plus three five, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वन वन है तो वन वन क्या होता है थ्री होता है, थ्री में थ्री जोड़ेंगे तो सिक्स, ऐसे ही आप देखो three four five six seven ऐसे चलता रहेगा। सिंपल आप समझ में आ गया होगा। बी सी डी में प्लस थ्री कर दो तो उसे एक्सेस थ्री कोड कहते हैं। सिंपल बात ये ध्यान रखनी है। मिनिमाइज बुलियन एक्सप्रेशन, ठीक है, ये मिनिमाइज बुलियन एक्सप्रेशन देख सकते हो, इसी टेबल से बनाई गई है। Z equal to D bar, Y equal to D D bar मैंने बताया था। डब्ल्यू एक्स वाई जेड जो है वो एक्सेस थ्री है, उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हमने ये वेरिएबल यूज़ करी है, तो उस वेरिएबल की सारी आउटपुट वैल्यू हम इस टेबल के जरिए बना पाए, ठीक है। ये आप सिंपल देख सकते हो, आप खुद भी बना सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। Binary to grey converter, binary to grey converter समझना थोड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा, आप grey to binary to mix ना कर दे। तो पहले आपको बता दूं, देखिए हमें क्या है ना, मेनली ना बाइनरी टू ग्रे कन्वर्टर हमें जरूरत है, हमें ग्रे टू बाइनरी की जरूरत नहीं है, ठीक है, जबकि हमें बनाना वो भी आना चाहिए। देखिए बाइनरी टू ग्रे कन्वर्टर क्या कहता है, हमारे पास जो बिट होंगी ना, जैसे कि मेरे पास है वन वन जीरो जीरो, ये क्या कहता है कि भाई देखो अगर आपको इसको, ये बाइनरी है, अगर आपको इसे ग्रे में कन्वर्ट करना है ना, तो आप क्या करो, जो ये वाली बिट है ना, इस वाली बिट को एज इट इज लिख दो नीचे। अब क्या करो, जो ये वाली बिट है ना, इन दोनों बिट, इन दोनों बिट, इन दोनों बिट का लो एक्सोर, एक्सोर आपको पता है क्या होता है, इन दोनों बिट का एक्सोर लोगे तो एक्सोर सेम बिट पे क्या देता है आप बताओ मेरे को, सेम बिट पे देता है जीरो, डिफरेंट बिट पे देता है वन, तो वन वन का सेम बिट है कि डिफरेंट बिट है, ये हो गई सेम बिट, तो ये क्या देगा आउटपुट में जीरो, ठीक है। अब जो ये है ना वन जीरो, इसका ये है डिफरेंट बिट, डिफरेंट बिट पे देता है वन, और ये है जीरो, सेम बिट पे देता है जीरो, तो ये हो जाएगा हमारा ग्रे कोड, ये हो जाएगा बाइनरी, ठीक है, सिंपल ऐसी है। तो आप इसका ये डायग्रामेटिकल व्यू देख सकते हो, ठीक है, बी थ्री तक डायरेक्ट जी थ्री आया यहाँ पे, ठीक है, इसका और बी टू का एक्सोर लेके आया जी टू, इसका और इसका एक्सोर लेके आया जी वन, ऐसे आप सिंपल देख सकते हो, जो कि हमने एक एग्जांपल से समझ लिया है, ठीक है, ठीक है, आई होप आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। इक्विवेलेंट लॉजिकल gate डायग्राम आप देख सकते हो, इसका gate डायग्राम भी आप देख सकते हो, ये है हमारे एक्सोर ऑपरेशन हो रहा है क्या है, B three, B three, B two, B one, B zero, जो कि हमने ऐसे लिख दिया है। बी थ्री डायरेक्ट चली जाएगी जी थ्री पे, फिर बी थ्री और जी टू का होगा एक्सोर जो कि सर्किट लगा दिया, बी टू और बी वन का होगा एक्सोर जो कि आएगा जी वन, बी जीरो और बी वन का होगा एक्सोर जो कि आएगा जी जीरो, सिंपल बात, G two G one zero, simple.
ठीक है, तो अब आता हमारा grey to binary converter. Grey to binary convert क्या कहता है, अब इसमें कंफ्यूजन होने की कोई जरूरत नहीं है, मैं इसके लिए भी बना देता हूँ। लेट से हमारे पास ये आया था वन जीरो वन जीरो, यही हम बिट उठा रहा हूँ मैं एग्जाम्पल से, ठीक है, जो मैंने वो भी निकाला है वन जीरो वन जीरो, ठीक है, क्योंकि हमने ये निकाला वन जीरो वन जीरो। अब इसमें क्या कहता है, ये कहता है भाई देखो सेम ये बिट तो सेम आ जाएगी, ये बाइनरी में कन्वर्ट बाइनरी में कर रहे हैं, ये है ग्रे, ठीक है, सेम बिट ये आ जाएगी, लेकिन जो आउटपुट आ रहा है ना उसका और इसका एक्सोर करो, उसका और इसका एक्सोर करके फिर जो बताओ फिर वो आएगा, ठीक है, सेम, ठीक है। वहां पे उल्टा सीन है क्योंकि वहां पे जो हमारे इनपुट होते हैं उनसे हम एक्सोर कराते हैं, लेकिन यहाँ जो आउटपुट आ रहा है उसके साथ हम एक्सोर परफॉर्म कराएंगे, ठीक है। तो ये जी टू, फिर हम इसका जो आएगा उसका ऐसे लिख देंगे, तो ये क्या है वन और जीरो का क्या आएगा, क्या आएगा, क्या आएगा, ये है डिफरेंट बिट, डिफरेंट बिट पे क्या आएगा, वन आएगा, वन और वन का क्या होगा, सेम बिट जीरो आएगा, जीरो और जीरो का क्या आएगा, सेम बिट जीरो। तो ये हो जाएगा हमारा क्या, ये हो जाएगा हमारा कौन सा कोड, बाइनरी। आप देख सकते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, ये रहा नीचे, आई होप दोनों दिख रहे होंगे। देखो बाइनरी टू ग्रे बनाया उनने वन जीरो वन जीरो बना दिया, ग्रे टू बाइनरी बनाया उसने वन वन, मतलब कि दोनों देखो सेम है। तो यानी कि हमें एक बात समझ में आती है कि ये जो है it's all looking like same thing, ठीक है, in a different manner, means binary to grey and grey to binary we can clearly see the difference, ठीक है, ओके। तो ये तो मैंने दोनों तरीके से बता दिया आपको, ठीक है। इसकी हमने बनाई ट्रूथ, मतलब ट्रूथ टेबल नहीं, मतलब ये है मिनिमाइज एक्सप्रेशन फॉर्म, ये इक्विवेलेंट डायग्राम के, ठीक है। फिर ये हमने बनाया हमारा एक्सोर, जैसे कि सेम जी थ्री नीचे जी थ्री और जो उसका आउटपुट होगा उसके साथ, ठीक है, उसके साथ करेंगे एक्सोर, ठीक है। ऐसे सेम सिस्टम चलेगा हमारा और हम बना के दे दे सकते हैं क्या ये, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ रहा है। देखो यहाँ पे चेंज कितना है, यहाँ पे चेंज ये है कि जो आउटपुट आ रहा है ना, आउटपुट फिर इनपुट में जाके एक्सोर हो, ये बात, ये बात है, ठीक है, बस यही बात है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, ठीक है। देख रहे हो आप यहाँ पे देखते रहना, यहाँ से जो है ये, ये क्या है, ये क्या है, ये, ठीक है, ये क्या है, ये जो है ये आउटपुट से एक्सोर करा रहे हैं, ठीक है, ये क्या है, ये आउटपुट से एक्सोर करा रहे हैं, ध्यान रखना। अब आता है look ahead carry adder. In parallel adder to n bit there is a two n TPD. TPD क्या है, ये टाइम डिलेड बोल सकते हो यार, ये जो टाइम लग रहा है ना, delay for providing result where TPD is delay providing by each logic gate. Look ahead carry adder is used to make the addition faster. You have to understand look ahead carry adder, what look ahead carry adder do and what, what, uh, uh, full adder do, what's full subtractor do. You have to have some clear vision about it, okay.
ये थोड़ा complicate, don't do complicate things, okay, बहुत आसान है, ठीक है, easy manner you have to understand things better, okay. Look ahead carry adder is used to make the addition faster. In look ahead at carry adder to provide carry output it requires 3 logic gate delay, ठीक है। To provide sum it requires 4 logic gate array. Carry circuit is implemented using 2 level and or gate circuit. Number of AND gates required in carry circuit is n bit look ahead carry adder, ठीक है। ये टोटल हमने you can clearly see n into n plus one by two, okay. तो टोटल ये था हमारा टाइम डिले, ठीक है, time delay, okay. Number of OR gates required in carry adder, carry circuit for n bit for look carry adder is n, okay. Look ahead carry adder क्या है ना, वहाँ पे हम ना, वहाँ पे फुल एडर में थोड़ी लिमिटेशन आ रही थी, उसको हमने दूर करने के लिए लुक अहेड कैरी एडर है, पर इसमें क्या है ना, इसमें एक टाइम डिले आ जाता है। टाइम डिले क्यों आ जाता है, क्योंकि सम, सम जब तक कैरी, जब तक सम निकल के नहीं आएगा वहाँ कैरी नहीं बन पाएगा, तो इससे थोड़ा डिले आ जाता है। इस वजह से लुक अहेड कैरी एडर की एक बाद में डिसएडवांटेज देखेंगे जो कि किसी और ने दूर करी, मैं बताऊंगा आगे किसने दूर करी, ठीक है। कंपैरेटर क्या है, कंपैरेटर आपको पता होगा कि अगर हमें कंपेयर करनी है ना, ए लेस देन बी है या ए ग्रेटर देन बी है या ए इक्वल टू बी है, तो उसके लिए कंपैरेटर यूज होते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे ए बड़ा है तो बी बार आ गया, बी बार मतलब कि बी छोटा है यानी बी बार पे आ गया जीरो जीरो और ए आ गया वन, यानी कि यहाँ सिंपल बता रहा है कि ए बड़ा है। यहाँ पे क्या ए बार, ए बार को समझ लो जीरो, बी है वन, तो यानी कि बी बड़ा है, सिंपल, ये कंपैरेटर सर्किट बोलते हैं, ठीक है। और ये है हमारा ए इक्वल टू बी, जब हमारा ए इक्वल टू बी होगा तो आप simple A B plus A bar B bar देख सकते हो, ठीक है। ए बार बी बार यानी कि आप इस सर्किट से, ये सर्किट आप देख लो, ये यहाँ पे लग रहा है बबल और ये क्या है, ये बिल्कुल एक्सोर जैसा दिख रहा है, पर ये एक्सोर, ठीक है। आप इसको सिंपली एक आउटपुट हमें चाहिए क्योंकि दोनों इक्वल होंगे तो कोई भी कुछ जनरेट हो सकता है, सिंपल बात है। एग्जांपल सपोज भी है A three A two A one A zero, ये पी दे रखा है, क्यू, क्यू दे रखा है, B three B two B one zero. Logic expression क्या कहती है मैं बता देता हूँ, अगर आपकी इसको टेबल से बताऊँ तो मैं इसी से एक्सप्लेन कर देता हूँ। Zero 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 one one zero one one, ठीक है। अब अगर आप मैं यहाँ पे रिजल्ट एक ऐसी टेबल बना के यहाँ पे कंपैरेटर की बना के बता रहा हूँ ट्रूथ टेबल क्या होगा, तो देखो यहाँ जीरो जीरो है, जब जीरो जीरो होगा तो कौन बड़ा, ठीक है, यहाँ पे क्या आउटपुट देगा, ठीक है, जब ये बड़ा होगा तो क्या आउटपुट देगा। तो इस वजह से हमने इस टेबल से ही हमने ये कंपैरेटर सर्किट हम बना सकते हैं और फिर उस हिसाब से आउटपुट जनरेट करके ये बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। अगर मैं नंबर ऑफ स्टेट्स की बात करूँ तो यहाँ पे हमारे कंपेरेटिव रिजल्ट में देखो तीन ऑप्शन हो सकते हैं। तीन ऑप्शन में यहाँ पे हम एक इनको वेरिएबल दे सकते हैं, जैसे कि हमारे पास Y two Y one Y zero है। तो पहला ऑप्शन क्या हो सकता है कि ए ग्रेटर देन बी होगा, दूसरा ऑप्शन हो सकता है इक्वल टू बी होगा, तीसरा ऑप्शन हो सकता है ए लेस देन बी होगा। अब क्या है देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है, यहाँ पे पता चल रहा है हमें ए ए इक्वल टू बी है, तो ए इक्वल टू बी पे हम वन दे देंगे, बाकी पे ज़ीरो दे देंगे, ठीक है। ए ग्रेटर देन बी है यहाँ पे नहीं, ए ग्रेटर देन बी नहीं है, बी ग्रेटर देन ए है, तो यहाँ वन यहाँ ज़ीरो, ठीक है। तो एक टाइम पे एक ही एक्टिव होगा। ऐसी अगर मैं देखूँ तो वन डबल जीरो और जीरो वन जीरो, तो इससे हम क्या बना सकते हैं, इससे हम रिजल्ट को लिख सकते हैं। जैसे कि वाई वन को अगर मैं लिखना चाहूँ तो वाई वन को मैं लिख सकता हूँ ए बार, है ना, B R bar B bar plus A B, ठीक है। और अगर आप ये सिंपल देखो तो ये होता है ए एक्स नोर बी। तो सिंपल ऐसे वाई वन वाई टू और वाई थ्री आप सिंपल लिख सकते हो। तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे जो है हमारे ए जीरो, यहाँ पे चार बिट के लिए हमने यहाँ दो बिट लिया, तो यहाँ चार बिट के लिए अगर मैं देखूँ, ठीक है, इसी टेबल जैसे मैंने आपको बताया टू बिट के लिए बताया, आप चार बिट के अंदर देखेंगे तो वाई वन की जो इक्वेशन बनेगी वो बनेगी ये, क्योंकि हमारी वाई वन की इक्वेशन बन रही है एक सिंगल इसके लिए, क्योंकि हमारे पास दो बिट थी, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे बिट चार है तो चार के लिए हम ये सिंपल लगा देंगे। ऐसी वाई टू, अगर मैं वाई टू दो बिट से निकाल के बताऊँ तो दो बिट से वाई टू अगर निकलेगा तो वो होगा A B bar, A B bar. कैसे आप देख सकते हो, वाई टू क्या है, वाई टू ये है, वाई टू में सिर्फ यहाँ पे वन है तो ये क्या है ए बी बार। अगर वाई थ्री की बात करूँ तो वाई थ्री भी बता देता हूँ, A bar B, A bar B, Y three A bar B. Y three कहाँ है, वाई थ्री है हमारा, वाई थ्री नहीं है सॉरी, वाई जीरो है, वाई जीरो था, Y zero Y two Y one, Y zero है। वाई जीरो क्या है यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ वन है, बाकी सब जगह जीरो, ठीक है। तो वन यहाँ पे है तो ये क्या हो जाएगा, ये सिंपल ए बार बी। तो ऐसे ही हमने इसको चार बिट के लिए बनाया, तो मैं मैंने आपको टू बिट से आपको समझा दिया, तो अब आप चार बिट से आप समझ गए होंगे आराम से। तो यहाँ पे होता है हमारा कॉम्बिनेशनल सर्किट खत्म। अब आता है हमारा सीक्वेंशियल सर्किट। सीक्वेंशियल सर्किट क्या होता है, मैंने आपको बताया था एक चीज, वहाँ पे प्रीवियस आउट इनपुट पे यानी प्रीवियस आउटपुट पे डिपेंड नहीं करता, लेकिन यहाँ पे करता है, ठीक है, आपको ध्यान रखना, ठीक है। तो सीक्वेंशियल सर्किट क्या है, प्रेजेंट, ये तो present output depends on the present as well as previous value of input. यहाँ पे previous previous value of input यहाँ पे डिपेंड करता है, ध्यान रखना। It consist input variable, sequential circuit and output. Memory required है, वहाँ मेमोरी नहीं थी, ठीक है। फ्लिप फ्लॉप्स होते हैं, फ्लिप फ्लॉप में यहाँ पे एस आर देखेंगे, जे के देखेंगे, टी देखेंगे, चार फ्लिप फ्लॉप होते हैं। This can store one bit information, ठीक है, एक बिट की इंफॉर्मेशन यूज करने के लिए flip flop circuit is known as bistable multi vibrator और लैच, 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 ये ध्यान रखना, लैच, ऐसा लैच, पहले ऐसा लैच बनता है, फिर ऐसा लैच से हमारे बनते हैं ऐसा फ्लिप फ्लॉप, जो कि मैंने डिटेल कोर्स में बताया था, ठीक है। Flip flop circuit can be constructed from two NAND gates और टू नोर Gates, ठीक है, ये बात ध्यान रखनी है। अब आती है क्लोक्ड एसआर फ्लिप फ्लॉप, ठीक है। तो एसआर फ्लिप फ्लॉप से पहले हमने बनाया था एसआर लैच, एसआर लैच के लिए हमने यूज किया था नैंड और नोर gate, ठीक है।
डिटेल कोर्स में आप देख सकते हो। यहाँ पे आता है लॉजिक डायग्राम वन, आप यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने एंड से बनाया, ठीक है। तो ये है हमारा एंड लगा देते आगे, और ये है हमारा नोर, तो हमने ये नोर का यूज करते हैं एस आर लैच। तो ये वाला जो पार्ट हो जाएगा, ये वाला पार्ट होता है S R latch, S R latch, और ये हो जाएगा हमारा, इसके बाद ये टोटल पूरा बन जाएगा एस आर फ्लिप फ्लॉप। ये हमने ऐड किया है ये वाला पार्ट, ठीक है। लॉजिक डायग्राम टू, ये एंड ये हमारा किस लिए, ये है हमारा नैंड के लिए, ठीक है, नैंड के लिए, वो नोर के लिए। ट्रुथ टेबल आप देख सकते हो, ट्रुथ टेबल में बस आपको ये ध्यान रखना है, चलो जीरो क्लॉक पे तो कुछ वर्क नहीं करेगा, लेकिन वन क्लॉक जैसी होगा ये, जैसे कि हमें इनेबल देखा था हमारे एनकोडर में सेम वैसी, ठीक है। यहाँ पे क्या है, जीरो जीरो पे क्यू वन देगा, यानी कि जीरो जीरो पे क्या होगा, जीरो जीरो पे होता है होल्ड, होल्ड मतलब कि जो प्रीवियस स्टेट है वो सेम रहेगी। अब जीरो वन पे क्या देगा, जीरो इसे बोलते हैं रीसेट, वन जीरो पे क्या देगा वन सेट, और वन वन पे देगा इनवैलिड। यहाँ पे यही इसकी ड्रॉबैक थी, यही इसकी ड्रॉबैक है कि जब दोनों आउटपुट मतलब दोनों एस एस और आर पे वन हो जाएंगे तो यहाँ इनवैलिड जनरेट कर रहा है, तो जो कि ये बहुत बड़ी ड्रॉबैक थी, इसको दूर करने के लिए हमारा JK flip flop came into the picture, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख सकते हो आप, पॉइंट में मैंने बता दिया है, S N and R N denote the input and Q N the output during the bit time N. N plus one and you have to understand what is Qn plus 1 and what is Qn. Okay, Qn is previous, previous, ठीक है, and Qn plus 1 is, uh, present, present. तो ये ध्यान रखना Qn and Qn plus 1. Okay, जब मुझे प्रीवियस की बात करनी होगी तो मैं वहां पे Qn डाल दूंगा। जैसे कि आप देख सकते थे ये ऊपर मैंने यहाँ पे लिखा Qn, Qn जब मैंने यहाँ लिखा यहाँ पे Qn plus 1 state है और Qn मेरा मतलब है ये प्रीवियस पे डिपेंड कर रहा है, यानी कि अगर वन, अगर जीरो जीरो होता है तो जो प्रीवियस में मशीन में जो डेटा फीड है ना वही, वही यूज होने वाला है, सिंपल, ठीक है। तो क्यू एन प्लस वन हो गया, नेक्स्ट, नेक्स्ट, ठीक है, यानी करंट वाला, ठीक है। तो characteristic table of S R flip flop, इसकी करेक्टरिस्टिक टेबल आपको ध्यान रखनी है, ठीक है, क्योंकि जब आप कन्वर्जन करते हैं ना, कन्वर्जन कैसे, कन्वर्जन यानी कि एस आर टू जे के, ठीक है, जे के टू एस आर, ठीक है, या फिर डी टू एस आर, ये जो भी करेंगे ना इसके लिए आपको करेक्टरिस्टिक टेबल चाहिए, ये आपको ध्यान रखनी है। और एक्साइटिंग टेबल, करेक्टरिस्टिक टेबल क्या कहती है, करेक्टरिस्टिक टेबल आपको ध्यान रखनी है जीरो जीरो, ठीक है, ये ध्यान रखना zero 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 पे मैंने बताया था क्यू एन, ये है हमारा क्यू एन, ठीक है, जीरो जीरो पे क्यू एन यानी कि होल्ड स्टेट, जो कि क्यू एन में वैल्यू होगी वही क्यू एन प्लस वन पे आएगी। यहाँ पे जीरो था जीरो गया, वन था वन गया। अब ये वाला ये जीरो वन, जीरो वन पे क्या आता है, जीरो वन पे मैंने बताया था जीरो वन पे क्या होगा, जीरो रीसेट, जीरो वन पे होगा रीसेट, ठीक है, रीसेट ध्यान रखना है, ठीक है।
जीरो वन पे रीसेट होगा, क्यू एन पे कुछ भी आए, जीरो आए वन आए, हमें नहीं पता, पर हमारा हमेशा रीसेट रहेगा, ध्यान रखना, ठीक है। वन जीरो वन जीरो पे होगा सेट, कुछ भी हो क्यू एन पे हमें फर्क नहीं पड़ता, वन जीरो पे हमेशा वन आएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना, यहाँ पे वन आएगा या जीरो, ठीक है। अब आएगा वन वन, ये थी इनवैलिड स्टेट, ये इनवैलिड स्टेट है, इनवैलिड स्टेट के बारे में हमें नहीं पता, तो यहाँ पे आ गया क्रॉस। क्रॉस क्या है, ये क्रॉस क्या है, क्रॉस क्या है, आपने के मैप में क्रॉस देखा होगा, वहाँ पे क्रॉस क्या था, ठीक है, याद मेरे को कमेंट में लिख देना क्रॉस, अगर आपको पता है के मैप में क्रॉस मतलब क्या होता है, ठीक है। अब आता है एक्साइटिंग टेबल क्यू एन, ये होता है Q N plus one S और R, Q N Q N plus one की बीच में बनाते हैं हम ये एक्साइटेशन टेबल। अब इसमें देखो थोड़ा कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, देखो जीरो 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 एक्स यानी कि जीरो जीरो पे जीरो एक्स, जीरो वन पे वन जीरो, वन जीरो पे जीरो जीरो, वन जीरो पे जीरो वन और वन वन पे ये क्या है, ये फिर आ गया वन वन पे cross zero, cross zero, cross, यानी कि जैसे कि मैंने बताया था डोंट केयर बोलते हैं इसको के मैप में, ठीक है। तो वन वन पे जीरो वो क्रॉस जीरो, ठीक है। अब ये आपको कैसे याद रखना है, अब आप इसको देख के बनाने की कोशिश कर सकते हो, ठीक है। अब ये एक्साइटेशन टेबल और करेक्टरिस्टिक टेबल आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। Zero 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 cross zero one one zero one zero zero one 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 cross zero, ये ध्यान रखना। जब भी ये टेबल आपको याद रखनी है, कोई भी आए आपको ये सबको बता देनी है। आपके चाचा आए, फूफा आए, मामा आए, घर पे उसको कहना भैया जी सुनो, मामा जी सुनो, आपको एक चीज़ बतानी है। जैसे वो पास आएंगे कहेंगे क्या, तो आप ये टेबल सुना देना, zero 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 cross zero one one zero one zero zero one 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 cross zero, ये सिंपल है। ये characteristic of equation of S R two flip flop, ठीक है, एस आर फ्लिप फ्लॉप यानी कि क्यू एन प्लस वन होती है S plus R R Q N, ये करेक्टरिस्टिक इक्वेशन यहाँ से निकली है, ध्यान रखना, ठीक है। Invalid state are present when both the inputs S and R are high. Characteristic equation is valid only for S R equal to zero, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये रहा हमारा एस आर, एस आर, ये करेक्टरिस्टिक इक्वेशन के ऊपर बात हुई। अब आती है जे के फ्लिप फ्लॉप। अब जे के फ्लिप फ्लॉप आने का रीजन ये था कि वहाँ पे वन वन पे ना इनवैलिड दे रहा था, इनने एक प्रॉब्लम को दूर किया, इनवैलिड हटाया। इनवैलिड हटाने का कैसे रीजन है, अब देखो इनवैलिड पे इन्होंने क्या किया मैं बताता हूँ। J K flip flop is universal flip flop, the flip flop like D flip flop, S R flip flop and T flop can be derive from it, ठीक है। तो इससे हम डिराइव कर सकते हैं जे एस इक्वल टू होता है J Q bar R equal to K Q, ठीक है। ये सिंपल जे के ये zero one one zero one one, इसका क्या है ना, इसकी टेबल सेम बनती है, ठीक है। पे क्या होता है, इस पे भी सेम होता है होल्ड, ठीक है। जीरो वन पे क्या होता है, जीरो वन पे वहाँ था रीसेट, ठीक है। यहाँ पे होल्ड मतलब क्यू वन यानी पुरानी स्टेट, ठीक है, ये होल्ड है, ठीक है। जीरो वन पे क्या है रीसेट, वन जीरो पे क्या है सेट, और वन वन पे क्या है, वन वन पे वहाँ इनवैलिड था, यहाँ पे क्या है वन वन पे यहाँ पे इनवैलिड है टोगल, टोगल मतलब कि प्रीवियस को चेंज कर दो, अगर जीरो है तो वन कर दो, वन है तो जीरो। ये थी इसने जो कि एस आर में नहीं थी, ठीक है। लॉजिक डायग्राम आप देख सकते हो, एंड गेट लगा के हमने ये बनाने की कोशिश की है और अब ये हम बना पाए, ठीक है। अब ये था लॉजिक डायग्राम, ठीक है। सेम जैसे हमने एसआर बनाया वैसे ही सेम तरीके से बनता है, ठीक है। यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे जो आउटपुट है ना, यहाँ पे क्यू बार जो आउटपुट है वो डिपेंड करता है जे पे, और जो कि ये है ये डिपेंड करता है हमारे के पे। मैंने आपको बताया ना प्रीवियस आउटपुट पे डिपेंड करते हैं, तो इस वजह से, ठीक है। ज़्यादा ट्रूथ टेबल ऑफ जे के फ्लिप फ्लॉप जो कि मैंने आपको बता दी, ठीक है। ये तो क्लॉक है, क्लॉक आपको पता ही है इनेबल होने की। यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे क्या है, जीरो जीरो पे प्रीवियस स्टेट, जीरो वन पे रीसेट, वन जीरो पे वन, और यहाँ पे वन वन पे यहाँ पे टोगल होता है, टोगल, टोगल मतलब कि चेंज, ठीक है। ध्यान रखना, करेक्टरिस्टिक इक्वेशन देख सकते हो, ठीक है। तो करेक्टरिस्टिक इक्वेशन में देखो जीरो जीरो पे क्या होता है, तो ठीक है जीरो जीरो यानी कि क्या है अपनी जो है होल्ड, होल्ड मतलब कि क्यू एन। यहाँ पे जीरो वन पे क्या है, यहाँ पे जीरो वन पे हमेशा जीरो देगा, ठीक है, दोनों याद रखना जीरो देगा। वन जीरो पे क्या है, वन जीरो पे हमेशा सेट है यानी वन देगा। अब वन वन पे देखो, वन वन पे यहाँ मेन है, यहाँ पे जीरो पे टोगल होता है वन, वन पे टोगल होता है जीरो, सिंपल। एक्साइटेशन टेबल देख सकते हो, एक्साइटेशन टेबल में यहाँ पे देखो, अब एक्साइटेशन टेबल आपको कैसे याद रखनी है, कैसे करनी है, आपको दोनों ध्यान रखना होगा, ठीक है। यहाँ पे एस आर, ये एस आर की एक्साइटेशन टेबल है और ये हमारी जे के फ्लिप फ्लॉप की। तो क्या है, zero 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 cross, zero one one cross, one zero cross one और वन वन क्रॉस जीरो, ठीक है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो वन वन के लिए सेम है, वन वन के लिए यहाँ सेम है, ठीक है। और हमारा वन जीरो वन जीरो पे था जीरो वन, वहाँ पे यहाँ पे आता है क्रॉस वन, ठीक है। अब आप इन दोनों को कैसे भी कैसे रिमेंबर करनी है होगी, ये इंपॉर्टेंट टेबल है, ठीक है। बस इन दोनों की याद रखनी है और किसी की याद नहीं रखनी, क्योंकि बाकी आप आसान है। एस ओ टी की मतलब डी ओ टी की जीरो जीरो पे जीरो क्रॉस, इसका ये भी सेम है, होल्ड और टोगल स्टेट दोनों की सेम है, ठीक है। जीरो वन पे वो दे रहा वन जीरो, ये दे रहा वन क्रॉस, ये ध्यान रखना। वो वन जीरो पे वो दे रहा जीरो वन, ये दे रहा है क्रॉस वन, सिंपल याद रखना। इन दोनों पे चेंज आएगा जीरो वन और वन जीरो पे, तो वहाँ पे जहाँ जीरो है वहाँ पे क्रॉस डाल देना, सिंपल, ठीक है। वहाँ पे जो जीरो है, जैसे कि यहाँ जीरो है तो यहाँ पे आ गया क्रॉस, देख सकते हो आप, ठीक है। ये मैं बता देता हूँ ये, और इन दोनों के बीच में आप देखना तो लिंक है वो ये है कि जो तो उसमें एस आर में जो जीरो है वो यहाँ पे क्या है, वहाँ पे जे के में वो हो गया क्रॉस, ठीक है। और बाकी ये वाली और दोनों स्टेट सेम होती है, कोई भी एक टेबल आपको याद करनी पड़ेगी या फिर याद वो तो अच्छा है क्योंकि एग्जाम के अंदर आप बनाने बनाने मत बैठ जाना। करेक्टिक करेक्टरिस्टिक इक्वेशन से हमने ये बनाया Q N plus one J Q N bar plus K bar Q N, ठीक है। The race around condition will occur when race around condition J और के वन होता है तो वहाँ पे क्या होता है, टोगल होता है, याद ध्यान रखना, ठीक है।
तो वहाँ इनवैलिड था, यहाँ टोगल है, ठीक है। ये टीपीडी क्या है, ये टीपीडी है हमारा डिले, ठीक है, फ्लिप फ्लॉप का लेस देन होता है टी डब्ल्यू, ठीक है। To avoid race around condition we should maintain K, जो कि टी जो होगा ना उससे लेस देन होना चाहिए हमारा टी पी डब्ल्यू, ठीक है। ये हमारा रेस कंडीशन है। आता है D flip flop, it is a flip flop with a delay equal to exactly one cycle of clock. ये डी फ्लिप फ्लॉप बहुत ही आसान फ्लिप फ्लॉप है, ग्राफिकल देख सकते हो। तो हमारा डी है ना, यहाँ पे एक इनपुट जाएगा, वही नोट लगा के यहाँ चला जाएगा, ठीक है। तो ये समझ लो जे और ये के है, ठीक है, जे के से हमारा डी है, ठीक है, सिंपल है। ये क्या है, एक जो इनपुट जाएगा वो ही उसका नोट चला जाएगा। तो यहाँ पे अगर वन जाता है तो वहाँ जीरो हो जाएगा। तो वन जीरो आपको पता है, जैसे वन जीरो का मतलब क्या होता है, वन जीरो यानी कि सेट है, तो यहाँ आउटपुट में आ जाएगा वन, यहाँ आ जाएगा जीरो, सिंपल, ठीक है। और लेट से अगर यहाँ पे आता है जीरो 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 पे होता है होल्ड, तो होल्ड पे मतलब जो प्रीवियस स्टेट है उस पर डिपेंड करेगा, सिंपल ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। ये है हमारा ट्रुथ टेबल, आप देख सकते हो। ट्रुथ टेबल में हमारा जीरो पे जीरो देगा, वन पे वन देगा, ये ध्यान रखना, जीरो पे जीरो वन देगा, बहुत आसान टेबल है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो जीरो जीरो पे जीरो, जीरो वन पे जीरो, वन जीरो पे वन और वन वन पे वन, यानी कि सिंपल जो क्यू वन, क्यू वन और डी ये आप देख रहे हो जीरो जीरो पे जैसे जे के में देता है जीरो जीरो पे जीरो, यानी ठीक है जीरो वन पे जीरो, वन जीरो पे वन और वन वन पे देता है वन। और ये किस पे डिपेंड कर रहा है, मैंने आपको बता दिया। डी इक्वल टू क्या होता है, डी इक्वल टू होता है क्यू एन प्लस वन, यानी कि पूरा का डी की जो टेबल में आएगा वही Q N plus one return कर देगा, सिंपल है, ठीक है। फिर आती है करेक्टरिस्टिक इक्वेशन जो कि हमने देख ली, Q N plus one equal to D होता है, ठीक है। अब यहाँ पे D equal to Q N plus one, यहाँ पे करेक्टरिस्टिक इक्वेशन में Q N plus one D, ठीक है। अब आते हैं एक्साइटेशन टेबल, मैंने बताया एक्साइटेशन टेबल करना कोई इसमें बड़ी बात नहीं है, मैंने बताया ना D equal to Q N plus one होता तो zero one zero one simple, ये दोनों से ही बन जाएगी, ठीक है। टोगल फ्लिप फ्लॉप यानी कि T flip flop, logical diagram आप देख सकते हो क्या है, नोल लगा, यहाँ पे एंड लगा दिया, ठीक है। तो ये वाला जो है लैच था जो कि एस आर में था, बाकी सेम सर्किट सबके बनते जा रहे हैं। यहाँ पे क्या कहता है, यहाँ पे टी है और वहाँ पे जो था हमारा डी नोट जा रहा था, पर ये कह रहा है कि नहीं भाई सेम आउटपुट जाएगा, यानी कि यहाँ पे सिर्फ दो ही है, तो जीरो जीरो हो सकता है। जीरो जीरो पे आपको पता है यहाँ पे जे के क्या देता था, जे के पे ये देता था वन, यानी कि इस आउटपुट, और अगर यहाँ पे लेट से वन हो जाता है, यहाँ पे वन हो जाता है, वन वन पे क्या देता है, यानी कि क्यू वन बार टोगल। तो यहाँ पे सिर्फ दो स्टेट काम करती है, इसलिए दोनों ये भी आसान है। ट्रुथ टेबल आप देख सकते हो, क्लॉक तो हमें देखना ही नहीं। अब टी देख सकते हो, टी यानी जीरो पे क्या है क्यू एन और वन पे क्या है टोगल, तो यही है सेम। कैरेक्टरिस्टिक टेबल देखो क्या है, कैरेक्टरिस्टिक में जीरो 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 वन।
ठीक है, जीरो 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 वन, मैंने बताया जीरो जीरो पे क्या आएगा क्यू एन, जीरो वन पे क्या आएगा तो हमारा वन है सेम क्यू एन। अब जब क्या वन आएगा तो चेंज हो जाएगा टोगल टोगल, ये है दोनों है टोगल की लाइन दिख रहा होगा आपको टोगल, और ये क्या है सेम, ध्यान रखना ये है टी। तो करेक्टरिस्टिक इक्वेशन आप देख सकते हो क्यू एन प्लस वन होगा टी बार क्यू एन यानी कि एक्सोर, ये ध्यान रखना टी बार क्यू एन यानी कि इन दोनों का एक्सोर लोगे तो भी सेम आएगा। टेबल आपको दिख रही होगी, टेबल जो है वो एक्सोर, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था एक्सोर की टेबल इंपॉर्टेंट क्यों होती है। एक्साइटेशन टेबल आप देख सकते हो, तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया इन दोनों का एक्सोर जो आएगा वही आएगा। देखो यहाँ जीरो जीरो का जीरो, ठीक है, जीरो वन का वन, वन जीरो और यहाँ पे है वन वन, है ना। तो आप सिंपल देख सकते हो एक्साइटेशन टेबल भी। और यहाँ पे थोड़ी गलती हो गई होगी, देखो यहाँ पे वन जीरो है तो यहाँ पे आना चाहिए था वन, ठीक है, क्योंकि जो टी होता है ना यहाँ होता है Q N XOR Q N plus one, ठीक है। तो इस हिसाब से ये होगी हमारी एक्सोर की टेबल, ठीक है। तो ये था। अब कन्वर्जन देख लेते हैं, conversion from one flip flop to another flip flop. अगर S R to F, S R to J K होगा तो आपको ध्यान रखना करेक्टरिस्टिक इक्वेशन से और एक्साइटेशन टेबल से ही हम दोनों बना सकते हैं, ठीक है। स्टेप अगर मैं लिखूँ तो यहाँ कहीं लिखा हो मैंने है कि नहीं, पर मैं यहाँ पे स्टेप आपको बता देता हूँ कि अगर हमें कन्वर्जन कन्वर्ट करनी है तो कैसे हमें कुछ स्टेप्स फॉलो करनी होती है। तो पहली जो स्टेप है वो होती है कि हमें फ्लिप फ्लॉप की करेक्टरिस्टिक टेबल पता होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है, मतलब कि वो भी किसकी जो रिक्वायर होगा, जिस, ठीक है, सेकंड जो है अवेलेबल, ठीक है, जिसकी हमें कन्वर्जन करनी है उसकी रिक्वायर्ड, मतलब रिक्वायर्ड उसकी करेक्टरिस्टिक टेबल चाहिए, और जो अवेलेबल है ना, जो फ्लिप फ्लॉप अवेलेबल है उसकी एक्साइटेशन टेबल होनी चाहिए। ये है हमारा सेकंड स्टेप, ठीक है, एक्साइटेशन, ठीक है, इस को आप समझ गए होंगे एक्साइटेशन, ठीक है। फिर आता थर्ड जो कि कहता है कि के मैप जो है के मैप, ठीक है, के मैप यानी कि एक और एक्साइटेशन, एक्साइटेशन इक्वेशन होनी चाहिए। देखो इससे हमारी इक्वेशन बनेगी, तो मैंने यहाँ अलग अलग करके पॉइंट में लिख दिया जबकि एक ही बात थी है। टेबल से ही हम ये बनाते हैं, तो मैंने बता दिया पहले टेबल बनाना फिर टेबल से एक्साइटेशन इक्वेशन बनाना। अगर टेबल याद नहीं है तो सिंपल डायरेक्ट एक्साइटेशन इक्वेशन याद है तो सीधा वही लिख देना। फोर्थ है कि हमें के मैप, के मैप बनाना है, उससे सर्किट इंप्लीमेंटेशन। तो ये थे हमारे कन्वर्जन के चार स्टेप। अब हम डायरेक्ट देख लेते हैं कि कैसे कैसे हमारी इक्वेशन बनेगी। तो ये सब हम जब ये परफॉर्म करेंगे तो के मैप से जो निकल के आएगा वो एस के लिए आएगा J Q N bar K Q N bar K Q N, ठीक है। अब हमारा एस आर टू डी आएगा तो S equal to D R equal to D bar, S R to T आएगा S equal to T Q bar R equal to T.
जे के आएगा हमारा J equal to S, K equal to R, J K to D आएगा J equal to T, K equal to D bar, ठीक है, J K to T, J equal to K equal to T, T to S R, S plus R bar Q N, T to J K. ये आप देख लो जब लास्ट में के मैप बनेगा ना उससे बनती जा रही है जे क्यू बार के बार, ठीक है, डी टू टी हमारा आएगा टी एक्सोर क्यू, ठीक है, हमारा T to J K, T equal to J Q bar K Q, ठीक है, T to S R, S Q bar R Q, T to T, ठीक है, जब टी एक्सोर क्यू, ठीक है, जब आपको ध्यान रखना है डी और डी और डी और टू टी रिलेशन होगा तो यहाँ एक्सोर का होगा टी, ठीक है। नोट देख लेते हैं, नोट क्या कहता है। नोट कहता है race around condition occurs in J K flip flop and T flip flop to store bit of information. Race around condition always arises in asynchronous circuit. अब एसिंक्रोनस सर्किट और सिंक्रोनस सर्किट की बात करूँ, सिंक्रोनस सर्किट के अंदर जो क्लॉक होती है ना, क्लॉक वो होती है डिफरेंट, लेकिन सिंक्रोनस सर्किट में एक ही क्लॉक होती है जो कि सारे फ्लिप फ्लॉप में लगी होती है, ध्यान रखना एसिंक्रोनस देखते हैं। फिर आता है master slave flip flop consist of an S R followed by T. Master जो होता है एस आर मास्टर और ये हो जाता है स्लेव टी, ये ध्यान रखना है मास्टर स्लेव। ठीक है, the frequency is always half of the output of any F F whose behaviour is same as toggle off. ठीक है, तो उसकी फ्रीक्वेंसी होगी जो इनपुट पे आएगी एफ इन वो हाफ हो जाएगी एफ बाई टू। ठीक है, फिर टोगल्ड फ्लिप फ्लॉप पे। ठीक है, फिर आता है टोगल्ड मोड ऑफ ऑपरेशन। अब आप सिंपल देख सकते हो, मैंने आपको बताया था जो हमारा के फ्लिप फ्लॉप होता है वो क्यू से लेता है, वो जो था हमारा क्यू बार से लेता है, लेकिन यहाँ पे टोगल मोड को हमने एक सेट कर दिया, तो यहाँ पे हमने कह दिया जे की वैल्यू वन होगी, जे की वैल्यू हम हमेशा वन देंगे। ठीक है, ये है ना टोगल मोड। ठीक है, अब ये वाला जो था हमारा के हमारा देता था, तो ये क्यू बार जो है वो जे को देता था, तो ये था हमारा नॉर्मल वन। तो ऐसी हमारे मोड ऑफ ऑपरेशन है, आप देख सकते हो इसमें हमने पांच मोड ऑपरेशन देख देखे, ठीक है। जब हमारा डी क्यू बार से लेगा ये चीज़ है ना, एक हमारा जे के दोनों वन दे देंगे तो क्या होगा, आपको पता है जे के वन दोनों दे देंगे तो किस पे टोगल करता है, और टोगल करता है तो क्यू और क्यू बार पे डिपेंड करेगा, सिंपल है। अगर टी वन दे देंगे तो क्या होगा, टी वन देंगे तो हमेशा टोगल करेगा सेम जैसे कि यहाँ पे। ये हमारे ये कुछ मोड ऑफ ऑपरेशन है, आप देख सकते हो। फिर आते हैं शिफ्ट रजिस्टर। शिफ्ट रजिस्टर क्या है, in shift register each clock pulse shift the content of register by one bit to the right और लेफ्ट। ठीक है, The serial input determines what goes into the leftmost flip-flop during the shift. Serial in, serial out. 4 bit right shift शिफ्ट इन सीरियल आउट यानी serial in serial out register in right shift क्या होता है, SISO register LSB data is applied at the MSB flip flop यानी कि डी फ्लिप फ्लॉप, ठीक है। यानी कि अब जब हमें फ्लिप फ्लॉप गिवन होंगे ना ऐसे चार ऑर्डर में, तो आपको ये पता होना चाहिए जो राइट शिफ्ट है ना, राइट शिफ्ट के लिए एमएसबी कौन सा होता है, ठीक है। कभी कभार आपको यहाँ गिवन होगा ये एमएसबी है या ये एलएसबी है, इस हिसाब से आपको पता होना चाहिए कि ये शिफ्ट रजिस्टर कैसे काम करते हैं। In N bit register to enter N bit it requires N clock pulse in serial, ठीक है। अब मैंने बता दिया एसिंक्रोनस क्या होता है, एसिंक्रोनस, एसिंक्रोनस, ठीक है, एसिंक्रोनस के अंदर अलग-अलग हमारी क्लॉक हो सकती है, लेकिन सिंक्रोनस में क्या होगा, सबकी क्लॉक एक ही होगी, ध्यान रखना। ये सिंक्रोनस यानी सिंक कर रहा है, ठीक है। तो ये होती है सिंक्रोनस और क्लॉक पल्सेस जो कि रोल है इसके अंदर, ठीक है। N bit data is to be stored SISO register output to take serially N minus one clock pulses are required. N minus one आप सिंपल देख सकते हो कि जब हमारे ये लगेंगे तो इसमें N minus one clock pulses required होंगे, जब हमारे होंगे ना output to take serially from N minus one, ठीक है। यानी कि एक स्टेट कम हमारे आउटपुट जा रहे हैं तो एक स्टेट कम हमारी क्लॉक पल्स जाएगी, ऐसे सिंपल है। तो register use N clock pulse delay to the input data, ठीक है। If T is the time period of clock pulse then delay provided by SISO is N T, ध्यान रखना। 4 bit shift SISO register, in this above SISO register MSB data is applied to LSB, ठीक है। To enter the N bit in serial form we require n clock pulses, n clock pulses to exit or getting output of n bit data as serially we require n minus one clock pulses. Same चीज हमें दोनों तरीके से देखना है 4 बिट के लिए, है ना। फिर आते हैं सीरियल इन पैरेलल आउट, यानी ये था सीपो, ठीक है। इस पे अभी तक डायरेक्ट कोई क्वेश्चन बनते नहीं है, पर मैं आपको बताता चल रहा हूँ जबकि, ठीक है। Store the number of clock pulses required n, तो एन बिट के लिए parallel output data to be store the number of clock pulses required हो जाएगी zero. There is no need of clock pulses. Parallel in serial out, parallel in serial out कहता है कि it store parallel data to store n bit number of clock pulses required 1 clock pulse, ठीक है। To give serial out data number of clock pulse required हो जाएगी n minus one. Parallel in parallel out में क्या होगा, for data, for parallel in data the number of clock pulse is एक क्लॉक पल्स होगी, for out the data number of clock pulse required 0 clock pulse. Yeah, you have to understand or you have to remember all these things, okay, before going into the exam. ठीक है, टाइम डिले देखें, ये SISO SRs may be used to introduce time delay del T, del T in digital signals. Okay, ये कुछ मतलब इम्पोर्टेंट नहीं है, बस शिफ्ट रजिस्टर आपको बताना चाहिए कैसा है, ठीक है। डेल्टा टी देखा जाए तो एन क्रॉस टी और एन Cross one by F C, क्योंकि सिलेबस से हट चुका है, ठीक है। अब नए सिलेबस के हिसाब से ये हट चुका है, ठीक है। Amount of delay can be control by the F C, number of flip flop, the S R, all shift register are. ये नोट वाली बात है, इसको थोड़ा जेके और उसका देख लेना, ठीक है। बाकी ये एक सिलेबस से हट चुका है, you don't need remember all this thing, ठीक है। All shift registers are JK flip flops, P4 register is a store register made up with D flip flops, P4 register is not a shift register. Each shift left operation multiply the data by 2 and each shift right operation divide the data by 2. Convert temporal code into spatial code, we use register, while to convert a spatial code into temporal code we PISO register, ठीक है। Parallel in serial out, simple है। ये चीज हमारी मेन चीज थी नहीं, हमारा जो है ये है टॉपिक काउंटर, जो कि दो तरीके के होते हैं। हमारा जॉनसन काउंटर होता है एक, दूसरा कौन सा होता है, दूसरा आपको पता होगा है ना, जॉनसन काउंटर। यह है जॉनसन, जॉनसन ना जॉनसन बेबी वाला जॉनसन काउंटर, ठीक है। अब हम देखते हैं depending, depending on clock pulse, ठीक है, depending on clock pulse applied counters are of two types, यानी कि एसिंक्रोनस काउंटर होते हैं और दूसरे होते हैं सिंक्रोनस काउंटर। एसिंक्रोनस काउंटर में क्या लिखा है, different flip flops are applied with different clocks. मैंने आपको बता दिया यहाँ पे क्या होगा, एसिंक्रोनस के अंदर हर की हर क्लॉक अलग होगी, ठीक है, क्लॉक अलग होगी, ठीक है। आपको डायग्राम में अगर ऐसे क्लॉक दिखती है ना, आप समझ जाना ये सिंक्रोनस। लेकिन सिंक्रोनस की बात करें तो एक क्लॉक, ठीक है, सब में एक ही क्लॉक जाएगी, ये चीज़ ये होती है। और flip applied with same clock, ठीक है। फास्टर होता है क्योंकि एक ही बार में सबके पास जाएगा, यहाँ पे स्लोअर है क्योंकि डिलेड है यार, एक क्लॉक पल्स को देंगे इस वजह से स्लोअर है। Fixed count sequence either up और down, any count sequence is possible, तो एनी काउंट पॉसिबल है। इससे या तो आठ सात छः यानी फाइव ऐसे करते जीरो पे जाएगा, ये होगा, ये होगा अपग्रेड होता जाएगा, मतलब कि वैल्यू अप काउंट होती जाएगी, यानी जीरो वन टू ऐसे। डिकोडिंग एरर, ये है no decoding error. Mode counter, mode counter में the mode counter indicate the number of state in counting sequence, ठीक है। अगर मोड काउंटर क्या होगा, नंबर ऑफ काउंट कर सकता है, जैसे कि eight seven six five four three, क्या बोलेंगे जिसको बोलेंगे डाउन काउंटर। सेम फॉर दो वन थ्री है ना, इसको बोलेंगे अप काउंट, ठीक है। For n flip flops counter will have two raised to the power n different state and then this counter is said to be mod 2 raised to the power n counter. Depend on n, we can say mod 2 n counter. Let's say if it will increase to raised to the power 3, then we can say that mod 8 counter we have. Okay, mode number indicate the frequency division obtained from the last flip-flop. It would be capable of counting up to 2 raised to the power n minus 1 before returning to 0 state. Okay, तो जीरो स्टेट से रिटर्न होने से पहले ये two raise to power n minus one, यानी कि आप समझ गए होंगे मैं क्या बताऊं, ठीक है। अब जीरो है तो आउट आठ की वैल्यू तो जाएगी नहीं, zero one two three four five six seven, यहाँ तक सेवन तक ही जाता है, ठीक है। जीरो अगर इंक्लूड होगा तो यही चीज़ बता रहा है, ठीक है। तो अब आता है हमारा अप काउंटर। अप काउंटर में क्या है, in any direction depending upon the control input पर डिपेंड करता है। अब देखो, अब आप डायग्राम में देख के बता पा रहे होगे क्लॉक पल्स क्या है। ये जो क्लॉक पल्स के आगे ये लग रहा है ना, इसको आपको पता चल रहा है बबल है, ठीक है। तो आप इससे अंदाजा लगा दोगे कि ये बबल क्लॉक पल्स है, ठीक है। ऊपर से ये सबकी क्लॉक पल्स क्या है, सबकी क्लॉक पल्स सेम है कि डिफरेंट। आप इस डायग्राम को देख के आप बता सकते हो कि ये सिंक्रोनस है कि सिंक्रोनस है। सिंक्रोनस में मैं बताया सबकी क्लॉक पल्स एक ही से कनेक्ट होगी, जबकि ये अलग अलग होती है। तो ये क्या है, ये एसिंक्रोनस, ठीक है। A up down counter can count in direction depending upon the ripple counter, ठीक है। पहला आता है रिपल काउंटर, दूसरा आता है जॉनसन काउंटर। तो रिपल काउंटर क्या कहता है, in ripple counter with n flip flop where there are two raised to power n possible state, ठीक है। With n flip flop the maximum count that can be counted by this counter two raised to power n minus one, आपको समझ में आ गया। N zero one two three four five six seven eight include नहीं है, इस वजह से जीरो टू सेवन जा रहा है, इस वजह से two raise to power n minus one. Disadvantage क्या है रिपल काउंटर की, ये decoding error is present due to propagation delay. यहाँ पे डिले क्यों आ रहा है, क्योंकि एक बात मैं बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ क्लॉक जो है ना, क्लॉक क्यू जीरो पे डिपेंड हो रही है। जब तक क्यू जीरो का आउटपुट आएगा जब तक ये क्लॉक अपना काम नहीं कर सकती, ठीक है। अगर ये सिंक्रोनस होता तो ये अपना खुद का काम कर सकते थे डायरेक्ट। तो इस डिकोडिंग काउंटर की वजह से प्रोपगेशन डिले हो रहा है, ठीक है। For proper operation of the ripple counter T clock is greater than to n number of delayed, यानी कि डिलेड टाइम के ज़्यादा हो क्लॉक का टाइम, तो ये रिपल काउंटर के ऑपरेशन पे बता रहा है, ठीक है। फ्रीक्वेंसी की बात की जाए तो ये one raise to the power n T P D जो डिलेड टाइम है उसको देखो, उस वजह से हमारा ये जो है ये नीचे की वैल्यू बढ़ जाएगी, नीचे की वैल्यू बढ़ जाएगी तो यानी कि डेनोमिनेटर बढ़ जाएगा, डेनोमिनेटर से क्या होगा, फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी। तो ध्यान रखना ये हमारा क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, इन्वर्सली सॉरी डायरेक्टली प्रोपो, हाँ इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। मैक्सिमम क्लॉक पल्स की बात, फ्रीक्वेंसी की बात की जाए तो वन टी पी डी एन, यानी कि एन क्या बता रहा है कि कितने नंबर ऑफ फ्लिप फ्लॉप्स है। और determination of up down counter negative edge, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ पे जो है ये नेगेटिव एज थी, यहाँ पे आपको पता है यहाँ पे बबल लग रहा है तो यहाँ नेगेटिव है, क्योंकि हम जब एंड के आगे नॉट लगाते थे तो ये नैंड बन जाता था, यानी कि नॉट एंड प्लस नॉट. तो यहाँ पे यहाँ पे जो क्लॉक पल्स दे रखी है वो नेगेटिव है, तो यहाँ पे क्लॉक पल्स नेगेटिव हो और हमारी जो कनेक्शन है ना क्लॉक कनेक्शन, वो यहाँ पे कहाँ आया था, यहाँ पे देखो यहाँ क्यू से था, क्यू होता है क्यू बार होता है, यहाँ पे क्यू से कनेक्शन था, यहाँ पे भी क्यू से कनेक्शन था, ठीक है। तो यहाँ पे आप सिंपल टेबल से समझ जाओगे डायग्राम देख के ही। अगर नेगेटिव एज हो और क्यू से कनेक्ट हो तो उसे बोलते हैं अप काउंटर, नेगेटिव एज हो और क्यू बार से कनेक्ट हो डाउन काउंटर। तो यही आपके क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकते हैं, तो आप डायरेक्ट टेबल इसको इस देख के ही बता दोगे कि ये अप काउंटर है डाउन काउंटर है, ठीक है। पॉजिटिव हो और ये भी पॉजिटिव यानी क्यू ये होता है डाउन काउंटर, पॉजिटिव हो ये क्यू बार हो तो इसे बोलते हैं up counter. Note in ripple counter flip flop applied with external clock with act as LSB bit. Clear and preset known as asynchronous input to flip flop. अब क्लियर क्या होता है, क्लियर अगर एक्टिव होगा ना, क्लियर अगर एक्टिव होगा, ठीक है, तो ये सारी बिट को कर देगा जीरो। अगर ये प्रीसेट होगा तो प्रीसेट क्या करता है, सबको कर देता है वन। ये सिंपल है। If n equal to number of state, मैंने डिटेल कोर्स में बताया था, इसकी टेबल बना के दोनों की, ठीक है, आपको याद होगा। For n equal to total number of state, n equal to different number of flip flop, then n raise n की जो होगा ना वैल्यू होगी two raise to the power n से कम, ठीक है। अब ये चीज़ क्या है, ये चीज़ प्रूव कर चुका हूँ मैं आपको डिटेल कोर्स में, तो बताने की जरूरत नहीं है। N equal to two raise to power n, then we have binary counter. ये बाइनरी काउंटर होता है, अगर इसकी वैल्यू कम होगी तो इसे बोलते हैं नॉन बाइनरी काउंटर, ठीक है। फिर आता है, फिर हमारा आता है mod n counter, it applied frequency F then F out is हो जाएगा एफ बाई एन, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमारा काउंटर है तो ये एफ है ना, यहाँ पे जो आउटपुट आएगा ना वो आएगा एफ बाई एन, ठीक है। अब यहाँ पे अगर टू बिट के लिए होगा, मोड टू होगा ना, मोड टू होगा तो एन की वैल्यू हो जाएगी टू, ठीक है, एन की वैल्यू हो जाएगी टू, तो फ्रीक्वेंसी हो जाएगी एफ बाई टू। आपसे अगर मोड एन होगा ना, मोड टेन होगा, मोड टेन होगा तो यहाँ पे आ जाएगा एफ बाई टेन, सिंपल ध्यान रखना। If if two counters are cascaded mod m mod by mod n, number of over state हो जाएगी m cross n and counter called mod m n, mod m n याद रखना। जब मोड मोड टेन हो रहा है तो mod m, mod ten counter वरना मोड एम एन, ये ध्यान रखना। नॉन बाइनरी रिपल काउंटर, अब ये क्या है, decade counter for non mod ten counter. इसमें क्या है, यूज स्टेट होती है टेन, अनयूज स्टेट हो जाएगी सिक्स, ठीक है। तो टोटल होती है हमारी टेन स्टेट, यानी टोटल अगर हमारे पास टेन स्टेट है ना तो इसमें छः स्टेट हो जाएगी अनयूज, सिर्फ हमारी चार चार स्टेट यूज, यानी कि देख सकते हो एफिशिएंसी के हिसाब से चार स्टेट ही यूज हो रही है दस के अंदर। तो फॉर डाउन काउंटर ये हमने डायग्राम से देख रखा है। For down counter mod number equal to two raise to power n minus n, ठीक है। डाउन काउंटर के लिए आउटपुट फ्रीक्वेंसी जो होगी वो एफ बाई टेन होगी, क्योंकि मैंने बता दिया मोड टेन के अंदर फ्रीक्वेंसी आउटपुट में उससे डिवाइड बाई टेन उतनी हो जाएगी, ठीक है, एफ बाई एन अभी हमने फॉर्मूले से देखा था। सिंक्रोनस पैरेलल काउंटर, ये क्या है, सिंक्रोनस, आप देख सकते हो यहाँ पे सारी क्लॉक सेम है, ये बोलते हैं सिंक्रोनस, ठीक है। Not self starting ring counter, not self restarting मतलब कि इसको स्टार्ट करने के लिए हमें कुछ चाहिए होगा, क्योंकि ये वैल्यू इस पर डिपेंड कर रही है, ठीक है। तो ये क्या है, it is ISO shift register, ठीक है। इन फोर बिट रिंग काउंटर के अंदर यूज स्टेट होती है चार, अनयूज्ड होती है बारह, टोटल सोलह में से देखो सिर्फ हमारे पास बारह जो थी वो अनयूज थी, सिर्फ चार स्टेट बचती जो करने के लिए। Any counter if clock pulse is F then F by N हो जाएगी इसकी आउटपुट पे जो फ्रीक्वेंसी होगी। एन फ्लिप फ्लॉप्स के अंदर there are N state present in ring counter. फिर आता है हम पे with N flip flops maximum count possible ring counter के अंदर होती है टू एन माइनस वन, ठीक है। Decoding is very easy in ring counter because there is no aid of extra circuit, ठीक है। तो कोई एक्स्ट्रा सर्किट की जरूरत नहीं होती। अब सेल्फ स्टार्टिंग, वो था बिना सेल्फ स्टार्टिंग। अब सेल्फ स्टार्टिंग क्या है ना, ये जो देखो ये जो है ना, ये यहाँ पे हमने लगा दिया और, और ये लग गया आगे नोट, तो टोटल gate का नाम हो गया नोर gate. अब नोर gate के अंदर क्या है ना, इनके कुछ दो आउटपुट पे ना, यहाँ पे अगर ये जीरो, ठीक है, ये जो नोर gate होता है आपको पता होगा किस पे इनेबल होता है किस पे। अगर यहाँ पे किसी तरीके से हमें क्या लाना है, यहाँ पे वन आएगा, ठीक है, वन आएगा तो डी पे जैसे आएगा वो क्यू थ्री में चला जाएगा, ठीक है। तो अगर हमें यहाँ वन लाना है तो एक भी स्टेट क्या होगी, यहाँ पे एक भी स्टेट अगर जीरो आ जाती है ना, तो ठीक है जीरो जीरो, तो आउटपुट पे वन ला के दे देगा, और फिर हम इससे बोलते हैं सेल्फ स्टार्टिंग काउंटर। ये आपने मैंने बताया था जब मैंने आपको करवाया था। ट्विस्टेड रिंग काउंटर क्या कहते हैं, also known as Johnson counter. ये आता है हमारा जॉनसन काउंटर जो कि इंपॉर्टेंट काउंटर है। लास्ट काउंटर, सेकंड काउंटर को बोलते, सेकंड काउंटर इसे बोलते हैं जॉनसन, ठीक है, काउंटर, ठीक है। With any flow there are two raise to power N state in this counter, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारा बार है ना, इससे हमारा डी थ्री कनेक्ट है। With any flow of maximum count by counter is two raise to power N minus one. In normal Johnson counter with N flip flops हमारी फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, F by two N, F by two N, वहाँ थी एफ बाई एन, यहाँ हो जाएगी एफ बाई टू एन। एन की वैल्यू जितनी होगी, जैसे मोर टेन हो गई तो यहाँ हो जाएगा एफ बाई ट्वेंटी, ठीक है। ये सब आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन डायरेक्ट आपसे पूछ सकता है। In a counter if a feedback connection is use the number of possible state will decrease. अगर फीडबैक भी लगा हुआ तो हमारी स्टेट डिक्रीज हो जाएगी, ठीक है। उस in normal Johnson counter the number frequency at output of flip flop is F by two N, जो कि हमने देख लिया। और ड्यूटी साइकिल होती है fifty percent. Duty cycle, duty cycle क्या होती है, आप एक तरीके से इसको बोल सकते हो ये एफिशिएंसी, एफिशिएंसी बोल सकते हो, ठीक है, काउंटर्स के टर्म में, ठीक है। अब ड्यूटी साइकिल क्या होती है, ड्यूटी साइकिल का अगर मैं यहाँ फॉर्मूला लिख देता हूँ ठीक है, आपको समझ में आ जाए। ड्यूटी साइकिल होता है time, time at which, time at which clock remain high, remain high, और ये हो जाएगा टोटल टाइम। तो आप समझ लो इसे एफिशिएंसी बोलेंगे, ठीक है, एफिशिएंसी बोल सकते हैं काउंटर की कितनी अच्छी एफिशिएंसी है, तो ये टाइम पे डिपेंड करती है, ठीक है। यहाँ टोटल एफिशिएंसी नहीं, टोटल टाइम था, मैंने एफिशिएंसी बोला था तो एफिशिएंसी लिख दिया, इसलिए ध्यान रखना, ठीक है।
ये होता है हमारा साइकिल, ठीक है। फिफ्टी परसेंट है तो यहाँ पे ड्यूटी साइकिल फिफ्टी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट, ठीक है, ये हमारा पहले से ही बता दिया है। Johnson counter decode each state the one two input and, यहाँ पे टू इनपुट एंड और नोर गेट इज यूज अगर हमारे पे डिकोड, हमें एक भी सारी स्टेट को डिकोड करना हो तो, ठीक है, one by one. Lockout में occur when counter enter into unused. अगर एक बार मैं बता देता हूँ, जॉनसन काउंटर की एक ड्रॉबैक ये है कि वो एक ही स्टेट में चला जाता है ना तो उस स्टेट में घूमता रहता है। जैसे कि हमारी ल-, गलती से वो टू सिक्स एट कोई रैंडम स्टेट में चला गया, ये इसी स्टेट में घूमता रहेगा, जबकि वो जीरो वन थ्री जो लेफ्ट वाली है इन स्टेट में कभी आ ही नहीं पाएगा। तो ये होता है जॉनसन काउंटर का एक ड्रॉबैक। सिंक्रोनस सीरीज आप देख सकते हो, सारी क्लॉक में एक ही हमें दे रखी है, ठीक है। जाते क्लॉक फ्रीक्वेंसी हमने देख लिया, वन बाय टाइम पीडी जो कि एक फ्लिप फ्लॉप का होता है, plus N minus two P D जो कि एंड गेट का होगा। मैंने बताया ना इसमें कौन कौन से गेट लगते हैं, अभी हमने देखा है, ठीक है। आता है total delay of this counter. Total delay देखा जाए तो फ्लिप फ्लॉप का टीपीडी यानी delay time plus D P जो कि हमारा एंड गेट का time. Synchronous parallel carry counter, ठीक है, इतना कुछ याद करने की जरूरत ही है, और पता नहीं होनी चाहिए आपको। सिंपल आपको एक क्वेश्चन गिवन होता है, इसके अंदर आपको एक काउंटर दे रखा होता है, सीक्वेंस दे रखा होता है, जैसे कि जीरो जीरो ना zero one one zero one one ऐसे सीक्वेंस दे रखा होगा। आपको ये पता लगाना है इससे कौन सा काउंटर क्या क्या चीज़ काउंट कर पा रहा है, जैसे कि आपको यहाँ से निकाल देना है, ठीक है। क्लॉक फ्रिक्वेंसी की बात की जाए तो वन टी पी डी और फ्लिप फ्लॉप एंड गेट ये सेम ही है, ठीक है। अब ये था हमारा चैप्टर फोर। अब लास्ट चैप्टर है चैप्टर फाइव। इसके अंदर मेन चीज़ जो है हमें सिर्फ दो चीज़ जाननी है, सिंगल प्रिसीजन और हमारा डबल प्रिसीजन, ठीक है। तो बाकी सब चीज़ आप मैं बता देता हूँ, हमने ये आ, डिजिटल और सी ओ ए दोनों का पार्ट है, इसलिए दोनों को पता होना चाहिए, ठीक है। तो पहले तो ये सिंगल डबल प्रिसीजन जो है वो होता है हमारा आई ट्रिपल ई के लिए, वो बाकी आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे बाइनरी, बाइनरी टू डेसिमल है ना, ऐसी अदर कन्वर्जन के लिए हमें देखना है, ठीक है। तो पहले पहले मैं बता देता हूँ, ये number system with base B, यानी कि अगर किसी का बेस बी है with have different B zero to B minus one, ठीक है, तो वो zero to B minus one, ठीक है, जो यहाँ पे वैल्यू होगी ना वो zero to B minus one होगी, ठीक है। लेट से अगर इसका बेस दस है तो यहाँ पे कभी भी दस नहीं लिखा होता, नौ आठ सात। अगर इसका बेस टू है तो या तो जीरो होगा या वन होगा, सिंपल। जो ये बेस वैल्यू होगी ना उसके अंदर जो वैल्यू होगी उससे एक कम होगी, तो सिंपल ही बता रहा है, ठीक है। अब, अब मैं इसके अंदर ज़्यादा मैं बताने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप ये नंबर आप देखते हुए आ रहे हो। वेटेड नंबर सिस्टम, इसके अंदर binary, octal, hexa, B C D, two four two one, etcetera. Two four two one हमें जानने की जरूरत नहीं है। अनवेटेड तो होता है वो होता है ग्रे कोड और X S three code. X S three मैंने आपको बता दिया था, अभी हम पहले पढ़ रहे थे बी सी डी में अगर मैं वन वन डाल दूंगा तो ये हो जाएगा एक्स एस थ्री कोड, ठीक है। नंबर सिस्टम में देख सकते हैं बाइनरी का जो बेस होता है वो टू होता है, ऑक्टल का एट होता है, डेसिमल का टेन, हेक्सा का सिक्सटीन। अब मैंने बता दिया एन माइनस वन तक रिप्रेजेंट कर सकते तो, तो जीरो वन रिप्रेजेंट होगा जीरो वन एट यानी जीरो टू सेवन या जीरो टू नाइन, तो सिक्सटीन होगा यानी हेक्साडेसिमल जीरो टू नाइन। लेकिन यहाँ पे एक और टेन अगर हम लिख देंगे तो यहाँ कन्फ्यूजन हो सकती है क्योंकि टेन वन जीरो को रिप्रेजेंट करेगा अलग अलग। तो इससे अच्छा हमने उसको एक नया नंबर दिया, तो जो कि था ए वैल्यू बी वैल्यू यानी कि ten eleven twelve D thirteen E fourteen F fifteen, ठीक है। तो यहाँ पे हमें एक नया नंबर देना पड़ा जिससे कि वन जीरो और वन जीरो में कन्फ्यूजन ना हो जाए। यहाँ पे जो वन जीरो है वो यहाँ पे टेन बोल रहा है, यहाँ पे वन जीरो मतलब अलग अलग है, तो इस वजह से यहाँ कन्फ्यूजन हो सकती थी, इस वजह से हमने ये यूज़ किया। फिर आता है in binary system we have four bits is known as nibble. Nibble बोलते हैं फोर बिट्स को, ठीक है। बाइट बोलते हैं हमारे एट बिट्स को। कोड्स क्या है, binary code to decimal code BCD, ठीक है। बीसीडी में क्या होता है, in each of the represent by binary equivalent in four binary format the number of possible representation is two raised to the power 4 valid BCD codes 10 and invalid BCD codes equal to 6, ठीक है। तो अब आप अगर मैं बीसीडी का एक एग्जांपल भी दे सकता हूँ, ठीक है। तो in 8 bit valid BCD equal to 100, invalid BCD 256 minus 100 to 156, ठीक है। BCD is also called 8421, 8421, 841, इसका मतलब क्या है कि अगर मैं किसी नंबर को रिप्रेजेंट करूंगा तो यानी आठ चार सोलह और एक सत्रह, तो ये नंबर क्या हो गया, ये हो गया सेवनटीन, ठीक है। यहाँ पे सिंपल अगर देखा जाए तो बीसीडी में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, बीसीडी कहता है वन, वन को चार बिट है ना, और इसको सेवन को ऐसे सिंपल ये हमारा एट फोर टू वन में रिप्रेजेंट करते हैं हम किसी भी बाइनरी को, तो ये होता है बाइनरी कोडेड, ठीक है। इस वजह से BCD during arithmetic operation if invalid BCD is present then add zero one one zero get correct result. It is not a self complement code. Excess three, excess three it is a 4 bit code. मैं एक बार इसका एग्जांपल दे देता हूँ बीसीडी का। लेट से हमारे पास नंबर है 385, तो बीसीडी में हम लिखेंगे जीरो जीरो वन वन, ठीक है। ये 4 बिट का, जैसे हम हेक्सा में करते हैं, अभी आपको पता होगा हेक्सा क्या होता है। अब 8 को रिप्रेजेंट करूंगा वन ट्रिपल जीरो और हमारा 5 को रिप्रेजेंट करूंगा जीरो वन जीरो वन, तो ये जो है इसको मैं टोटल लिखूँ तो ये होता है बीसीडी। इसका एग्जांपल से बता दूँ। एक्सेस थ्री कोड मैंने आपको बता दिया, पहले बीसीडी में कन्वर्ट करो, उसमें प्लस थ्री ऐड करके हम एक्सेस थ्री कोड बनाते हैं। It can be derive from BCD code by adding 3। It is a self complementary code. It is the only code which is unweighted and self complementing. 2 4 2 1 3 3 2 1 4 3 2 1 5 2 1 1, they are self complementary code with sum of weight, ठीक है। मैं बता देता हूँ सेल्फ कॉम्प्लीमेंटिंग जो कोड बनाने के लिए सिर्फ हम एक्सरसाइज थ्री को डायरेक्ट बोल सकते हैं कि ये सेल्फ कॉम्प्लीमेंट्री कोड होते हैं। अब सेल्फ कॉम्प्लीमेंट्री कोड क्या होते हैं, जैसे कि zero one two three four five six seven है, तो जो जीरो, ठीक है, तो जीरो प्लस सेवन होगा, एक्सरसाइज थ्री में दोनों सेम वैल्यू होगी, वन प्लस सिक्स सेम होगी, टू फाइव सेम होगी, थ्री फोर सेम होगी, ठीक है। इसे बोलते हैं हमारा सेल्फ कॉम्प्लीमेंट्री कोड, ठीक है।
अगर मैं यहाँ कहीं लिखूँ सेल्फ कॉम्प्लीमेंट्री कोड के बारे में तो मैं यहाँ पे एक चीज़ लिख सकता हूँ लाइन कि sum sum of all weights, sum of all weights to all binary bits, binary bits are equal. Simple ये है हमारा सेल्फ कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब, ठीक है। तो एग्जाम्पल एक, अगर एग्जाम्पल देना है तो मैं एक एग्जाम्पल दे के दिखा देता हूँ। जैसे कि हमारे पास, हमारे पास कोई नंबर है फोर टू टू वन, अगर मैं इस सबको ऐड करूँ, इन सबको ऐड करूँ, ठीक है, ऐड करूँ तो जो मैं बता देता हूँ sum of all weights to all bits, मैंने यहाँ लिखना भूल गया, इक्वल टू नाइन यहाँ पे हो, नाइन, यानी कि इन सबका जो इक्वल वेट होगा ना सबका वो नाइन होना चाहिए। जैसे कि चार दो सात, सात दो नौ, ठीक है, यहाँ पे चार दो छः दो आठ और एक नौ, ठीक है, यहाँ पे नौ बन रहा है तो इसका मतलब है ये सेल्फ कॉम्प्लीमेंट्री कोड है। सिंपल सेल्फ कॉम्प्लीमेंट कोड का मतलब बता दिया, ठीक है। ग्रे कोड अभी आपको मैंने बता दिया कैसे बनता है grey code, binary to grey code conversion हमने देख लिया है, ठीक है। इसमें also called as minimum change code, ठीक है, व्हेन ये हमें पढ़ने की जरूरत नहीं, is called cyclic code और reflexive code, since error is minimum so called. के ऊपर से के मैप में यूज होता है, आपको पता होगा। ऊपर से कन्वर्जन हमने देख लिया बाइनरी टू ग्रे कैसे होता है, इसे साइक्लिक कोड कहते हैं, ठीक है। साइक्लिक कोड, ऊपर से ग्रे कोड अगर मैं कोई लिखूँ तो दो बिट में लिखते हैं जीरो जीरो वन जीरो, जबकि यहाँ वन जीरो आना चाहिए तो यहाँ पे आता है वन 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 जीरो। ऊपर से इसको मिरर कोड भी कहते हैं। देखो मिरर कोड इसलिए कहते हैं कि पहले आपको क्या है, ठीक है, ये जो है ये मैं बता देता हूँ, ठीक है, जैसे वन वन देख सकते हो ये दोनों एक दूसरे का मिरर है, ये दोनों एक दूसरे का मिरर है, तो आगे मैंने जीरो जीरो ऐड कर दिया, यहाँ पे मैंने लगा देता हूँ अगर मिरर, सिंपल, ठीक है। तो ये था हमारा मिरर कोड भी बोलते हैं। बाइनरी टू ग्रे कन्वर्जन मैंने डिटेल क्वेश्चन सब बता दिया है। बाइनरी टू ग्रे कन्वर्जन मैंने आपको बता दिया कैसे होता है, ठीक है, ध्यान रखना। ग्रे टू बाइनरी भी मैंने आपको बता दिया है कि कैसे उसका एक्सोर लेते हैं, अभी मैंने ऊपर एक बताया है, ठीक है। तो ये है, आप कुछ सेकंड को रिपीट करेंगे तो आपको मिल जाएगा कुछ, है ना। तो आता है digital number representation. Digital number representation है minus two raise to power n minus one two raise to power n minus one, तो इस रेंज के अंदर ही किसी नंबर को लिख सकते हैं, ठीक है। एक सौ माइनस सत्ताईस टू अगर हम कोई नंबर लिखना चाहे, जैसे कि टू एन की वैल्यू अगर मैं डाल देता हूँ एट, यानी कि माइनस एक सौ सत्ताईस, यानी कि two raise to power eight minus one एक सौ सत्ताईस, है ना। तो इससे हम एक रेंज बना सकते हैं, उस रेंज से हम रेंज के अंदर ही हमारा साइन मैग्नीट्यूड, ये साइन मैग्नीट्यूड के लिए, ठीक है। वंस कॉम्प्लीमेंट की भी अगर रेंज देखें तो ये होती है minus two n minus one minus one two plus two n minus one minus one, ये होती है वंस कॉम्प्लीमेंट की, होती है साइन को।
ये सब कुछ मैं डिटेल में बता दिया, तो मैं इसको जल्दी जल्दी वाइंड अप करना चाहूँगा कि वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं चाहिए, ठीक है, आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। बाकी मैं पीडीएफ अपलोड कर रहा हूँ आपको, तो पीडीएफ आप देख के देख सकते हो। बाइनरी अरिथमेटिक क्या होती है, when both number have some same sign then we add only magnitude and use the MSB. Ones complement addition क्या है, when the number have different signs keep one track as it is and ones complement the other then we add magnitude. Let's say हमारे पास वन जीरो वन जीरो है तो इसका जो वंस कॉम्प्लीमेंट होगा वो क्या होगा, जीरो वन जीरो, हमें इन्वर्ट कर देना है, ठीक है। If carry bit is present, if carry is present add carry to L S B, ठीक है। अगर हम पे कैरी बच रहा है तो उसको एल एस बी में ऐड कर देना है। Sign of the result is sign of the uncomplement number. If carry is not present take one complement as the result, sign of the result is sign of the complement number, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि अगर नेगेटिव नंबर है तो नेगेटिव नंबर के लिए बता रहा है कि नेगेटिव नंबर जब होगा तो वहाँ वन से रिप्रेजेंट होगा सबसे आगे वाली बिट, और जीरो होगा तो यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव, ठीक है। तो इसके बाद आता है टूस कॉम्प्लीमेंट। टूस कॉम्प्लीमेंट क्या आता है, पहले वंस कॉम्प्लीमेंट लो, वंस कॉम्प्लीमेंट लो, उसके बाद उसमें प्लस वन कर दो तो हमारा आ जाता है टूस। फिर टूस कॉम्प्लीमेंट में क्या हो सकता है, ओवरफ्लो हो सकता है। तो ओवरफ्लो चेक करने की कंडीशन है, क्या करना है हमें, यहाँ पे है C in C out, in C out, ठीक है, इन और सी आउट। जैसे कोई नंबर अगर हमें, अगर किसी का हमें टूस कॉम्प्लीमेंट लेना है और उसको ऐड करना है, ठीक है। जैसे कि मैं एग्जांपल के तौर पे कोई नंबर लेता हूँ वन वन, ठीक है, वन वन वन, अगर मैं इसको ऐड करता हूँ तो वन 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 होता है हमारा क्या, वन वन होता है, ठीक है, तो थ्री होता है तो वन यहाँ आएगा, यहाँ पे वन कैरी आएगा तो वन यहाँ पे आ जाएगा वन। अब यहाँ आ जाए वन वन ये होता है, ये भी थ्री होता है, यहाँ पे वन आएगा, यहाँ पे वन कैरी आ जाएगा, तो यहाँ पे आए एक को बोलते हैं सी वन वन, ये हो जाएगा कितना, वन टू थ्री, थ्री आएगा तो ये हो जाएगा वन। यहाँ पे आप देख सकते हो सी आउट और सी इन दोनों की वैल्यू वन वन है। अगर दोनों की वैल्यू वन वन है तो एक्सोर क्या करता है, सेम आउटपुट पे जीरो रिटर्न करता है। तो जब यहाँ पे वन वन है, ये सी इन और सी आउट, ये सी आउट और सी इन ये दोनों है, ठीक है। तो अगर इनकी वैल्यू जीरो आ रही है तो यहाँ नो ओवरफ्लो, वन आ रही है तो overflow. Simple. In two's complement there is only one representation of zero where ones complement representation there are two zero, ठीक है। यहाँ पे फायदा क्या होता है, वंस कॉम्प्लीमेंट की ड्रॉबैक ये थी, वंस कॉम्प्लीमेंट की ड्रॉबैक ये है कि वहाँ पे रिप्रेजेंट करने का जीरो जीरो दो तरीके से रिप्रेजेंट हो रहा है, एक तो ऐसे, ऊपर से माइनस जीरो रिप्रेजेंट हो रहा है ऐसे। यहाँ पे यहाँ पे जो ड्रॉबैक थी, यहाँ पे इसकी ड्रॉबैक टूस कॉम्प्लीमेंट ने करी थी, लेकिन यहाँ पे ओवरफ्लो का चक्कर आ रहा है क्योंकि ओवरफ्लो हो सकता है, तो यहाँ पे हम चेक कर लेंगे इसके ज़रिए, ठीक है। ये सर्किट से हम ओवरफ्लो चेक करते हैं। क्या आता है फिक्स्ड फ्लोटिंग, है ना, पॉइंट रिप्रेजेंटेशन, जो कि आई ट्रिपल ई, इसके अंदर दो आते हैं, सिंगल और डबल। फिक्स्ड पॉइंट क्या आता है, use for small range, floating point होता है यूज फॉर लार्ज रेंज, ठीक है। अब इसमें क्या है, फिक्स्ड पॉइंट क्या है, अनसाइंड इंटीजर के लिए, एक है अनसाइंड फ्रैक्शन के लिए। अनसाइंड इंटीजर का कोई इसमें जो फॉर्मूले लिखे हैं, कोई इसको याद वाद करने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ कैसे इसको करना होता है।
तो इसके अंदर हमारे पे अगर एन बिट नंबर है, अगर हमें फिक्स पॉइंट के अनसाइंड इंटीजर में रिप्रेजेंट करना, तो देखिए नंबर है ये A zero to N minus one, ये एल एस बी है, ये एम एस बी है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, वी इक्वल टू होगा I equal to zero to N minus one, जो कि A I into two I. अगर इसको हम पूरा सीरीज में लिख के चलेंगे तो अगर वी की value V minimum if and only if for all, ये होता है for all I A I equal to zero, तो फिर हमारा वी मिन भी आएगा, ठीक है। वी इज वी मैक्स के हो और if and only if A I equal to one हो, तो वी मैक्स की वैल्यू हो जाएगी ये वाली सीरीज ही टू। रेंज हमारा जो निकल के आती है ना, वो याद ध्यान रखना, इजी होती है zero to N raise to power N minus one, आपको पता ही है। ये अनसाइंड की, अनसाइंड की आपको पता है कोई भी नंबर होगा वो जीरो अनसाइंड यानी कि two power N minus one उसकी रेंज होती है, ठीक है। फिक्स पॉइंट अनसाइंड की, अनसाइंड के लिए हमने प्रूफ करने के लिए बताया, ठीक है। अगर वी मिन होगा ना, V raise tends to V min होगा तो हमारा A I equal to zero होगा तो वी मिन की जीरो हो जाएगी, और टेंड्स टू मैक्स होगा तो A I equal to one हो जाएगा, ठीक है। अगर, ठीक है, अगर एरर होगा तो हमारे पे ये सीरीज बनती है जो कि one raise to power two N one है, बाकी हो जाएगा वन टू टू, ठीक है। कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। वेट लिस्ट सेगमेंट बता आपको पता होना चाहिए रेंज क्या होती है। रेंज आपके मेन है जो होती है zero to one minus two minus N, ये रेंज आपको ध्यान रखनी है। फिक्स्ड पॉइंट साइन नंबर, अब आती है साइन नंबर के अंदर जो है sign bit is consider explicitly hence additional hardware require. यहाँ पे एक हार्डवेयर चाहिए हमें, एडिशनल सब्ट्रैक्शन आर परफॉर्म्ड ना, जीरो हैज टू रिप्रेजेंटेशन, यहाँ पे प्लस जीरो और माइनस जीरो, यहाँ दो रिप्रेजेंटेशन है साइन मैग्नीट्यूड। वंस कॉम्प्लीमेंट के अंदर भी हमारा टू रिप्रेजेंटेशन है जो कि हमने देख लिया। टू कॉम्प्लीमेंट के अंदर हमारे पास एक ही रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, ध्यान रखना। तो इस वजह से टू कॉम्प्लीमेंट उसकी ड्रॉबैक को दूर करता है, लेकिन वहाँ ओवरफ्लो की कंडीशन आ गई थी। फ्लोटिंग पॉइंट रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, तो फ्लोटिंग पॉइंट में क्या कहता है कि यहाँ पे स्टोर्ड इन मेंटिसा और एनी फ्लोटिंग नंबर। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ सिंगल प्रिसीजन और डबल प्रिसीजन, यहाँ पे जो टॉपिक है वो इंपॉर्टेंट बन जाता है, आपको देखना है कैसे। यहाँ पे क्या है, प्लस माइनस एम और इनटू में आर, तो ये प्लस प्लस माइनस ये क्या ई, क्या ई मतलब होता है एक्सपोनेंट, क्या एक्सपोनेंट, एम है मेंटिसा, मेंटिसा। अब हम देखते हैं मेंटिसा हमें सिर्फ सिंगल और डबल की देखना जो कि फिक्स दे रहा, फिक्स होती है, ठीक है। M equal to mantissa exponent और आर होता है रेडिक्स यानी बेस आपको पता है। Any floating point number is in normalise form can not be normalise, ठीक है। जब हमने शुरू किया फ्लोटिंग पॉइंट को तो ये यहीं से शुरू होता है। In a normalise point number M S B must be zero, ठीक है।
ठीक है, एमएसबी होनी चाहिए, MSB must be non zero, non zero यानी जीरो नहीं होनी चाहिए। एमएसबी का जो फर्स्ट होगा वो जीरो नहीं होगा, तो वन पॉइंट कुछ से इंटू में टेन की पावर, जो भी टेन की पावर ही नहीं, या टू बाइनरी की बात हो रही है। एक्सप्लिट नॉर्मलाइजेशन ये होता है V equal to minus one raise to power sign zero point one, यानी यहाँ जीरो होती है फर्स्ट बिट, होती है वन। इम्प्लिसिट और एक्सप्लिसिट में ध्यान रखना है, ठीक है। मेन जो है ना हमें हमें सिंगल प्रिसीजन के बारे में ही देखना है, ठीक है। The basic component is unsigned signed exponent of a original number, the two exponent is बाईस एक्सपोनेंट। ये आपको पता होना चाहिए, जो एक्सपोनेंट होता है बाईस में, ठीक है, बाईस का एक्सपोनेंट माइनस बाईस करना होता है, ठीक है। पहली बिट जो होती है वो होती है साइन के लिए, बाकी ये जो होती है बाईस एक्सपोनेंट वो ये होता है मेंटिसा, ठीक है। अब आता है हमारा I triple E seven fifty four, जो कि हमारे लिए इम्पोर्टेंट, ठीक है, बन जाती है, क्योंकि the base of the system यहाँ पे टू होते हैं, there is a provision, है ना, value plus minus zero and plus minus infinity, ठीक है। The floating point number is stored either with single precision और डबल प्रिसीजन, ये मेन है, ठीक है, ये ध्यान रखना। और फिर आता है इसमें वैल्यू जो फिक्स है ये होता है बत्तीस बिट का हमारा सिंगल प्रिसीजन। मैं इसमें मेन चीज़ बता देता हूँ, ठीक है, सिंगल प्रिसीजन क्योंकि हमें ध्यान रखना है आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड, ठीक है, ये है जो कि हमारा मेन टॉपिक है आई ट्रिपल ई, है ना। तो पहला आता है हमारा सिंगल प्रिसीजन, सिंगल, दूसरा आता है डबल प्रिसीजन, डबल प्रिसीजन। अब सिंगल प्रिसीजन और डबल प्रिसीजन में फ़र्क क्या है ये बता देता हूँ। ये है थर्टी टू बिट का, ठीक है, इसका जो वर्जन नेक्स्ट वर्जन आया वो है सिक्सटी फोर बिट का, तो ये डबल प्रिसीजन, ठीक है। अब इसको लिखने का तरीका क्या है, अगर मैं सिंगल प्रिसीजन की बात करूँ, ये होता है हमारा, ठीक है, ये होती है फर्स्ट बिट जो कि होती है साइन बिट, दूसरी होती है एक्सपोनेंट बिट, ठीक है, और थर्ड होती है मेंटिसा। अब ये जब हमारे पे साइज फिक्स है तो सब वैल्यू भी फिक्स हो सकती है, ठीक है। तो ये जो मेंटिसा की रेंज है ना वो होता है ट्वेंटी थ्री बिट का, ट्वेंटी थ्री बिट का होता है हमारा मेंटिसा। एक्सपोनेंट की बात की जाए तो एक्सपोनेंट होता है हमारा आठ बिट का, एट बिट का फिक्स है, देखो सब कुछ फिक्स है, साइन है वन बिट का। तो आपको यही डायरेक्ट क्वेश्चन इस पे पूछ सकता है। अब हमें बाईस की जब वैल्यू निकालनी होगी ना, बाईस वैल्यू कैसे निकालेंगे, two raise to power n minus one minus one. अब एन क्या है, एन है एक्सपोनेंट, आपको पता है एट बिट फिक्स है तो बाईस भी फिक्स हो जाएगा, जो कि हो जाएगा पावर एट माइनस वन होता है सेवन माइनस वन, और पावर सेवन क्या होता है, पावर सिक्स होता है sixty four, seven one twenty eight minus one twenty seven, तो बाईस की वैल्यू होगी हमेशा वन ट्वेंटी सेवन। अब बाईस को जरूरत होती है हमें, बाईस में, बाईस में तो बाईस होता है वहाँ से हमें एक वैल्यू निकाल के उसमें प्लस करना होता है। वैल्यू कैसे निकलेगी, अब आपको क्या है, आपको कुछ वैल्यू जैसे गिवन है, जैसे एग्जांपल के तौर पे हम पे one zero one one zero one one, ठीक है, ट्रिपल वन डबल वन, और ये हमें one point zero one one into two raise to power minus four दे रखा है। वो पूछता है कि इसको सिंगल रिप्रेजेंटेशन में रिप्रेजेंट करो, तो आपको क्या करना है, इस पॉइंट को किसी भी तरीके से यहाँ लेके आना है, क्योंकि मेंटिसा में कोई भी नंबर शुरू होगा वो वन से शुरू होता है, तो यहाँ पे वन पॉइंट जीरो वन वन इस नंबर को सेम ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है। और आपको पता है जब हम पॉइंट को लेफ्ट में सरकाते हैं तो तो हमारी जो पावर होती है वो प्लस में जाती है। तो यहाँ पे देखो एक दो तीन, हमने टोटल जो पावर को लेफ्ट में लेके गए हैं वो है रेस टू द पावर कितना, two raise to the power आता है हमारा भाई। ये देखते हैं one three four five six seven eight nine ten eleven, तो two raise to power N eleven आता है, तो two raise to power minus four पहले से ही तो, तो इलेवन माइनस फोर आता है two raise to power seven. तो ये सेवन है ना, ये बाईस में प्लस करना है, तो बाईस में सेवन करेंगे तो होता है हमारा one twenty seven plus seven जो कि वन थर्टी फोर। अब आपके पास बाईस की वैल्यू आ चुकी है, ठीक है, ठीक है, बाईस की वैल्यू वन थर्टी फोर है, वन थर्टी फोर है बाईस की वैल्यू, यह है डेसिमल में, लेकिन हमें बाइनरी में चाहिए तो ये होता है one double double zero one one one, ठीक है। अब आपको क्या करना है, मेंटिसा की वैल्यू डाल देनी है। तो वेंटिसा की मैंने वैल्यू बता दी आपको कि वेंटिसा की वैल्यू ये शुरू में वन पॉइंट आना चाहिए, लेकिन वन नहीं होता तो यहाँ से आएगी मेंटिसा की value double one zero double one zero double one, यानी कि डबल वन, ये हो गई मेंटिसा की वैल्यू। एक्सपोनेंट की वैल्यू मैंने आपको बता दी, एक्सपोनेंट की वैल्यू जो होती है होती है बाईस, बाईस प्लस ये वाला जो नंबर जो कि हमारा निकल के आया, ठीक है, बाईस प्लस जो कि टू की पावर में जो नंबर होगा ना, तो अगर हम ऐड करेंगे तो ये होता है एक्सपोनेंट। अब ये जो है हमें रख देना यहाँ पे आठ बिट में वन जीरो जीरो वन वन, ठीक है। अब ये नंबर क्या है, ये नंबर जो था ये पॉजिटिव था, पॉजिटिव था, इस वजह से ये जो नंबर हमें दे रखा था ये पॉजिटिव नंबर है। पॉजिटिव नंबर के लिए यहाँ पे प्लस साइन लग रहा होता नंबर के आगे, तो यहाँ प्लस साइन लग रहा था, तो ये है जीरो। ये है सिंगल बिट रिप्रेजेंटेशन। सेम आप करोगे डबल बिट के लिए। डबल बिट के लिए बस मैं बता देता हूँ, बाईस की जो वैल्यू होगी ना, बाईस की वैल्यू जो होगी होगी टेन ट्वेंटी थ्री। सेम तरीके से आप डबल प्रिसीजन से निकाल सकते हो। तो ये था इंपॉर्टेंट चीज़, ठीक है। अब मैं बता देता हूँ सेमी रैंडम रैम और रोम आपको पता ही है ये क्या है, रीड और राइट कर सकता है, ठीक है। और रोम क्या है, रोम के अंदर एक बार मैन्युफैक्चरर ने जो डाल दिया डेटा वो रहता है। यहाँ पे रैंडम एक्सेस एक्सेस, ठीक है, यहाँ पे भी रैंडम एक्सेस है, ये परमानेंट डेटा स्टोरेज है, वोलेटाइल है, जैसे कंप्यूटर बंद खत्म, लेकिन ये परमानेंट है, यही जो है आपकी विंडो आपकी ऑपरेटिंग सिस्टम चलाने में मदद करता है। स्टैटिक रैम और डायनेमिक रैम हम के उसमें सी ओ ए में देखते हैं क्या होता है, एस रैम और डी रैम, ठीक है, इसी वजह से हमारा कैशे वैशे बनती है, ठीक है। तो ये कहता है यूज जैसे कैशे मेमोरी, ये होती है मेन मेमोरी की तरह जो कि डायनेमिक रैम होती है, ठीक है। और जो है पावर डिसिपेशन इज मोर, इसमें पावर डिसिपेशन लो होती है, ठीक है, डेंसिटी लेस होती है, नो रिफ्रेशिंग रेट होता है, इसमें रिफ्रेशिंग जरूरी है, ठीक है, क्योंकि रैम है ये लाइट कैपेसिटर से चलती है, इसमें कैपेसिटर यूज होते हैं, उसमें फ्लिप फ्लॉप यूज होते हैं, ध्यान रखना। बस ये इसमें कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बस मैं आपको बता रहा हूँ। एस रैम, एस रैम में फ्लिप फ्लॉप जो कि हमने पढ़ा है तो हमें पता होना चाहिए कहाँ यूज होते हैं। बीजेटी मोस्फेट ये हमारे काम का नहीं है, ये हम, ठीक है, बाकी आपको पता है। ये था हमारा पूरा डिजिटल लॉजिक का रिवीजन। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो लंबी हो गई है तो मैं इस वीडियो को यहीं बंद करता हूँ। अगर आपको सही लगे तो आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना, और मैं आपसे विदा लेता हूँ। अब मैं आपसे गुड बाय कहता हूँ, चलते हैं, फिर आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में। Okay, bye bye.